बच्चे स्कूल जाते हैं, कॉलेजेस जाते हैं, किस लिए जाते हैं? कुछ पढ़ने के लिए, सीखने के लिए, जानने के लिए, अपनी नॉलेज को, अपनी स्किल को और ज़्यादा डेवलप करने के लिए। लेकिन बच्चों ने कितना सीखा, बच्चों ने कितना समझा, बच्चों ने कितना जाना, उनकी प्रोग्रेस क्या रही, कैसे पता चलता है? तो इसके लिए टाइम टाइम पे बच्चों का टेस्ट होता है। उन्हीं टेस्ट के माध्यम से, उन्हीं परीक्षाओं के माध्यम से ये पता चलता है कि बच्चों की अलग-अलग सब्जेक्ट में, अलग-अलग एरिया में उनकी प्रोग्रेस क्या रही, कौन सा एरिया उनका स्ट्रांग है, किस सब्जेक्ट में बच्चे अच्छे हैं और कौन सा एरिया, कौन सा ऐसा सब्जेक्ट है जहाँ पर बच्चे वीक हैं और वहाँ पे उनको और ज़्यादा तैयार करने की ज़रूरत होती है। तो इस वीडियो में जब हम देखिए मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट की बात करते हैं ना, तो मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट मतलब ऐसा इंस्ट्रूमेंट जिससे बच्चों के प्रोग्रेस का पता चले। तो ऐसा इंस्ट्रूमेंट क्या है? आमतौर पर हम देखते हैं क्वेश्चन पेपर होते हैं। आप जब एग्जाम देने जाते हो, आपके जो एंड टर्म एग्जामिनेशन होते हैं, तो क्या होता है, क्वेश्चन पेपर होते हैं, उसमें अलग-अलग क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। तो उन क्वेश्चन पेपर को आप सॉल्व करते हो, आपका जो रिजल्ट आता है तो उसी से आपको पता चलता है कि आप अलग-अलग जो सब्जेक्ट हैं, अलग-अलग विषय हैं, उसमें आपका प्रोग्रेस क्या है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट या क्वेश्चन पेपर की बात करते हैं, हम टेस्ट की बात करते हैं कि characteristics of good measuring instrument की एक अच्छे टेस्ट की या क्वेश्चन पेपर की क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स या विशेषताएँ होनी चाहिए और कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो उन पर इफेक्ट डालते हैं, प्रभाव डालते हैं। तो वीडियो को आखिरी तक देखिए, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। तो वीडियो को हम शुरू करते हैं और सबसे पहले हम जानते हैं विद्यालय की विभिन्न कक्षाओं में अनेक प्रकार के विद्यार्थी शिक्षा ग्रहण करने के लिए आते हैं। स्कूल में हम क्यों जाते हैं? हम चीज़ों को सीखने के लिए, जानने के लिए, अलग-अलग एरिया जो है, अलग-अलग विषय हैं, उसको जानने के लिए, अपनी स्किल को डेवलप करने के लिए। तो इसलिए स्कूल की अलग-अलग क्लासेस में बच्चे जाते हैं सीखने के लिए, जानने के लिए। They learn different subject and skill over a period of time. की स्कूल में जितने टाइम भी बच्चे रहते हैं अलग-अलग क्लासेस में, अलग-अलग टाइम पीरियड में, वे एक ही समय अवधि में अलग-अलग जो विषय हैं, ठीक है, उसके बारे में सीखते हैं, उनकी स्किल डेवलप होती है। लेकिन हम ये भी देखते हैं कि एक मान लो एक क्लास में अगर 40 बच्चे हैं तो सबका जो पेस ऑफ लर्निंग है, सीखने की जो गति है, अलग-अलग होती है। कोई जल्दी सीख जाता है तो किसी को सीखने में बहुत टाइम लगता है। और इसके अलावा हम ये भी देखते हैं कोई मैथ्स में बहुत अच्छा है, कोई साइंस में बहुत अच्छा है, कोई ड्राइंग में बहुत अच्छा है, कोई लैंग्वेज में बहुत अच्छा है, कोई सोशल साइंस में बहुत अच्छा है। तो हमें कैसे पता चलता है कि कौन सा बच्चा किस सब्जेक्ट में ज़्यादा अच्छा है? तो इसके लिए क्या किया जाता है? इसके लिए फिर जो मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है, जो क्वेश्चन पेपर है, जो टेस्ट है, वो लिया जाता है। उसी के थ्रू तो पता चलता है कि कौन सा बच्चा, आ, उसका प्रोग्रेस क्या है, किस सब्जेक्ट में वीक है, किस सब्जेक्ट में बच्चा स्ट्रांग है। इसके लिए शिक्षक प्रश्न पत्र तैयार करते हैं या मानकीकृत मूल्यांकन उपकरणों का प्रयोग करते हैं। तो जब हम स्टैंडर्डाइज असेसमेंट टूल की बात करते हैं तो ये देखो, जब स्टैंडर्डाइज की हम बात करते हैं तो यहाँ पे चाहे एप्टीट्यूड टेस्ट की बात करें, चाहे इंटरेस्ट इन्वेंट्रीज की बात करें, ये सब क्या होते हैं, स्टैंडर्डाइज असेसमेंट होते हैं। या तो क्वेश्चन पेपर तैयार किए जाते हैं। Before using the equipment it should be ensured that the equipment being used is of good quality की जब भी हम इस तरह के इंस्ट्रूमेंट का बनाएँ या यूज करें तो यूज करने से पहले हम इस चीज़ को इंश्योर करना चाहिए कि जो भी इक्विपमेंट है, मेजरिंग जो टूल है, वो उसकी गुणवत्ता या उसकी क्वालिटी अच्छी हो। तो एक जब हम गुड मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट की बात करते हैं तो उसके क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होने चाहिए, क्या-क्या विशेषताएँ होनी चाहिए। तो देखिए विशेषताओं की जब हम बात करते हैं तो पहले तो आप ये पॉइंट देख लीजिए, फिर हम एक-एक करके इन पे बात करेंगे। वैलिडिटी, वैधता होनी चाहिए, रिलायबिलिटी, विश्वसनीयता होनी चाहिए, ऑब्जेक्टिविटी, वस्तुनिष्ठता होनी चाहिए, कॉम्प्रिहेंसिवनेस होनी चाहिए, व्यापकता, डिस्क्रिमिनेशन और प्रैक्टिकलिटी होनी चाहिए, व्यवहारिकता होनी चाहिए। तो यहाँ पर आपको ये, अ, जो अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, जो विशेषताएं हैं, वो तो पता चल गई। अब हम एक-एक करके बात करते हैं कि वैलिडिटी क्या होती है, रिलायबिलिटी क्या होती है, ऑब्जेक्टिविटी क्या होती है, कॉम्प्रिहेंसिवनेस क्या होता है, डिस्क्रिमिनेशन क्या होता है और प्रैक्टिकलिटी क्या होती है। तो सबसे पहले अगर हम वैलिडिटी की बात करें, वैधता की बात करें, a good test must have the quality of validity, कि अच्छे परीक्षण में वैधता के गुण होने चाहिए। किसी परीक्षण की वैधता या वैलिडिटी से अभिप्राय उस परीक्षण द्वारा वह मापन करने की योग्यता से है जिसके लिए उसकी रचना की गई है। ठीक है, मतलब क्या है? मतलब यह है कि मान लो आप गए एग्जाम देने के लिए, आपका सोशल साइंस का एग्जाम है, ठीक है, तो जाहिर सी बात है जब हम सोशल साइंस की बात करते हैं तो एग्जाम में हिस्ट्री से भी क्वेश्चन आएँगे, आपको ज्योग्राफी से भी क्वेश्चन आएँगे, सिविक्स से भी क्वेश्चन आपको आएँगे। ठीक है, तो मतलब क्या है कि जब सोशल साइंस का पेपर है तो सोशल साइंस के पेपर में क्वेश्चन ऐसे होने चाहिए ना जो आपको, जो क्वेश्चन आपसे सोशल साइंस के बारे में, हिस्ट्री के बारे में, ज्योग्राफी के बारे में, सिविक्स के बारे में क्वेश्चन पूछे। ठीक है, ऐसे तो क्वेश्चन नहीं होने चाहिए ना कि मान लो सोशल साइंस का पेपर है, क्वेश्चन आपका पूछ लिया साइंस से, क्वेश्चन आपका पूछ लिया लैंग्वेज से। ठीक है, ऐसे तो क्वेश्चन नहीं होने चाहिए। तो वैलिडिटी का मतलब है कि जिस पर्पज से क्वेश्चन पेपर बनाया गया हो वो क्वेश्चन पेपर उसी पर्पज को फुलफिल करे। मतलब सोशल साइंस का क्वेश्चन है तो उसमें क्वेश्चन पेपर है तो उसमें सोशल साइंस से रिलेटेड ही क्वेश्चन होने चाहिए। साइंस का क्वेश्चन पेपर है तो उसमें साइंस से रिलेटेड ही क्वेश्चन पेपर होने चाहिए। ऐसा ना हो कि साइंस का पेपर दे दिया और क्वेश्चन उनसे पूछ लिए हिंदी लैंग्वेज वाले, इंग्लिश लैंग्वेज वाले। ऐसा ना हो कि बच्चों को मैथ्स का पेपर है और मैथ्स में बच्चों से सोशल साइंस के क्वेश्चन पूछ लिए, तो नहीं। क्वेश्चन पेपर जो भी बनेगा, जो भी मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है, उसमें वैलिडिटी का मतलब है जिस पर्पस से बनाया जाए वो पेपर जो है उसी पर्पस को फुलफिल करे।
If a test measure the ability of any category of student for which it has been designed, then that test is considered valid. कि यदि कोई परीक्षण किसी श्रेणी के विद्यार्थियों की उस योग्यता का मापन करता है जिसके लिए उसकी रचना की गई है, तभी हम उस परीक्षण को वैध मानेंगे। तो यहाँ पर आपको वैलिडिटी से समझ में आ गया होगा कि मतलब क्या है कि जो क्वेश्चन पेपर जिस पर्पज से बनाया जा रहा है वो उसी पर्पज को फुलफिल करे। एसएसटी का क्वेश्चन पेपर है तो वो एसएसटी जो जिस पर्पज से बनाया गया है कि बच्चों की हिस्ट्री में क्या नॉलेज है, अंडरस्टैंडिंग है, जियोग्राफी में क्या है, सिविक्स में क्या है, तो बस उसी चीज़ की जांच करे। साइंस का बनाया गया है तो साइंस में बच्चों की क्या नॉलेज है उसी चीज़ की जांच करे। ये नहीं कि साइंस का है तो उसमें क्वेश्चन अलग सब्जेक्ट से पूछ लिए गए हों। तो इसलिए वैलिडिटी होनी चाहिए। फिर रिलायबिलिटी की बात करते हैं, विश्वसनीयता। विश्वसनीयता का मतलब क्या होता है? A good test must have reliability के अच्छे टेस्ट में क्या होनी चाहिए? विश्वसनीयता होनी चाहिए। विश्वसनीयता या रिलायबिलिटी का मतलब कंसिस्टेंसी से है। मतलब क्या है कि देखिए, आप जैसे बोर्ड के एग्जाम हम देखते हैं, आप पेपर देकर आ गए, ठीक है। अब पेपर आपका, आपने जो भी क्वेश्चन जो पेपर आया उसके बेस पर जो भी आपने आंसर किया, आपकी आंसर शीट को चाहे एक एग्जामिनर चेक करे चाहे दस चेक करे। मान लो पहले वाले ने चेक किया आपके एट्टी मार्क्स आए, दूसरे वाले ने उसको फिर से चेक किया तो आपके मार्क्स सिक्सटी हो गए, तीसरे वाले ने चेक किया तो फिर सेवेंटी हो गए। मतलब क्या है, फिर तो जो टेस्ट है उस वो उसमें रिलायबिलिटी हुई नहीं। रिलायबिलिटी का मतलब है कि जो भी पेपर आपने किया, चाहे एक एग्जामिनर चेक करे चाहे दस चेक करें, आपकी जो मार्किंग है, आपके जो नंबर है उसमें ज़्यादा फर्क नहीं आने चाहिए। एट्टी है तो एट्टी ही रहेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा सेवेंटी नाइन या एट्टी वन हो गए, इससे ज़्यादा फर्क नहीं आना चाहिए। तो इसे ही हम कहते हैं रिलायबिलिटी। जब भी इस तरह के क्वेश्चन पेपर सेट किए जाते हैं तो उसकी आंसर्स की भी पहले जारी कर दी जाती है, ठीक है, ताकि क्वेश्चन आपने सही पॉइंट लिखा है तो उसके मार्क्स आपको पूरे मिलेंगे, नहीं लिखा तो नहीं मिलेंगे। तो रिलायबिलिटी का मतलब है कि आपने जो भी पेपर किया उसको चाहे एक इंसान चेक करे चाहे दस चेक करे, आपके मार्क्स में कोई अंतर ना आए। If there is no difference in the result when the student ability and quality are evaluated by one or different examiners, then it will be called the reliability of the test. की विद्यार्थी की योग्यता या गुणों का एक अथवा जो अलग-अलग जो एग्जामिनर है उनके द्वारा मूल्यांकन करने पे भी जो रिजल्ट है उसमें ज़्यादा फर्क नहीं आता, तो हम कहते हैं कि हाँ ये पेपर जो है ये रिलायबल है। किसी परीक्षण की विश्व-, विश्वसनीयता ज्ञात करने के लिए क्या किया जाता है? टेस्ट लिया जाता है, ठीक है, और, और क्या किया जाता है? टेस्ट और रीटेस्ट। तो इससे पता चलता है कि हाँ जो भी, आ, इस तरह के जो इंस्ट्रूमेंट है, मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है, जो टेस्ट है, जो क्वेश्चन पेपर है, वो क्या है, रिलायबल है। फिर हम ऑब्जेक्टिविटी की बात करते हैं। ऑब्जेक्टिविटी का मतलब क्या होता है? फेयरनेस, निष्पक्षता, मतलब किसी तरह का भेदभाव नहीं। मतलब आप अक्सर, अ, कई बार आपके, अ, मतलब खुद से क्वेश्चन होता है ना कि आप एग्ज़ाम, अ, का जब रिजल्ट आता है तो आप कहते हो कि नहीं मैंने तो बहुत अच्छा पेपर किया था लेकिन मुझे नंबर ठीक से नहीं मिले। कई बार ऐसा भी होता है कि चेक करने वाले का मूड अलग होता है, कभी किसी क्वेश्चन के लिए कोई ज़्यादा मार्क्स दे देता है, कोई ज़्यादा मार्क्स नहीं देता, कोई कम नंबर दे देता है। तो वहाँ पर क्या होती है, सब्जेक्टिविटी होती है, ऑब्जेक्टिविटी नहीं होती, वहाँ पे बायसनेस होती है। लेकिन जब हम ऑब्जेक्टिविटी की बात करते हैं ना, तो ऑब्जेक्टिविटी का मतलब है कि जो आपने पेपर किया, जो क्वेश्चन आपने किया, सही किया तो उसको कोई भी गलत नहीं कर सकता। जैसे हम आमतौर पे देखते हैं सीटेट का पेपर आप देने जाते हो, ठीक है, या डीएसएसबी के आप एग्ज़ाम देते हो, केवीएस के आप एग्ज़ाम देते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर जब आप ऑब्जेक्टिव टाइप के जो क्वेश्चन करते हो तो सही का सही, गलत का गलत, चाह कर भी उसमें कोई भी आ, किसी तरह की बायसनेस नहीं कर सकता। तो जब हम ऑब्जेक्टिविटी की बात करते हैं तो उस परीक्षण पर परीक्षा का व्यक्तिगत प्रभाव ना पड़ने से है। That is, there is no personal influence of the examiner on that test. It is very important for a good test to be objective because it affects both reliability and validity. की एक अच्छे परीक्षण का वस्तुनिष्ठ होना अत्यंत आवश्यक है क्योंकि इसका प्रभाव विश्वसनीयता और वैधता दोनों पर ही पड़ता है। तो जब हम ऑब्जेक्टिविटी की बात करते हैं तो इसका मतलब होता है फेयरनेस। इसका मतलब होता है कि जो भी एग्जामिनर है, ठीक है, उसके पर्सनल इन्फ्लुएंस है, उसका व्यक्तिगत प्रभाव जो है आपकी आंसर शीट पे बिल्कुल ना पड़ना। In fact a test which which is not objective can not be reliable and valid. की जो जो टेस्ट है जो ऑब्जेक्टिव नहीं होता, ठीक है, जिसमें ऑब्जेक्टिविटी नहीं होती, हम ना उसको रिलायबल कहेंगे ना हम उसको वैलिड कहेंगे। एक वस्तुनिष्ठ परीक्षण पर, पर परीक्षण पर परीक्षक की व्यक्तिगत भावनाओं, धारणाओं तथा विचारों का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। The examiner personal feeling, perception and thoughts have no influence on an objective test. तो यहाँ पर आपको मतलब ऑब्जेक्टिविटी का भी मतलब समझ में आ गया होगा। वैलिडिटी की हमने बात की, वैलिडिटी का मतलब है कि जिस पर्पज से बनाया गया उसी को फुलफिल करे। रिलायबिलिटी का मतलब होता है कि चाहे उसको एक एग्जामिनर चेक करे चाहे दस चेक करे, आपके मार्क्स में कोई ज़्यादा डिफरेंस ना आए, मार्क्स आपके उतने ही रहें। और जब ऑब्जेक्टिविटी की बात करते हैं तो किसी के जो पर्सनल इन्फ्लुएंस है, व्यक्तिगत प्रभाव एग्जामिनर का, उस पर बिल्कुल ना पड़े। जितने भी आ, मतलब क्वेश्चन सही है तो पूरे मार्क्स, गलत है तो मार्क्स नहीं। तो इसका कोई व्यक्तिगत प्रभाव नहीं, चाह कर भी आपके नंबर कोई कम ज़्यादा ना कर पाए। फिर हम कॉम्प्रिहेंसिवनेस की बात करते हैं। तो देखिए व्यापकता, कॉम्प्रिहेंसिवनेस मतलब क्या है इसका, इसका मतलब है कि जैसे हम सोशल साइंस की बात करते हैं तो जो भी क्वेश्चन पेपर बनाया जाए तो ऐसा ना हो कि हम सोशल साइंस में जैसे थ्री बुक्स होती है, हिस्ट्री, सिविक्स, ज्योग्राफी, तो जाहिर सी बात है जब क्वेश्चन पेपर बनाया जाए तो हिस्ट्री के भी सभी चैप्टर्स से क्वेश्चन बनाए जाए, जियोग्राफी से भी बनाए जाए, सिविक्स से भी बनाए जाए, ऐसा ना हो कि सिर्फ हिस्ट्री से ही सारे क्वेश्चन ला के डाल दिए। तो कॉम्प्रिहेंसिव कॉम्प्रिहेंसिवनेस का मतलब क्या होता है कि जो भी सब्जेक्ट है तो उसके सभी हिस्सों को लिया जाए, सभी चैप्टर्स को लिया जाए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि सिर्फ दो तीन चैप्टर को ले लिया जाए। तो with limited number of question knowledge and understanding can not be properly tested की प्रश्नों की अगर सीमित संख्या होगी, पूरे बुक से क्वेश्चन ना लेके सिर्फ एक दो तीन चार चैप्टर से लिया जाएगा तो बच्चों की नॉलेज अंडरस्टैंडिंग उसकी सही से जाँच नहीं की जा सकती। इसलिए जब हम कॉम्प्रिहेंसिवनेस की बात करते हैं तो मतलब क्या है कि पेपर जो होना चाहिए बैलेंस होना चाहिए, उसमें सब्जेक्ट के सभी हिस्सों से नॉलेज जो अंडरस्टैंडिंग चीज़ों को लेना चाहिए। तो it should contain question from different domains like knowledge, understanding, application and it should have different types of question. यहाँ पर ऑब्जेक्टिव टाइप भी होने चाहिए, very short answer type, short answer type, long answer type होनी चाहिए। मतलब आप ये मान के चलते हैं कि जो भी क्वेश्चन पेपर बनाया जाए तो सब्जेक्ट की पूरी बुक के सभी चैप्टर को कवर किया जाए और क्वेश्चन भी एक जैसे नहीं होने चाहिए। क्वेश्चन में भी शॉर्ट आंसर टाइप भी होने चाहिए, लॉन्ग आंसर टाइप में होने चाहिए, वेरी शॉर्ट आंसर टाइप में भी होने चाहिए, नॉलेज से भी रिलेटेड होना चाहिए, अंडरस्टैंडिंग से रिलेटेड भी होने चाहिए, एप्लीकेशन से रिलेटेड भी क्वेश्चन होने चाहिए, तभी हम उसको कहेंगे कॉम्प्रिहेंसिवनेस कहेंगे। फिर डिस्क्रिमिनेशन, विभेदकारिता। अब क्वेश्चन आता है कि डिस्क्रिमिनेशन क्या है। डिस्क्रिमिनेशन मतलब डिस्क्रिमिनेट करना, किस चीज़ का डिस्क्रिमिनेशन, तो इसको भी हम जान लेते हैं। The discrimination of a test means its ability to differentiate between high ability, average ability and low ability student की टेस्ट पेपर ऐसा होना चाहिए जिसको देने के बाद ये पता चल सके कि कौन सा ऐसा बच्चा है, ठीक है, जो बिलो एवरेज है, कौन सा ऐसा बच्चा है जो एवरेज है और कौन सा ऐसे बच्चे हैं जो अबो एवरेज हैं, टैलेंटेड है, ठीक है। तो क्वेश्चन पेपर से तो हमें पता चलता है ना कि बच्चा अपना पेपर दे के आता है, रिजल्ट आता है, तभी तो पता चलता है कि कौन से बच्चे हैं एवरेज हैं, कौन से बच्चे हैं जो अबो एवरेज है, कौन से बच्चे हैं बिलो एवरेज हैं। तो इसी तरह से टेस्ट से पता चलता है। तो एक अच्छा अगर क्वेश्चन पेपर तैयार होगा, जिसमें अक्सर आप जब अपने एग्जाम देने जाते हो तो आप देखते होंगे ना बोर्ड के पेपर में भी स्टार्टिंग के फाइव टेन क्वेश्चन ईजी आते थे, फिर एवरेज आते थे, लास्ट के क्वेश्चन जो थे थोड़े डिफिकल्ट लगते थे, ठीक है। तो ऐसा पेपर इसलिए तैयार किया जाता है ताकि क्लास में जो अलग-अलग बच्चे हैं जिनका अलग-अलग लेवल है, पता चल सके कि कौन से बच्चे ज़्यादा, जिनकी एबिलिटी है काफ़ी ज़्यादा है, कौन से बच्चे हैं जो एवरेज हैं, कौन से बच्चे हैं जो बिलो एवरेज है। इसलिए परीक्षण में सरल एवं जटिल प्रश्नों को सम्मिलित किया जाता है, जिससे प्रतिभाशाली, समान एवं कमजोर सभी प्रकार के विद्यार्थी उन्हें हल कर सके। अच्छे परीक्षण में यह विशेषता होनी चाहिए कि इसके आधार पर उच्च योग्यता एवं निम्न योग्यता वाले विद्यार्थियों में अंतर किया जा सके। अगर हम प्रैक्टिकलिटी की बात करते हैं तो a good test must have practicality.
Practicality of a test means its use in practical situation की जब हम प्रैक्टिकलिटी की बात करते हैं, चलो हमने क्वेश्चन पेपर बनाया है, उसमें हमने वैलिडिटी की बात की, हमने उसमें रिलायबिलिटी की बात की, ऑब्जेक्टिविटी की बात की, कॉम्प्रिहेंसिवनेस की बात की, डिस्क्रिमिनेशन की बात की, साथ ही साथ टेस्ट ऐसा होना चाहिए जिसको हम यूजली उसको अप्लाई कर सकें, ठीक है, उसको यूज कर सकें। The test should be easy to administer and score, कि टेस्ट में आसानी से उसको हम प्रशासित कर सकें, एडमिनिस्टर कर सकें और उसको आराम से, जैसे बोर्ड के एग्ज़ाम देखते हैं, ठीक है, एक ही साथ देखते हैं कि लाखों बच्चे पेपर देते हैं, पेपर देते हैं और उसके बाद जब उनका चेक होता है तो चेकिंग भी इजीली हो सके। तो इसके लिए क्या किया जाता है, पहले से ही आंसर की तैयार कर ली जाती है ताकि उसकी चेकिंग भी आराम से किया जा सके। तो आराम से बच्चे पेपर दे दें, किसी तरह की कोई दिक्कत ना हो और आराम से फिर उसके बाद में चेकिंग करने वाले चेकिंग भी कर लें। तो instruction should be simple and clear for the student. और क्वेश्चन पेपर में जब बनाया जाता है तो स्टूडेंट के लिए इंस्ट्रक्शन भी बिल्कुल क्लियर दे दिया जाता है कि पार्ट ए करेंगे तो इसमें इतने क्वेश्चन करने हैं, इतने क्वेश्चन के इतने मार्क्स मिलेंगे, टाइम ड्यूरेशन इतनी है, ठीक है। तो जो भी इंस्ट्रक्शन है वो सिंपल होनी चाहिए, क्लियर होनी चाहिए। इसके अलावा the practicality of good test include the following thing, कौन कौन से है, इजी इन प्रिपरेशन, बनाने में आसानी हो, इजी इन एडमिनिस्ट्रेशन, प्रयोग करने में आसानी हो कि क्वेश्चन पेपर चलो बंद हो गया, और एडमिनिस्ट्रेशन का मतलब है कि बनने के बाद अब बच्चों को डिस्ट्रीब्यूट किया जाए, बच्चा उसको क्वेश्चन को देखे और अपना आंसर करे, तभी तो उनकी प्रोग्रेस का पता चलेगा। और easy in scoring and interpretation की अंक लगाने तथा परिणाम निकालने में भी आसानी हो। फिर अब क्वेश्चन आता है कि फैक्टर्स अफेक्टिंग मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट की मापक उपकरणों को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं। तो देखिए, जब इस तरह के हम मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट हैं, क्वेश्चन पेपर हैं, टेस्ट हैं, जब उसको तैयार किया जाता है तो जो उसको तैयार करने वाले होते हैं, जो टीचर्स होते हैं, जो एक्सपर्ट्स होते हैं, तो देखिए वो भी उसको प्रभावित कर सकते हैं। तो इसके लिए ज़रूरी है कि जो भी एक्सपर्ट है, mastery of the subject content, कि मान लो हम साइंस का पेपर तैयार कर रहे हैं, ठीक है, साइंस का बोर्ड का पेपर तैयार कर रहे हैं, तो जो तैयार करने वाले हैं उनकी जो साइंस सब्जेक्ट है उसमें मास्टरी होनी चाहिए। अगर उनको सब्जेक्ट में मास्टरी होगी तभी तो उनको, मान लो टेंथ क्लास का पेपर तैयार किया जा रहा है या ट्वेल्थ क्लास का पेपर तैयार किया जा रहा है, तो उसमें उनकी पूरी मास्टरी होगी, पूरी नॉलेज अंडरस्टैंडिंग होती होगी, तभी तो वो पूरे सिलेबस से जो क्वेश्चन है वो तैयार कर पाएंगे। उनको पता होगा कि कौन-कौन से क्वेश्चन है बच्चों के हिसाब से बनाए जाएं, तैयार किए जाएं, शॉर्ट आंसर में क्या रखना है, वेरी शॉर्ट आंसर में क्या रखना है, लॉन्ग आंसर में क्या रखना है, ठीक है। इसके अलावा mastery of the domain of testing learning, तो जब हम डोमेन की बात करें तो यहाँ पर क्या है, डोमेन में चाहे हम नॉलेज की बात करें, चाहे हम अंडरस्टैंडिंग की बात करें, चाहे हम एप्लीकेशन की बात करें, इसके अलावा डोमेन में हम कॉग्निटिव की बात करते हैं, अफेक्टिव की बात करते हैं, साइकोमोटर की बात करते हैं।
तो जब क्वेश्चन पेपर बनाया जाता है तो इन सभी डोमेन को ध्यान में रखकर बनाया जाता है कि किन क्वेश्चन से बच्चों की नॉलेज का पता चलेगा, उनकी अंडरस्टैंडिंग का पता चलेगा, ऐसे कौन से क्वेश्चन पेपर क्वेश्चन तैयार किए जाएँ जिससे बच्चों के उस सब्जेक्ट में जो उनकी इंटरेस्ट है उसका पता चले। तो इस तरह के डोमेन्स की भी नॉलेज होनी चाहिए। और क्वेश्चन पेपर बनाते टाइम चाहे हम कॉग्निटिव की बात करें, इफेक्टिव की बात करें, साइकोमोटर की बात करें, सभी डोमेन से क्वेश्चन तैयार करने चाहिए। इसके अलावा मास्टरी ऑफ डेवलपिंग ब्लूप्रिंट, तो ब्लूप्रिंट और मार्किंग स्कीम। ब्लूप्रिंट, अब क्वेश्चन ये आता है कि ब्लूप्रिंट क्या होता है। तो देखिए अक्सर जैसे सिंपल सा आप एग्जांपल देख सकते हैं कि जब हम घर बनाते हैं तो घर बनाने से पहले उसका एक मैप बनाया जाता है, तो उस मैप से पता चलता है ना, मतलब मैप का मतलब एक ब्लूप्रिंट बनाया जाता है, उसी त, उसी से पता चलता है कि घर का क्या टोटल साइज है, रूम जो है अलग-अलग बनेंगे उसका साइज क्या होगा। इसी तरीके से जब क्वेश्चन पेपर तैयार किया जाता है तो ऐसा नहीं कि सीधा क्वेश्चन पेपर तैयार करने लगे, पहले एक ब्लूप्रिंट बनता है। तो उस ब्लूप्रिंट में एक क्लियर मेंशन होता है कि मान लो टेंथ क्लास के साइंस का क्वेश्चन पेपर बनाया जा रहा है, ठीक है, तो ब्लूप्रिंट में क्लियर मेंशन होगा कि कितने कितने चैप्टर टोटल लिए गए हैं, ठीक है, किस चैप्टर में से नॉलेज से रिलेटेड कितने क्वेश्चन डाले गए हैं, अंडरस्टैंडिंग से रिलेटेड कितने क्वेश्चन हैं, एप्लीकेशन से रिलेटेड कितने क्वेश्चन हैं, स्किल से रिलेटेड कितने क्वेश्चन हैं, शॉर्ट आंसर टाइप कितने क्वेश्चन है, लॉन्ग आंसर टाइप कितने क्वेश्चन है, वेरी शॉर्ट आंसर टाइप कितने क्वेश्चन है, किस क्वेश्चन के कितने मार्क्स दिए जा रहे हैं। तो ब्लूप्रिंट से टोटल क्वेश्चन पेपर का एक पूरा खाका पता चलता है कि क्वेश्चन पेपर में जो भी क्वेश्चन डाले गए हैं किस किस चैप्टर से लिए गए हैं, कितने कितने मार्क्स के हैं, कौन से शॉर्ट हैं, कौन से वेरी शॉर्ट हैं। तो इस तरह से क्वेश्चन पेपर सेट करने से पहले ब्लूप्रिंट भी बनाना चाहिए, तो ब्लूप्रिंट की भी पूरी नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। तो जो भी क्वेश्चन पेपर सेटर हैं उनको mastery of developing blueprint and marking scheme की ब्लूप्रिंट बनाना और मार्किंग स्कीम, इसकी भी पूरी नॉलेज होनी चाहिए। इसके अलावा जब भी क्वेश्चन पेपर बनाया जाए तो टाइप्स ऑफ स्टूडेंट, बच्चों के जो अलग अलग टाइप्स हैं, below average, average, above average, तो बच्चों की जो अलग अलग टाइप्स हैं इसको ध्यान में रखकर ही क्वेश्चन पेपर तैयार करने चाहिए। उसमें इजी क्वेश्चंस भी होने चाहिए, एवरेज भी होने चाहिए और डिफिकल्ट क्वेश्चन भी होने चाहिए। इसके अलावा knowledge of setting standardize paper की मानकीकृत जो पेपर है उनको सेट करने का ज्ञान होना चाहिए। इसके अलावा पब्लिक अकाउंटेबिलिटी, तो देखिए पब्लिक अकाउंटेबिलिटी या सार्वजनिक जवाबदेही की जब हम बात करते हैं तो अक्सर क्या होता है कि जब आप पेपर देते हैं और आपका रिजल्ट आता है तो रिजल्ट आने के बाद कई बार हमें लगता है कि नहीं हमारे पेपर की चेकिंग ठीक से नहीं हुई है, तो फिर क्या आप क्या करते हैं, आप फिर से आप रीवैल्यूएशन, रीचेकिंग, ठीक है, उसके लिए अपना पेपर फिर से डालते हैं, ठीक है। तो जब हम पब्लिक अकाउंटेबिलिटी की बात करते हैं ना, तो जब भी क्वेश्चन पेपर इस तरह से सेट किया जाए तो उसका एक पूरा जो खाका है, ठीक है, इस तरह से क्वेश्चन पेपर सेट करना चाहिए, ठीक है। सभी चीज़ों का जो हमने बात की ना कि quality of good measuring instrument, तो हर चीज़ का ध्यान में रखकर जो भी बॉडी है, जो भी पेपर सेटर है, जब पेपर तैयार करता है तो वो पब्लिक के लिए, बच्चों के लिए अकाउंटेबल भी होता है, ठीक है। अगर सभी जो नॉर्म्स हैं, जो रूल्स हैं, उसको ध्यान में रखकर पेपर बनाया जाएगा तो बनाने वाले भी बिल्कुल इंश्योर होते हैं कि चलो कोई बात नहीं, अगर किसी को रीचेकिंग करवानी है तो करवाए, लेकिन मार्किंग स्कीम ऐसी हो कि चाहे रीचेकिंग करवाओ तो उसमें भी ज़्यादा कोई फ़र्क ना आए। अक्सर हम देखते हैं ना कि जब आप सीटेट का पेपर देते हैं, नेट का पेपर देते हैं, तो पेपर देने के बाद जब आंसर की जारी की जाती है तो आंसर की के जारी करने के साथ साथ जो रिलेटेड जो बॉडी है वो आ, बच्चों को ये मौका देता है कि अगर आपको लगता है कि किसी भी क्वेश्चन में आ, आपको मार्क्स सही से नहीं मिले हैं तो आप क्या कर सकते हैं, आप उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, उसके लिए आप जो कंप्लेंट कर सकते हैं। तो मतलब क्या है, पब्लिक अकाउंटेबिलिटी की जब आप क्वेश्चन पेपर तैयार कर रहे हो तो इस तरह से क्वेश्चन पेपर होना चाहिए और उसकी मार्किंग स्कीम होनी चाहिए, ताकि अगर कोई रीवैल्यूएशन भी करवाता है तो बच्चों के जो ओवरऑल जो वैल्यूएशन है, ठीक है, उसमें किसी तरह का कोई फर्क ना आए। Review of earlier paper set कि जब भी हम पेपर सेट करते हैं तो पेपर सेट करने से पहले जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं आपको उसको भी देखना चाहिए, ठीक है। कहीं ऐसा ना हो कि जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है सेम क्वेश्चन आपने इस पेपर में भी डाल दिए हो, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आप पिछले साल के क्वेश्चन पेपर देखो और इस साल में क्या करो, आप उसकी वर्डिंग चेंज कर दो, लेकिन ऐसा नहीं कि एज इट इज वही क्वेश्चन डाल दो। इसके अलावा क्वेश्चन वाइज टाइम फैक्टर कि प्रश्न प्रश्न अनुसार समय कारक कि जब भी क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन डाले जाते हैं तो टाइम का भी ध्यान देना चाहिए। मान लो थ्री आवर का टाइम आप दे रहे हैं तो अलग अलग जो क्वेश्चन है, शॉर्ट आंसर टाइप डालें या वेरी शॉर्ट आंसर टाइप या लॉन्ग आंसर टाइप, तो क्वेश्चन ऐसा ना हो कि शॉर्ट आंसर टाइप है और आपने उसको लेंथ ही बना दिया, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। जैसा टाइम आप बच्चों को दे रहे हो उस हिसाब से क्वेश्चन भी होने चाहिए। तो ये अलग अलग चीज़ें हैं जिनका एक टेस्ट पर, एक मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट पर, क्वेश्चन पेपर पर, इन सब का इफेक्ट पड़ता है। तो इस वीडियो में हमने जाना कि एक जो मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है, टेस्ट है, क्वेश्चन पेपर है, उसकी क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स या विशेषताएं और कौन-कौन से जो कारक हैं, फैक्टर्स हैं जो उस पर अपना प्रभाव डालते हैं। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जानने वाले हैं, समझने वाले हैं reliability and validity of tools. तो यहाँ पे जब हम टूल्स की बात करते हैं तो टूल्स का मतलब टेस्ट से होता है या क्वेश्चन पेपर से होता है। तो किसी भी क्वेश्चन पेपर या टेस्ट की क्या वैलिडिटी है, क्या रिलायबिलिटी है, उसी की बात आज इस वीडियो में हम करने वाले हैं, जानने वाले हैं, समझने वाले हैं। तो वीडियो को आखिरी तक देखिए, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो हम वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले हम रिलायबिलिटी की बात करते हैं कि किसी भी टेस्ट पेपर की क्या रिलायबिलिटी होती है, उपकरणों की क्या विश्वसनीयता होती है। A test is reliable if different teachers who evaluate it give the same marks की एक परीक्षा विश्वसनीय तभी होती है यदि उसका मूल्यांकन करने वाले विभिन्न शिक्षक समान अंक देते हैं। तो एक सिंपल से एग्जांपल के द्वारा समझ सकते हैं कि आपने अपना फाइनल पेपर दिया, परीक्षा दी, ठीक है, चाहे बोर्ड का हो गया चाहे किसी और क्लास की हो गई, और जब उसकी चेकिंग हुई तो चाहे उसको एक टीचर चेक करे चाहे उसको दस टीचर चेक करे, लेकिन जो आपको मार्क्स मिले हैं वो सेम रहे, उसमें ज़्यादा कोई डिफरेंस, ज़्यादा कोई अंतर ना आए, तभी हम कहेंगे कि जो टूल है, जो टेस्ट है वो रिलायबल है। If there is no difference in the result when the student's ability and qualities are evaluated by one or different examiners, then it will be called the reliability of the test. की विद्यार्थी की योग्यता और गुणों का एक अथवा अलग-अलग शिक्षकों द्वारा मूल्यांकन करने पर परिणाम में कोई अंतर नहीं आता, तो हम कहते हैं कि नहीं, जो टेस्ट है वो रिलायबल है, वो विश्वसनीय है। तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे कि रिलायबिलिटी या विश्वसनीयता क्या होती है कि कोई भी टेस्ट जो आप देते हैं, जब उसका मूल्यांकन हो, उसका इवैल्यूएशन हो, तो चाहे एक टीचर करे, चाहे दो टीचर करे, चाहे दस टीचर करे, जो भी आपको मार्क्स मिले उसमें ज़्यादा कोई अंतर ना आए, मार्क्स सेम रहे, तो हम कहते हैं कि नहीं, जो टूल है, जो पेपर है, जो टेस्ट है वो रिलायबल है। A test that show a consistent result in the, in its frequent uses in different situation and places is called the reliability of the test. की एक परीक्षण जो विभिन्न स्थितियों में अलग-अलग स्थानों में लगातार उपयोग करने पर ये सुसंगत परिणाम दिखाता है, तो उसे कहते हैं कि नहीं, जो आपका परीक्षण है, जो टेस्ट है वो रिलायबल है, वो विश्वसनीय है। तो जैसे मैंने आपको बताया, चाहे एक टीचर चेक करे चाहे दस टीचर चेक करें, लेकिन आपका जो परिणाम है, जो आपके जो मार्क्स हैं उसमें ज़्यादा कोई अंतर ना आए, तो हम कहेंगे कि नहीं, जो टेस्ट है रिलायबल है। तो इसका मतलब क्या है, ठीक है, जैसे एक एग्जाम्पल के लिए आप सी टेट का पेपर देते हैं, ठीक है, ऑब्जेक्टिव टाइप कोई भी पेपर देते हैं, तो उसमें क्या होता है, चाहे कोई एक चेक करे चाहे दस चेक करे, आपके जो मार्क्स हैं उसमें कोई अंतर, किसी प्रकार का कोई अंतर नहीं आता। मतलब क्या है कि जब क्वेश्चन तैयार होता है तो क्वेश्चन के साथ साथ उसकी जो आंसर की है ऑलरेडी तैयार की जाती है, तो उस हिसाब से आप आंसर सही लिखेंगे तो आपको पूरे नंबर मिलेंगे, गलत लिखेंगे तो नंबर नहीं मिलेंगे। मतलब क्या है कि आंसर की तैयार होने से जो भी चेक करता है, चाहे एक टीचर चेक करे, पाँच टीचर चेक करें, दस टीचर चेक करें, जो भी इवैल्यूएशन है उसमें ज़्यादा कोई फर्क नहीं आता। A good test must have reliability की एक अच्छे परीक्षण में विश्वसनीयता होनी चाहिए, तभी तो हम उसको अच्छा बोलेंगे। Reliability is an important criterion of a good test की विश्वसनीयता एक अच्छे परीक्षण का एक महत्वपूर्ण मापदंड है। तो इसका मतलब क्या होता है, कंसिस्टेंसी, एक रूपता, एक रूपता या कंसिस्टेंसी की बात हम मतलब क्या है कि जो भी आपके मार्क्स हैं, चाहे कोई भी इवेल्युएट करे, उसमें किसी तरह का कोई अंतर ना आए। The reliable test always provide a stable, dependable, accurate and consistent result की विश्वसनीय परीक्षण की जब आप बात करते हैं तो एक स्थिर, भरोसेमंद, सटीक और सुसंगत परिणाम प्रदान करता है। अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ रिलायबिलिटी। आप इसको टाइप्स भी कह सकते हैं या मेथड ऑफ रिलायबिलिटी भी आप इसको कह सकते हैं। तो कौन-कौन से इसके टाइप्स हैं या मेथड्स हैं? टेस्ट, रिटेस्ट, सेकेंड है पैरेलल फॉर्म रिलायबिलिटी, थर्ड है इंटरनल कंसिस्टेंसी रिलायबिलिटी। तो एक एक करके हम इनके बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले हम टेस्ट और रिटेस्ट रिलायबिलिटी की बात करें तो देखिए सिंपल सा एक एग्जांपल के थ्रू आप ये पूरा समझ सकते हैं कि मान लीजिए 100 बच्चों पर एक टेस्ट किया गया, एक क्वेश्चन पेपर 30 क्वेश्चन का एक, अ, 30 क्वेश्चंस का एक क्वेश्चन पेपर बनाया गया और उसको 100 बच्चों पर, ठीक है, उसको एडमिनिस्टर किया गया, बच्चों को दे दिया गया करने के लिए। अब मान लो बच्चों ने टेस्ट किया और उनका जो भी स्कोर आया, फिर से आफ्टर 2 वीक फिर से वही क्वेश्चन पेपर सेम बच्चों को दिया गया, बच्चों ने फिर से उस क्वेश्चन पेपर को किया। फिर अभी, अ, इस बार 2 हफ्ते पहले जो बच्चों के मार्क्स आए थे और 2 हफ्ते बाद सेम बच्चों ने किया और उनके जो मार्क्स आए, तो उसमें भी कंपैरिजन होगा कि बच्चों के मार्क्स में ज़्यादा कोई फ़र्क तो नहीं है। और अगर मार्क्स में ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं होता, सेम मार्क्स आते हैं, सेम रिजल्ट आता है, तो मतलब क्या है कि जो टेस्ट है वो रिलायबल है। तो देखिए यहाँ पर एक जो प्रॉब्लम आती है ना, यहाँ पर एक जो इसका डीमेरिट भी आप कह सकते हैं कि मान लो बच्चे ने आज तो पेपर कर दिया, सेम पेपर 2 हफ्ते बाद अगर करेंगे तो हो सकता है कि जो क्वेश्चन उन्होंने याद किए होंगे शायद वो याद ना हो, ठीक है, थोड़ा भूल जाएँ और रिजल्ट में काफ़ी अंतर भी आ सकता है। तो ये इसका डीमेरिट है। लेकिन टेस्ट रीटेस्ट का मतलब है कि सेम क्वेश्चन पेपर है, आपने आज की डेट में किया, ठीक है, जो रिजल्ट आया और आफ्टर 2 वीक आपने फिर से सेम पेपर किया और जो रिजल्ट आया, तो दोनों में कंपैरिजन होगा। अगर क-, अ, कंपैरिजन में मार्क्स में ज़्यादा कोई फर्क नहीं आता तो मतलब क्या है, वो टेस्ट है, रिलायबल है। तो फिर हम बात करते हैं पैरेलल फॉर्म रिलायबिलिटी। तो यहाँ पर टेस्ट रिटेस्ट, उससे क्या फ़र्क आता है यहाँ पर कि उसमें एक क्वेश्चन पेपर होता है, लेकिन यहाँ पर क्या किया जाता है, थर्टी थर्टी के दो क्वेश्चन पेपर दो सेट तैयार कर लिए जाते हैं, सेट ए और सेट बी। अब दोनों क्वेश्चन पेपर में क्राइटेरिया सब कुछ सेम होता है। जब क्वेश्चन पेपर को बनाया जाता है तो इंस्ट्रक्शनल जो ऑब्जेक्टिव होते हैं, चाहे हम नॉलेज की बात करें, अंडरस्टैंडिंग की बात करें, स्किल की बात करें, एप्लीकेशन की बात करें, सभी को ध्यान में रखकर सभी पार्ट से क्वेश्चन पेपर लेकर दो क्वेश्चन पेपर के सेट तैयार किए जाते हैं। अब आज की डेट में 100 बच्चों से क्वेश्चन पेपर सेट 1 करवाया जाता है, उसका जो भी रिजल्ट आता है, फिर आफ्टर 2-3 डेज जो सेट 2 है सेम बच्चों से सेट 2 भी करवाया जाता है, ठीक है। तो अब दोनों का जो रिजल्ट आता है तो उसको कंपेयर किया जाता है। अगर रिजल्ट में ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं है, अंतर नहीं है, सेम आ रहा है, तो फिर क्या होता है कि हम उसको कहते हैं पैरेलल फॉर्म रिलायबिलिटी।
तो टेस्ट रिटेस्ट में एक टूल होता है, एक क्वेश्चन पेपर होता है, यहाँ पर क्वेश्चन पेपर के दो सेट तैयार किए जाते हैं। वहाँ पर एक क्वेश्चन पेपर से दो बार एग्जाम लिया जाता है, टू वीक के डिफरेंस में, अंतर में, यहाँ पर दो तीन दिन के अंतर में लिया जाता है दोनों set, set A set B, फिर कंपेयर किया जाता है। फिर हम बात करते हैं इंटरनल कंसिस्टेंसी, कंसिस्टेंसी रिलायबिलिटी, आंतरिक निरंतरता विश्वसनीयता। तो ये क्या होता है, इस विधि द्वारा पता चलता है कि परीक्षण प्राप्तांकों में निरंतरता कहाँ है। तो इसके दो मेथड होते हैं, स्प्लिट हाफ मेथड होता है और कुडर रिचर्डसन मेथड होता है। तो यहाँ पर भी इस चीज़ की कंसिस्टेंसी का पता लगाया जाता है कि जो बच्चों के जो मार्क्स आ रहे हैं उसमें ज़्यादा कोई अंतर तो नहीं है, ज़्यादा कोई डिफरेंस तो नहीं है, तो इसमें भी इसी चीज़ का पता लगाया जाता है। तो इस तरह से हमने देखा कि रिलायबिलिटी क्या होती है और इसके टाइप्स या इसके मेथड्स कौन-कौन से हैं। अब हम बात करते हैं factors influencing reliability of the test की परीक्षण की विश्वसनीयता को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं। तो देखिए, सबसे पहला हम बात करते हैं लेंथ ऑफ द टेस्ट. तो परीक्षण की लंबाई जितनी ज़्यादा होगी उससे उसकी जो रिलायबिलिटी उतने अच्छे से पता चलेगा। जैसे बोर्ड एग्जाम हम देखते हैं, थ्री आवर का एग्जाम होता है, समथिंग ट्वेंटी फाइव या थर्टी समथिंग क्वेश्चन होते हैं। तो क्वेश्चन पेपर या टूल जितना लंबा होगा, जितना लेंदी होगा, तो उससे क्या होगा, बच्चों की जो नॉलेज है, उनकी जो अंडरस्टैंडिंग है, उनकी जो थिंकिंग है, उनकी जो राइटिंग स्किल है, इन सभी चीज़ों का पता लगाया जा सकेगा। तो length of the test, test की लंबाई, परीक्षण की लंबाई जितनी ज़्यादा होगी उतना ज़्यादा उसकी रिलायबिलिटी का पता चलेगा। इसके अलावा वेरिएबिलिटी ऑफ द ग्रुप, की समूह की विभिन्नता। तो अगर एक क्लास की बात करते हैं तो क्लास में हम देखते हैं कि आ, बहुत ऐसे बच्चे भी हैं जो बहुत ज़्यादा टैलेंटेड होंगे, जो जल्दी चीज़ों को जल्दी सीखते हैं, ऐसे भी बच्चे होंगे, एवरेज बच्चे, बिलो एवरेज बच्चे भी होंगे। तो समूह की जो विभिन्नता है, वेरिएबिलिटी जो ग्रुप की होगी, तो वो भी कहीं ना कहीं रिलायबिलिटी पर इफेक्ट डालता है। अगर मान लीजिए ये क्लास में समान क्षमता वाले, ठीक है, सेम एबिलिटी वाले बच्चे हैं, तो उनका रिजल्ट देखेंगे तो अलग तरीके का आएगा। अगर एक ही क्लास में बिलो एवरेज भी हैं, एवरेज भी हैं, अबो एवरेज भी हैं, इस तरह के बच्चे भी होंगे तो वो पेपर देंगे तो उनकी जो जो परीक्षा परिणाम है वो अलग तरीके के होंगे। तो जो वेरिएबिलिटी ऑफ द ग्रुप है, समूह की विभिन्नता है, उसका भी इस पर प्रभाव पड़ता है। फिर डिफिकल्टी लेवल ऑफ क्वेश्चन की प्रश्नों का कठिनाई स्तर, कि अगर क्वेश्चन डिफिकल्ट होंगे तो, क्योंकि जब क्वेश्चन बनाए जाते हैं तो एक सभी स्टूडेंट को एक एवरेज स्टूडेंट के हिसाब से तैयार किए जाते हैं, ठीक है। उसमें सिंपल भी क्वेश्चन होते हैं, डिफिकल्ट भी होते हैं और एवरेज क्वेश्चन भी होते हैं, नॉर्मल क्वेश्चन भी होते हैं। तो यहाँ पर अगर मान लो जो क्वेश्चन पेपर है बहुत ज़्यादा सिंपल बनाया जाए तो फिर भी अगर बिल्कुल ज़्यादा सिंपल बना दिया जाए तो फिर भी उससे उसकी रिलायबिलिटी नहीं पता चलेगी, और बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट भी बना दिया जाए फिर भी रिलायबिलिटी नहीं पता चलेगी, क्योंकि हर कोई उसको नहीं कर पाएगा। तो इसलिए डिफिकल्टी लेवल ऑफ क्वेश्चन भी इसको प्रभावित करता है। और एनवायरमेंटल फैक्टर, पर्यावरणीय कारण कि जहाँ पे बच्चों का टेस्ट लिया जा रहा है, ठीक है, चाहे वहाँ पे आ, सही से लाइटनिंग है कि नहीं है, बैठने की अरेंजमेंट किस तरह का है, जहाँ पे पेपर लिया जा रहा है आसपास का एनवायरनमेंट कैसा है, अगर ये सारे पॉजिटिव होते हैं, ठीक है, तब तो रिलायबिलिटी का सही तरीके से पता चलेगा। लेकिन एनवायरनमेंट अगर अच्छा नहीं है तो फिर यहाँ पर कहीं ना कहीं रिलायबिलिटी का उतने अच्छे से पता नहीं चल सकता। तो ये भी चीज़ें रिलायबिलिटी पर प्रभाव डालते हैं। तो ये तो फैक्टर हो गए। अब हम बात करते हैं वैलिडिटी की। तो देखिए, जब वैलिडिटी की बात करते हैं मतलब क्या होता है वैलिडिटी या वैधता का मतलब कि कोई भी क्वेश्चन पेपर जिस उद्देश्य को लेकर बनाया जा रहा है उस उद्देश्य को पूरा करे। मान लो सोशल साइंस का क्वेश्चन पेपर है तो सोशल साइंस के जो ऑब्जेक्टिव है उसको फुलफिल करे कि बच्चों को सोशल साइंस में चाहे हम हिस्ट्री की बात करें, ज्योग्राफी की बात करें, सिविक्स की बात करें, इकोनॉमिक्स की बात करें, तो क्वेश्चन पेपर ऐसा हो जिसमें क्वेश्चन इसी से पूछे जाए। तो कोई भी क्वेश्चन पेपर जिस ऑब्जेक्टिव के लिए बनाया गया हो उसको अगर फुलफिल कर रहा हो तो हम कहेंगे नहीं, क्वेश्चन पेपर वैलिड है। तो a good test must have the quality of validity की एक अच्छे परीक्षण में वैधता का गुण होना चाहिए। Validity of a test means the ability of the test to measure what it has been designed for, कि किसी परीक्षण की वैधता से अभिप्राय क्या है कि उस परीक्षण द्वारा वह मापन मापन करने की योग्यता जिसके लिए उसकी रचना की गई। यदि कोई परीक्षण किसी श्रेणी के विद्यार्थियों की उस योग्यता का मापन करता है जिसके लिए उसकी रचना की गई, तो हम कहेंगे कि नहीं, जो परीक्षण है, जो टेस्ट है वो वैलिड है। अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ वैलिडिटी कि वैलिडिटी के वैधता के कौन-कौन से प्रकार हैं। तो content validity, face validity, criterion related validity. सबसे पहले जब हम बात करते हैं कंटेंट वैलिडिटी या विषय वस्तु की वैधता क्या है, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि एक परीक्षण या एक टेस्ट जो मापता है कि क्या निर्देशात्मक उद्देश्य सही परिप्रेक्ष्य में पूरा किया गया है। देखिए, जब हम इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव की बात करते हैं तो इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव में आता है नॉलेज भी आती है, अंडरस्टैंडिंग भी आता है, एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन भी आते हैं और स्किल बेस्ड क्वेश्चन भी आते हैं। तो नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन, Understanding based question, application based question, skill based question. तो कोई भी क्वेश्चन पेपर जब बनाया जाता है, मान लो साइंस का क्वेश्चन पेपर बनाया जा रहा है, तो इस चीज़ को देखना है कि उसमें जो भी सब्जेक्ट है, ठीक है, तो उससे रिलेटेड जो नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन है तैयार किए गए हैं कि नहीं, अंडरस्टैंडिंग बेस्ड क्वेश्चन तैयार किए गए हैं कि नहीं, एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन तैयार किए गए हैं कि नहीं, स्किल बेस्ड क्वेश्चन तैयार किए गए हैं कि नहीं। तो अगर कंटेंट वैलिडिटी में इसी चीज़ की जांच की जाती है कि जो भी इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव है जिसमें हम नॉलेज, अंडरस्टैंडिंग, एप्लीकेशन, स्किल की बात करें, तो उस बेस पर क्वेश्चन तैयार किए गए हैं कि नहीं, तो यहाँ पर इस चीज़ की जांच की जाती है। फिर जब हम फेस वैलिडिटी की बात करते हैं तो फेस वैलिडिटी या face value is determined simply by seeing the question include in the test की परीक्षण में शामिल प्रश्नों को देखकर ही बाह्य वैधता का निर्धारण या फेस फेस वैलिडिटी का निर्धारण किया जाता है। For example, test consist of twenty question and each question ask something about character की एक क्वेश्चन हम देखते हैं कि एक परीक्षण में, एक क्वेश्चन पेपर में ट्वेंटी क्वेश्चन है और सभी ट्वेंटी के ट्वेंटी क्वेश्चन पेपर किस बारे में बात कर रहे हैं, कैरेक्टर के बारे में बात कर रहे हैं। तो कोई भी देखेगा तो देखकर उसको क्या कहेगा, मतलब फीस, यहाँ पे हम देखो फेस वैलिडिटी बोल रहे हैं, मतलब उस क्वेश्चन पेपर को बाहर से ही कोई देख रहा है, ठीक है, हाथ में लेकर कोई देखेगा तो देखते ही कह देगा कि ये क्वेश्चन पेपर इसलिए बनाया गया है ताकि इससे किसी के चरित्र के गुणों के बारे में बताया जा सके। Those who see this test may say that this test has been designed to test the qualities of a good character की एक अच्छे चरित्र की जो गुण होते हैं उसका पता लगाने के लिए, ठीक है, ये जो टेस्ट है तैयार किया गया है। तो इसे हम क्या कहते हैं, फेस वैलिडिटी या बाह्य वैधता कहते हैं। फिर क्राइटेरिया रिलेटेड वैलिडिटी की बात करते हैं तो यहाँ पे दो टाइप आते हैं, कंकरेंट एंड प्रिडिक्टिव। तो देखिए कंकरेंट और प्रिडिक्टिव, तो कंकरेंट क्या होता है, तो इसको भी हम सिंपल आप समझ सकते हैं। जैसे जब टेंथ क्लास आती है, ठीक है, तो टेंथ के बाद अक्सर हमें इलेवेंथ में जाते हैं तो कोई साइंस लेना चाहता है, कोई कॉमर्स लेना चाहता है, कोई आर्ट लेना चाहता है। तो इस चीज़ को भी तो देखना है ना कि कौन सा ऐसा बच्चा है जो आर्ट्स के लिए बना है, कौन सा ऐसा बच्चा है जो साइंस के लिए है, कौन सा ऐसा बच्चा है जो कॉमर्स में अच्छा कर सकता है। तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल के लिए, के द्वारा हम इसको समझ सकते हैं कि मान लीजिए एक शिक्षक ने विज्ञान साइंस स्ट्रीम में शामिल होने के लिए विद्यार्थियों की योग्यता मापने के लिए एक जो एप्टीट्यूड जो टेस्ट है उसका मतलब लिया बच्चों का, ठीक है, और इस टेस्ट में सौ बच्चों पर उसने ये टेस्ट किया और उस टेस्ट में पता चला कि सौ में से बाईस बच्चे ही ऐसे हैं जिस जिनका एप्टीट्यूड साइंस में है, ठीक है, जो साइंस स्ट्रीम के लिए ही, साइंस के लिए ही बने पड़े हैं। तो कंकरेंट वैलिडिटी से क्या पता चलता है, एक तरह का ये एप्टीट्यूड टेस्ट है, इनसे पता चलता है कि कौन सा बच्चा किस फील्ड में, किस एरिया में आज के टाइम में बेहतर कर सकता है, ठीक है। तो जैसे नीट के एग्जाम, इस तरह के एग्जाम होते हैं, तो इनसे पता चलता है ना कि कौन सा बच्चा है किस एरिया के लिए में बेहतर कर सकता है। तो एंट्रेंस एग्जाम में ही एंट्रेंस एग्जाम भी होते हैं वो भी इसी लेकर उनका पर्पज ही यही होता है। तो it show that the newly developed test has concurrent validity, की इससे पता चलता है कि जो नव विकसित परीक्षण में समवर्ती वैधता है या कंकरेंट वैलिडिटी है। तो इन्हीं 22 बच्चों को साइंस स्ट्रीम में एडमिशन दिया जाएगा। फिर जब हम प्रिडिक्टिव वैलिडिटी की बात करते हैं तो पूर्वानुमानित मतलब पहले से अनुमान लगाना, एक सिंपल आप समझ सकते हैं कि किसी बच्चे को आप कोई देखते हैं कि वो ड्राइंग बहुत अच्छा कर रहा है, पेंटिंग बहुत अच्छा कर रहा है, तो आज की आप उसकी आज की जो परफॉर्मेंस है उसको देखकर आप अनुमान लगाएंगे ना कि फ्यूचर में एक बहुत अच्छा आर्टिस्ट बनेगा। कोई बच्चा डांस में बहुत अच्छा है, कोई सिंगिंग बहुत अच्छा करता है, तो आज के टाइम में उसको देखकर ही आप ये अंदाजा लगाएंगे ना, पूर्वानुमान प्रिडिक्ट करेंगे कि फ्यूचर में एक सिंगर बनेगा, डांसर बनेगा, एक्टर बनेगा। इसी तरीके से आप देखते हैं कि कोई बच्चा जो है मैथ्स में, ठीक है, बहुत अच्छा कर रहा है, तो उसी बेस पर आप अनुमान लगा सकते हैं कि ये आगे चल के इंजीनियरिंग लाइन में जाएगा, कॉमर्स लाइन में जाएगा। तो इसे हम क्या कहते हैं, प्रिडिक्टिव वैलिडिटी, ठीक है। फिर अब हम बात करते हैं factors influencing validity of test and tool की, परीक्षण की वैधता को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक हैं। तो यहाँ पर भी सेम चीज़ है, लेंथ ऑफ द टेस्ट की परीक्षण की लंबाई, परीक्षण की लंबाई जितनी ज़्यादा होगी उससे बच्चों की क्षमताओं के बारे में, एबिलिटी के बारे में ज़्यादा पता चलेगा, अच्छे से पता चलेगा। तो लेंथ ऑफ द टेस्ट और इसके अलावा ability of the student in a group की समूह में विद्यार्थी की जो क्षमताएं हैं, ठीक है, तो उससे भी किसी टेस्ट की वैलिडिटी का पता चलता है। और अनक्लियर इंस्ट्रक्शन, तो यहाँ पर जो अगर सही तरीके से इंस्ट्रक्शन नहीं दिया जाएगा, ठीक है, सही तरीके से इंस्ट्रक्शन देना और ना देना, अगर क्वेश्चन पेपर है सही तरह से इंस्ट्रक्शन दिया जाएगा तो बच्चे उसको अच्छे से कर लेंगे, नहीं दिया जाएगा तो नहीं कर पाएंगे। इसके अलावा सोशियो कल्चरल डिफरेंसेस की देखिए, आ, हम देखते हैं कि जो बच्चे हैं अलग-अलग उनका सोशियो कल्चरल बैकग्राउंड होता है। मान लो यूपी में, उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश बोर्ड द्वारा क्वेश्चन पेपर तैयार किया जा रहा है, ठीक है, तो उसका जो सोशियो कल्चरल बैकग्राउंड जो उत्तर प्रदेश में बन रहा है, तो वो क्वेश्चन पेपर अगर हम साउथ इंडिया में बच्चों के, के हिसाब से देखें तो उनके हिसाब से उतना सही नहीं होगा, वैलिड नहीं होगा। और साउथ में जो क्वेश्चन पेपर बन रहा है किसी एक पर्टिकुलर स्टेट में, नॉर्थ के लिए उतना वैलिड नहीं होगा। तो इस पर कहीं ना कहीं सोशियो कल्चरल डिफरेंसेस जो होता है उसका भी असर पड़ता है। इसके अलावा अगर क्वेश्चन सही से फ्रेम ना किए गए हों, एडिशन ऑफ इनअप्रोप्रिएट क्वेश्चन, तो उसका भी असर पड़ता है वैलिडिटी पर। तो ये अलग-अलग जो कारक हैं जिनका असर वैलिडिटी पर पड़ता है। तो इस वीडियो में हमने बात की reliability and validity of tools की। रिलायबिलिटी क्या है, उसके अलग-अलग टाइप्स या मेथड क्या है, कौन-कौन से फैक्टर उस पर अपना प्रभाव डालते हैं। फिर हमने वैलिडिटी की बात की, वैलिडिटी क्या है, टाइप्स क्या है, कौन-कौन से फैक्टर्स इस पर अपना प्रभाव डालते हैं। तो वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद।
आज के इस वीडियो में assessment of learning में हम जानने वाले हैं, बात करने वाले हैं difference between qualitative and quantitative evaluation tool. तो देखिए, आपके सिलेबस में तो पूछा गया है कि क्वालिटेटिव इवैल्यूएशन टूल क्या होता है, क्वांटिटेटिव इवैल्यूएशन टूल क्या होता है, लेकिन क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव इवैल्यूएशन टूल को जानने से पहले हमें समझना होगा कि क्वालिटेटिव इवैल्यूएशन क्या होता है और क्वांटिटेटिव इवैल्यूएशन क्या होता है, दोनों में क्या डिफरेंस है, क्या अंतर है। जब आप इस आज की वीडियो में जान लेंगे तो नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे क्वांटिटेटिव इवैल्यूएशन टूल के बारे में, फिर उसके बाद हम जानेंगे क्वालिटेटिव इवैल्यूएशन टूल के बारे में। तो इससे आपका कंसेप्ट है अच्छी तरह क्लियर हो जाएगा, आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाएंगी। तो इस वीडियो में हम जानने वाले हैं qualitative and quantitative evaluation tool के बारे में। तो वीडियो को आखिरी तक देखिए और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। तो वीडियो को हम शुरू करते हैं। और देखिए, हम स्कूल जाते हैं, पढ़ने के लिए जाते हैं, सीखने के लिए जाते हैं। पेरेंट्स भी हमारे स्कूल क्यों भेजते भेजते हैं हमें, बच्चों को क्यों स्कूल भेजते हैं? ताकि बच्चों का ऑलराउंड डेवलपमेंट हो सके, सोसाइटी की जो नीड है उसके हिसाब से स्कूल में बच्चों को तैयार किया जा सके, ताकि जो बच्चा है ह्यूमन से ह्यूमन रिसोर्स बनकर सोसाइटी में जाए और सोसाइटी के लिए भी और अपने लिए भी काम कर सके, खुद को डेवलप कर सके, सोसाइटी को भी आगे ले जा सके। तो इसलिए तो बच्चों को स्कूल में एडमिशन कराया जाता है। और जब बच्चा स्कूल में जाता है तो स्कूल में जाने के बाद क्या होता है, अलग-अलग एक्टिविटीज होती हैं। क्लास के अंदर अलग-अलग सब्जेक्ट बच्चों को पढ़ाए जाते हैं और उसके बेस पर बच्चों का टेस्ट लिया जाता है, बच्चों का कंपटीशन होता है। और क्लास के बाहर की बात करें तो स्पोर्ट्स है, गेम्स है, नुक्कड़ नाटक है, पेंटिंग है, बहुत सारी एक्टिविटीज इस तरह से हम देखते हैं स्कूल में कराई जाती है, बच्चों को सिखाई जाती है, समझाई जाती है, ताकि बच्चों का ऑलराउंड डेवलपमेंट हो सके। जब हम ऑलराउंड डेवलपमेंट की बात करते हैं तो यहाँ पर इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट आ जाता है, फिजिकल डेवलपमेंट आ जाता है, सोशल डेवलपमेंट आ जाता है, इमोशनल डेवलपमेंट आ जाता है, मोरल डेवलपमेंट आ जाता है, कल्चरल डेवलपमेंट आ जाता है, लिंग्विस्टिक डेवलपमेंट आ जाता है। तो ये सारी की सारी चीज़ें ऑलराउंड डेवलपमेंट में आ जाती है। इसी के लिए तो बच्चों का ऑलराउंड डेवलपमेंट, इसी के लिए तो स्कूल्स में अलग-अलग तरह की एक्टिविटीज़ बच्चों को कराई जाती है, क्लास में भी कराई जाती है करिकुलर एक्टिविटीज़ और क्लास के बाहर को करिकुलर एक्टिविटीज़ कराई जाती है ताकि बच्चों का ऑलराउंड डेवलपमेंट हो सके। तो यहाँ तो हमें समझ में आ गया कि बच्चों के डेवलपमेंट के लिए अलग-अलग तरह की एक्टिविटीज़ कराई जा रही है, लेकिन बच्चे ने कितना सीखा है, बच्चे ने कितना समझा है, इसका पता कैसे चलेगा? तो इसका पता करने के लिए टीचर्स क्या करते हैं, बच्चों का इवैल्यूएशन करते हैं। और इवैल्यूएशन कैसे करते हैं, अलग-अलग टूल्स के थ्रू करते हैं। तो देखिए, इवैल्यूएशन के भी कई तरीके होते हैं। एक तरीका होता है सिंपल सा।
आपका टेस्ट हुआ और टेस्ट आपका ट्वेंटी मार्क्स का है, थर्टी मार्क्स का है या एनुअल एग्जाम हंड्रेड मार्क्स का है। अब उसमें से जितने भी मार्क्स आए आपके सेवेंटी आए, एट्टी आए, नाइन्टी आए, आपके फोर्टी मार्क्स आए, तो उसी बेस पर पता चलता है कि हाँ ये बच्चा पढ़ने में बहुत अच्छा है, इसकी सब्जेक्ट नॉलेज बहुत अच्छी है, इसकी सब्जेक्ट नॉलेज अच्छी नहीं है। तो एक तो इवेल्युएशन का तरीका ऐसा है कि बच्चों को मार्क्स के बेस पर जज किया जाता है कि जिसके मार्क्स अच्छे हैं वो अब वो एवरेज है, जिसके नॉर्मल है वो एवरेज है, जिसके बहुत कम है वो बिलो एवरेज है। तो एक इवेल्युएशन का क्राइटेरिया ये होता है। बहुत बार ऐसा भी होता है कि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो आ, आ, किसी ना किसी दूसरी एक्टिविटीज़ में अच्छे हैं, पढ़ने में नहीं अच्छे हैं लेकिन दूसरी एक्टिविटीज़ में अच्छे हैं, और बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो पढ़ने में तो अच्छे हैं लेकिन ठीक से लिख नहीं पाते, उनके मार्क्स इतने अच्छे नहीं आ पाते। तो इसका पता कैसे लगाया जाता है? तो इसका पता भी लगाया जाता है कैसे? डेली ऑब्जर्वेशन के थ्रू। टीचर्स क्लास में अलग बच्चों को बच्चा मतलब टीचर क्या करते हैं, बच्चों से क्वेश्चन पूछते हैं, क्लास में टॉपिक पढ़ाते पढ़ाते बीच में से बच्चे से पूछ लेते हैं, और बच्चा जो एक्टिविटीज़ करता है टीचर उसको ऑब्जर्व करते हैं। तो इस बेस पर भी आ, ये पता लगाया जाता है कि हाँ बच्चा जो है उसकी अंडरस्टैंडिंग क्या है, उसकी नॉलेज क्या है, बच्चा पढ़ने में ठीक है कि नहीं है, क्लास में बच्चे का बिहेवियर क्या है, बाकी बच्चों के साथ किस तरह का बिहेवियर है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि अलग-अलग इवैल्यूएशन टूल होते हैं जिसके माध्यम से बच्चों के प्रोग्रेस का पता लगाया जाता है। तो जब हम मार्क्स की बात करते हैं तो उसको हम कहते हैं क्वांटिटेटिव इवैल्यूएशन टूल, कि जिन टूल्स के थ्रू बच्चों के मार्क्स का पता चले, बच्चों के प्रोग्रेस को नंबर में बताया जाए। और अगर हम बिहेवियर की बात करते हैं, बच्चे की अंडरस्टैंडिंग की बात करते हैं, तो इसको तो मेजर नहीं किया जा सकता ना, तो इसका पता किस तरह से लगाया जाता है, जो क्वालिटेटिव इवैल्यूएशन टूल होता है उसके थ्रू, जो गुणात्मक जो मूल्यांकन जो ये उपकरण होते हैं इसके द्वारा उसका पता लगाया जाता है। तो इस तरह से इवैल्यूएशन के कितने टूल होते हैं, दो तरीके के होते हैं, क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव। क्वांटिटेटिव मात्रात्मक, जिसको नंबर्स में, जिसमें नंबर्स में बच्चों के प्रोग्रेस का पता लगाया जाता है। जब हम क्वालिटी की बात करें जिसको मेजर नहीं किया जा सकता, तो बच्चों की जो क्वालिटी है, उनके बिहेवियर है, उनकी अंडरस्टैंडिंग है, इसका पता लगाने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है, क्वालिटेटिव इवैल्यूएशन टूल, गुणात्मक मूल्यांकन जो उपकरण है उसका, उससे बच्चों के व्यवहार का पता लगाया जाता है, उनकी अंडरस्टैंडिंग का पता लगाया जाता है। तो both these tools of evaluation provide important information for evaluation, कि मूल्यांकन के दोनों ही उपकरण मूल्यांकन के लिए महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान करते हैं। किसके बारे में? बच्चों के बारे में। तो सबसे पहले अगर हम क्वालिटेटिव इवैल्यूएशन टूल की बात करें तो देखिए यहाँ पर आपको क्वांटिटेटिव और क्वालिटी दोनों में फर्क समझ तो आ गया होगा। तो जब हम क्वालिटेटिव की बात करते हैं, गुणात्मक की बात करते हैं, तो क्वालिटेटिव इवैल्यूएशन इज डिस्क्रिप्टिव, ये वर्णनात्मक होता है। वर्णनात्मक क्यों होता है? क्योंकि यहाँ पर बच्चों का जो प्रोग्रेस है, ठीक है, उसको इवेलुएट किया जाता है किस तरह, बच्चे के व्यवहार में क्या चेंजेस आए, बच्चे की अंडरस्टैंडिंग सब्जेक्ट को लेकर किस तरह की है, बच्चों की नॉलेज क्या है, बच्चों की जो लिंग्विस्टिक नॉलेज है, उनका जो भाषाई ज्ञान है कितना है, बच्चा अपनी बात को सही तरीके से रख सकता है कि नहीं, सही तरीके से बोल सकता है कि नहीं। तो यहाँ पर जब हम क्वालिटेटिव की बात कर रहे हैं तो ये डिस्क्रिप्टिव होता है और वर्णनात्मक होता है, किस चीज़ का वर्णन करता है, किस चीज़ का डिस्कशन देता है, बच्चे के पर्सनैलिटी के बारे में, बच्चे के बिहेवियर के बारे में, बच्चे के अंडरस्टैंडिंग के बारे में। तो इसलिए हम इसको डिस्क्रिप्टिव कह रहे हैं और इसलिए कह रहे हैं कि जब क्वालिटेटिव जो होता है इसको मेजर नहीं किया जा सकता, इसको काउंट नहीं किया जा सकता। आप किसी के बिहेवियर को मेजर नहीं कर सकते, आप किसी की अंडरस्टैंडिंग को मेजर नहीं कर सकते। आप मेजर कर सकते हो कि बच्चे ने कितने नंबर लाए उसको मेजर कर सकते हो, लेकिन किसकी क्या नॉलेज है, किसकी क्या अंडरस्टैंडिंग है, ये चीज़ें मेजर नहीं की जा सकती। जो हम क्वालिटेटिव की बात करते हैं तो इसको मेजर नहीं किया जा सकता। एग्जाम्पल के लिए there is a change in the behaviour of student, के विद्यार्थी के व्यवहार में परिवर्तन आ रहा है। आप इसको देखकर ऑब्जर्व कर सकते हो, लेकिन आप इसको नंबर्स में आप इसको काउंट नहीं कर सकते। Student understanding of the subject subject is getting better, की विषय में विद्यार्थियों की समझ सही हो रही है। Student are using language correctly, की विद्यार्थी भाषा का सही प्रयोग कर रहे हैं। तो ये किसके एग्जाम्पल है? क्वालिटेटिव इवैल्यूएशन के एग्जाम्पल हैं। और जब हम क्वांटिटेटिव की बात करते हैं तो क्वांटिटेटिव मतलब आप इसको सीधा सा हिसाब लगा सकते हैं कि नंबर की, जहाँ पे नंबर्स की बात आती है। तो in quantitative evaluation the educational progress of student is quantified, कि यहाँ पर बच्चों की जो शैक्षिक प्रगति है उसको मात्राबद्ध किया जा सकता है, उसको काउंट किया जा सकता है, उसको मेजर किया जा सकता है। तो under this the progress of student is presented in number, कि इसके अंतर्गत विद्यार्थियों की जो प्रगति है उसको संख्याओं में प्रस्तुत किया जाता है। एग्जाम्पल के लिए it can tell how many, how much, कितने मार्क्स आए बच्चे के, कितने परसेंटेज आए। क्वांटिटेटिव इवैल्यूएशन is measurable, किसको मापा जा सकता है। It can be measure और काउंटेड, इसे मापा और गिना जा सकता है। और in this the educational progress of student is analyse on the basis of marks, कि इससे विद्यार्थियों की शैक्षिक प्रगति है उसका विश्लेषण अंकों के आधार पर किया जा सकता है कि क्लास में कितने बच्चे जो हैं उनके 75 से ऊपर आए, कितने बच्चे ऐसे हैं जिनके 50 से कम आए, कितने का फर्स्ट डिवीजन आया, आ, कौन किस बच्चे ने टॉप किया है। तो इसको क्या किया जा सकता है कि मार्क्स के बेस पर इसको एनालाइज किया जाता है। लेकिन जब हम क्वालिटेटिव की बात करें तो वहां पर बच्चों की जो क्वालिटी है, जो उसकी अंडरस्टैंडिंग या बिहेवियर है, उसके बेस पर उसको मेजर किया जाता है। इसके example how many student pass, कितने बच्चे उत्तीर्ण हुए, हाउ मेनी स्टूडेंट फेल, कितने बच्चे फेल हुए, how many student got first division, कितने बच्चे का फर्स्ट डिवीजन आया। तो यहाँ पर एक बेसिक डिफरेंस समझ में आ गया होगा आपको कि क्वालिटेटिव इवैल्यूएशन क्या है, क्वांटिटेटिव इवैल्यूएशन क्या है। तो अब दोनों के बीच में हम बिल्कुल डायरेक्ट अंतर देखते हैं, डिफरेंस देखते हैं। तो जब हम क्वालिटेटिव की बात करते हैं तो student progress is analyse on the basis of their behaviour, understanding and knowledge. It is descriptive and it can can not be measure और काउंट, कि इसे मापा नहीं जा सकता, इसे काउंट नहीं किया जा सकता। लेकिन सेम क्वांटिटेटिव की बात करते हैं तो क्वांटिटेटिव जो है इसको मेजर किया जा सकता है, इसको काउंट किया जा सकता है, और यहाँ पर बच्चों का जो प्रोग्रेस है उसको उनके अंकों के आधार पर उसको एनालाइज किया जाता है। क्वांटिटेटिव की बात करें तो क्वांटिटेटिव में it is number based, countable और मेजरेबल, जो हमें समझ में आ गया। It tell how many, how much और how often in calculation की यहाँ पे कैलकुलेशन की बात की जाती है, नंबर की बात की जाती है। लेकिन क्वालिटेटिव की जब बात करते हैं तो इंटरप्रिटेशनल होता है, डिस्क्रिप्टिव होता है। यहाँ पर साथ में लैंग्वेज भी देखी जाती है कि बच्चे की लैंग्वेज में क्या कमांड है, क्लास में वो अपनी बात को सही तरीके से रख पा रहा है कि नहीं, बता पा रहा है कि नहीं, कि उसकी अंडरस्टैंडिंग क्या है, उसका बिहेवियर क्या है। It helps us to understand the students behaviour and its reason, कि इसमें विद्यार्थी का जो व्यवहार है, चाहे पॉजिटिव है चाहे नेगेटिव है, उसका पता चलता है और उसके पीछे का क्या कारण है उसका पता चलता है। और इसके अलावा जब हम क्वालिटेटिव की बात करते हैं तो it focuses on why and how, descriptive है तो किस पे फोकस कर रहा है, वाई एंड हाउ पे। लेकिन क्वांटिटेटिव की अगर हम बात करते हैं तो it focus on how much, how many, यहाँ पे नंबर्स की बात की जा रही है। Qualitative, it gives priority to understanding the educational experience of student, कि बच्चे का एजुकेशनल एक्सपीरियंस क्या है, उसको चीज़ें समझ में आ रही कि नहीं, किस सब्जेक्ट में उसकी क्या नॉलेज है, क्या अंडरस्टैंडिंग है। लेकिन क्वांटिटेटिव में क्या बात की जा रही है कि यहाँ पर विद्यार्थियों के जो शैक्षिक परिणाम को समझने की प्राथमिकता दी जाती है, मतलब it gives priority to understanding the educational outcomes, कि बच्चों का आउटकम क्या है, उन्होंने अलग अलग सब्जेक्ट में कितना बच्चों के नंबर्स आए हैं, किस सब्जेक्ट में कम नंबर है, किसमें ज़्यादा है, ओवरऑल बच्चे की क्या परसेंटेज बनी। तो आपके सिलेबस के अगर हिसाब से देखें तो क्वालिटेटिव इवैल्यूएशन टूल की बात करें तो यहाँ पर क्या है, इसके एग्जांपल है ऑब्जर्वेशन है, इंट्रोस्पेक्शन है, प्रोजेक्शन है, सोशियोमेट्री है, जिसको हम नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे। और क्वांटिटेटिव इवैल्यूएशन टूल की बात करें यहाँ तो रिटर्न आता है, ओरल आता है, प्रैक्टिकल एग्जाम आता है। तो जैसे रिटर्न की बात करें तो आप, आप सबने अपना फाइनल एग्जाम दिया। ओरल की बात करें तो आपका जो वाइवा हुआ। प्रैक्टिकल एग्जाम की बात करें तो प्रैक्टिकल में भी क्या है, जहाँ पे आप चीज़ों को करते हैं, जैसे स्कूल में इंटर्नशिप के लिए गए तो क्या था, प्रैक्टिकल था। तो इन दोनों के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। तो यहाँ पर आपको इस समझ में आ गया होगा कि क्वालिटेटिव इवैल्यूएशन और क्वांटिटेटिव इवैल्यूएशन दोनों क्या है और दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है। तो वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।
एग्जाम या परीक्षाएँ एक ऐसा शब्द है, एक ऐसा वर्ड है जिससे आप सभी बचपन से ही परिचित होंगे। क्यों परिचित होंगे? क्योंकि जब से आप सभी स्कूल में आए हैं तब से एग्जाम ही दे रहे हैं। कभी आपका क्लास टेस्ट होता है तो क्लास टेस्ट में कभी आपका वीकली टेस्ट हो रहा है, कभी आपका मंथली हो रहा है, कभी क्वार्टरली हो रहा है, और एनुअल एग्जाम तो हैं हर साल आपके होते रहते हैं। तो न जाने बचपन से सैकड़ों एग्जाम आपने दिए होंगे और अभी भी दे रहे हैं। तो ये एग्जाम होते क्यों थे? आपका इवैल्यूएशन करने के लिए, मूल्यांकन करने के लिए कि आपने कितना सीखा है, कितना जाना है, और इसी बेस पर आपको एक क्लास से दूसरे क्लास में प्रमोट भी किया जाता था। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्वांटिटेटिव टूल्स ऑफ इवैल्यूएशन की। इवैल्यूएशन जो है इसके मात्रात्मक उपकरण, क्वांटिटेटिव टूल्स कौन-कौन से हैं। तो देखिए, जब हम इवैल्यूएशन की बात करें ना, तो आप सबको पता है आपका इवैल्यूएशन किस तरह से होता था। आपको रिटन एग्जाम आपका होता था, सभी को पता है, और कई बार आपका प्रैक्टिकल भी होता था। अगर मान लो आप स्पोर्ट्स में हैं, गेम्स में हैं तो प्रैक्टिकल ग्राउंड में होता था, म्यूजिक में है तो जो म्यूजिक रूम है, जो आपके स्कूल का कॉलेज का हॉल है, वहाँ पर आपका इस तरह का जो एग्ज़ाम होता था। और कई बार आपका ओरल एग्ज़ाम होता था, तो ओरल एग्ज़ाम क्या है, वाइवा। तो यही सब क्या है, यही सब टूल्स हैं, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्वांटिटेटिव टूल्स ऑफ इवैल्यूएशन की। इवैल्यूएशन के क्वांटिटेटिव टूल्स कौन-कौन से हैं, मात्रात्मक उपकरण कौन-कौन से हैं। तो इस वीडियो में हम इन्हीं पॉइंट्स पर बात करने वाले हैं। तो वीडियो को आखिरी तक देखिए और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। तो वीडियो को हम शुरू करते हैं। और हम सबको पता है teacher evaluate student to find out their level of learning की विद्यार्थियों के अधिगम का स्तर पता करने के लिए ही तो शिक्षक विद्यार्थियों का मूल्यांकन करते हैं, उनका टेस्ट लेते हैं। और इन टेस्ट से बच्चों को भी अपने बारे में पता चलता है कि उनकी लर्निंग का लेवल क्या है, उनकी आ, किस सब्जेक्ट में कितनी प्रॉब्लम है, उसको किस तरह से दूर करना है। और बच्चों के जो पेरेंट्स होते हैं उनको भी अपने बच्चों की परफॉर्मेंस के बारे में पता रहता है। तो teacher use various evaluation tool to evaluate student की टीचर अलग-अलग जो इवैल्यूएशन जो टूल्स हैं उसका उपयोग करके बच्चों का इवैल्यूएशन करते हैं, मूल्यांकन करते हैं। तो बेसिकली हम देखते हैं कि ये दो तरह के टूल होते हैं, क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव, कि गुणात्मक उपकरण होते हैं और मात्रात्मक उपकरण होते हैं। और इन दोनों ही जो टूल की बात करें, चाहे हम क्वालिटेटिव की बात करें, क्वांटिटेटिव की बात करें, दोनों ही टूल से हमें बच्चों के बारे में पता चलता है, उनकी लर्निंग के बारे में पता चलता है, उनकी अंडरस्टैंडिंग के बारे में पता चलता है। तो इस वीडियो में हम किसकी बात करने वाले हैं, क्वांटिटेटिव इवैल्यूएशन टूल की बात करेंगे इस वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो में हम क्वालिटेटिव इवैल्यूएशन टूल की बात करेंगे। तो जब हम क्वांटिटेटिव टूल्स की बात करते हैं, क्वांटिटेटिव टूल्स ऑफ इवैल्यूएशन, मूल्यांकन के मात्रात्मक उपकरण, तो बिल्कुल देखो क्लियर चीज है कि जब हम क्वांटिटेटिव टूल्स की बात करते हैं ना, तो जहां पे क्वांटिटी की बात आती है वहां पे हम नंबर्स की बात करते हैं। तो this evaluation tool is measurable, कि यह मूल्यांकन उपकरण मापी होता है। कैसे मापी होता है?
अक्सर हम बच्चों को देखते हैं, आप टेस्ट देते हैं तो कभी थर्टी मार्क्स का है तो आपके ट्वेंटी आ रहे हैं, आपके थर्टी आ रहे हैं, आपके ट्वेंटी फाइव आ रहे हैं, हंड्रेड में से आपके एट्टी मार्क्स आ रहे हैं, आपके नाइन्टी आ रहे हैं, आपके नाइन्टी नाइन आ रहे हैं, आपके हंड्रेड आ रहे हैं। तो जब हम क्वांटिटेटिव टूल्स की बात करते हैं ना तो ये मेजरेबल होता है। यहाँ पर बच्चों की जो परफॉर्मेंस होती है आप उसको नंबर्स में इवेल्युएट करते हैं, वो नंबर्स में हम उसको जानते हैं, तभी तो हम कहते हैं कि अच्छा इसके इतने परसेंटेज आए तो इसके इतने परसेंटेज आए, ये फर्स्ट आया तो ये सेकंड आया। तो under this progress of student is presented in numbers, इसके अंतर्गत विद्यार्थियों की जो प्रगति होती है उसको नंबर्स में, उसको अंकों में, उसको संख्याओं में प्रस्तुत किया जाता है। तो these tools evaluate a person students skill, knowledge and performance की इनके माध्यम से हमें बच्चों के, चाहे हम स्किल की बात करें, चाहे उनकी नॉलेज की बात करें, चाहे उनकी परफॉर्मेंस की बात करें, क्लास में जो हम बात करते हैं टीचिंग लर्निंग में या जो अदर एक्टिविटीज है, बच्चों की क्या परफॉर्मेंस है, तो इसके माध्यम से उन चीज़ों का हमें पता चलता है। Quantitative tools of assessment are mainly questions paper. तो जब हम क्वांटिटेटिव टूल्स की बात करते हैं तो ये मेनली क्या होते हैं, मुख्य रूप से प्रश्न होते हैं या प्रश्न पत्र होते हैं, क्वेश्चन पेपर्स होते हैं। तो देखिए जब हम क्वेश्चन पेपर की बात करते हैं ना तो ये भी दो तरह के होते हैं। एक क्वेश्चन पेपर वो होता है कि जो क्लास में आपके टीचर बनाते हैं, जैसे आपका वीकली टेस्ट होता है, आपका मंथली टेस्ट होता है, तो एक चैप्टर टीचर ने पढ़ाया, फिर उसी में से कुछ क्वेश्चन तैयार करके आपसे पूछ लिया, ठीक है। और तो एक टीचर मेड होता है और दूसरा स्टैंडर्डाइज होता है। स्टैंडर्डाइज जो एक्सपर्ट्स तैयार करते हैं, जिससे आपके बोर्ड के एग्जाम्स हो गए, आपके सीटेट के पेपर हो गए, तो एक क्या होते हैं स्टैंडर्डाइज, जिनको एक जो ग्रुप ऑफ एक्सपर्ट्स होते हैं उसको मिलकर तैयार करते हैं, ठीक है। तो दो तरह से इस तरह के हम देखते हैं क्वेश्चंस पेपर होते हैं। और क्वेश्चंस की बात करें तो देखिए क्वेश्चन भी क्या होता है कि एक तो क्वेश्चन पेपर के थ्रू आपका, आपकी टेस्टिंग हो रही है, आप कितना सीख रहे हैं, कितना जान रहे हैं। और कई बार टीचर क्या करते हैं, आप क्लास में चैप्टर पढ़ा रहे हैं, पढ़ाते पढ़ाते बीच बीच में से आपसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं ताकि उनको पता चले कि आप सीख रहे हैं कि नहीं सीख रहे हैं, आपको समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा। तो इससे बच्चों की परफॉर्मेंस का पता चलता है। तो different types of questions are set under different domains की विभिन्न प्रकार के जो प्रश्न अलग-अलग क्षेत्र के अंतर्गत निर्धारित किए जाते हैं। देखिए जब हम डोमेन्स की बात करते हैं ना, लर्निंग डोमेन्स, तो अक्सर आप जो क्वेश्चन पेपर देखिए, आप बोर्ड का एग्जांपल ले लेते हैं, बोर्ड में आप क्वेश्चन पेपर देखेंगे तो कुछ क्वेश्चन होते थे उसमें आपकी जो बेसिक नॉलेज की टेस्टिंग होती थी कि किसी भी सब्जेक्ट के बारे में आपकी बेसिक नॉलेज क्या है, और कुछ क्वेश्चन होते थे जो अंडरस्टैंडिंग बेस होते थे। तो अंडरस्टैंडिंग बेस होते थे जिसमें आपसे कहा जाता था कि आप इसको एक्सप्लेन करो, ठीक है, आप इसको अपने वर्ड्स में बताओ, आप जो है जो डिफरेंस है आप उसको बताओ। और कुछ क्वेश्चन ऐसे भी होते थे प्रैक्टिकल बेस होते थे जिसमें आपको मैप दे दिया तो आपको मैप फिल करना है, ठीक है, आपको फिल इन द ब्लैंक्स दे दिए, आपको मिक्स या मैच मैचिंग वाले जो होते थे वो दे दिए, तो इस तरह के क्वेश्चंस भी होते थे। तो कुछ क्वेश्चन बच्चों के नॉलेज से रिलेटेड होते थे, कुछ अंडरस्टैंडिंग से रिलेटेड होते थे, कुछ बच्चों के इंटरेस्ट से रिलेटेड होते थे, और कुछ हम देखते हैं प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चन होते थे। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि जो भी क्वेश्चन पेपर होते थे तो different types of question are set under अलग-अलग जो डोमेन्स होते थे उसके अंतर्गत इनको सेट किया जाता था, और इन डोमेन्स की बात हम इसी वीडियो के लास्ट में करेंगे।
तो these are also more convenient to administer and test की इन्हें प्रशासित करना, इन्हें बनाना और इनकी जांच करना ज़्यादा सुविधाजनक होता है। Quantitative assessment tool are given in the form of examination की मात्रात्मक मूल्यांकन की बात करते हैं तो जो ये उपकरण है परीक्षाओं के रूप में दिए जाते हैं। तो ये परीक्षाएं चाहे हम रिटन की बात करें, ओरल की बात करें, प्रैक्टिकल की बात करें, तो ये तीन तरह की होती हैं। तो देखिए स्कूल्स में भी, कॉलेजेस में भी आपने इन तीनों तरह के एग्जाम दिए हैं, रिटन भी दिए हैं, ओरल भी दिए हैं और प्रैक्टिकल भी दिए हैं। तो इन्हीं के बेस पर बच्चों को मार्क्स मिलते हैं, बच्चों को नंबर्स मिलते हैं और उन्हीं के बेस पर ये पता चलता है कि बच्चे पास हैं या फेल हैं, उन्हीं के बेस पर बच्चों की क्लास में रैंक डिसाइड होती है। तो जब हम क्वांटिटेटिव टूल्स की बात करते हैं तो यहाँ पर ये तीन तरह के होते हैं, चाहे हम रिटन की बात करें, ओरल की बात करें या हम इस प्रैक्टिकल की बात करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि ये तीन टूल हो गए, क्वांटिटेटिव टूल्स ऑफ इवैल्यूएशन, ठीक है, मूल्यांकन के तीन टूल हो गए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं रिटन एग्जाम की। तो written exam it is related to the written examination conducted in school, की इसका संबंध विद्यालय में होने वाली लिखित परीक्षाओं से है। तो ये परीक्षाएं जब हम बात करते हैं तो वीकली भी होती हैं, मंथली भी होती हैं और ईयरली भी होती हैं। और it may include different types of question, तो इसमें अलग अलग तरह के क्वेश्चंस भी होते हैं। कैसे क्वेश्चन होते हैं? ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होते हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप इसमें एमसीक्यू भी आप डाल सकते हैं। ऑब्जेक्टिव आप कह सकते हैं कि जिसमें सिर्फ वन वर्ड आंसर होते हैं, तो इसमें फिल इन द ब्लैंक्स होते हैं, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं। प्लस वी एस ए मतलब very short answer type question होते हैं, जिसको आपको सिर्फ वन लाइन में वन लिखना होता है। शॉर्ट आंसर टाइप को अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो शॉर्ट आंसर टाइप में जो दो तीन जो लाइन में आपको लिखने होते हैं, और लॉन्ग आंसर टाइप या ऐसे टाइप क्वेश्चन, तो इस तरह के क्वेश्चन जो है आपने बोर्ड के एग्जाम में भी किए होंगे, आते होंगे। तो हम देखते हैं यहाँ पर अलग अलग तरह के क्वेश्चन होते हैं, short answer type, very short answer type, long answer type, objective type question होते हैं। और अगर रिटन एग्जाम की अगर हम बेनिफिट्स की बात करें तो written examination are the main basis of the education system की लिखित परीक्षाएं की अगर बात करें तो शिक्षा प्रणाली का मुख्य आधार होती है। आप कोई भी परीक्षाएं देखिए तो इसका जो मेन होता है रिटन एग्जाम, तो रिटन एग्जाम के बेस पर ही ये डिसाइड किया जाता है कि बच्चा पास है, बच्चा फेल है, बच्चा सेम क्लास में है, आगे बढ़ेगा, बच्चे की परसेंटेज क्या है। तो ये सारा किस बेस पर होता है? रिटन एग्जाम के बेस पर ही होता है। फिर चाहे आप अलग-अलग यूनिवर्सिटी के आप एंट्रेंस एग्जाम दो तो उसमें भी मेन बेस क्या होता है? रिटन एग्जाम ही होता है। तो student understanding of the subject matter is accurately revealed कि विषय वस्तु की प्रति जो विद्यार्थी की समझ का पता किससे चलता है? रिटन एग्जाम से चलता है कि किसी भी सब्जेक्ट में बच्चे की क्या नॉलेज है, बच्चे ने कितना सीखा है, कितना समझा है। This shows whether student are learning और नॉट। तो इससे पता चलता है कि बच्चा सीखने में कैसा है, बच्चा सीख रहा है कि नहीं, बच्चा पढ़ रहा है कि नहीं। तो it is useful in determining the learning level of student कि इससे विद्यार्थियों की जो अधिगम स्तर है उसको निर्धारित करने में ये बहुत ज़्यादा यूजफुल है, बहुत ज़्यादा उपयोगी है। तो इन्हीं एग्जाम से टीचर्स को पता चलता है कि बच्चों की परफॉर्मेंस कैसी है, बच्चों को खुद की परफॉर्मेंस के बारे में पता चलता है, बच्चों के पेरेंट्स को पता चलता है कि बच्चा स्कूल जा रहा है तो अलग-अलग जो सब्जेक्ट पढ़ रहा है, किस सब्जेक्ट में बच्चा स्ट्रांग है, किसमें वीक है।
तो all student get equal opportunity कि जब हम रिटन एग्जाम की बात करते हैं तो देखिए सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलती है, सबको इक्वल टाइम मिलता है। और student are promoted from one class to another on the basis of written exam की इसी एग्जाम के बेस पर ही बच्चों को एक क्लास से दूसरे क्लास में प्रमोट किया जाता है। और this help teacher in selecting best teaching method. तो देखिए इसी के बेस पर टीचर को अच्छे टीचिंग जो मेथड है उसको सेलेक्ट करने में हेल्प मिलती है। कैसे करेंगे, मान लो टीचर जो है अलग अलग मेथड से पढ़ाते हैं, एक मेथड से पढ़ाया तो टीचर ने देखा कि नहीं रिजल्ट बच्चों का अच्छा नहीं आ रहा, बच्चों की परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है, तो मेथड चेंज किया, तो मेथड चेंज करने से रिजल्ट अगर अच्छा आने लगा तो फिर टीचर ये डिसाइड कर सकता है कि अच्छा मैं इस मेथड से पढ़ाऊंगा इस इन बच्चों को तो उससे रिजल्ट क्या है वो अच्छा आएगा। तो इससे क्या होगा कि टीचर के लिए बहुत हेल्पफुल है कि एक अच्छे मेथड्स को सेलेक्ट करने में, ताकि वो अपने जो भी टीचिंग एक्सपीरियंस है बच्चों को अच्छे से दे सके और बच्चा अच्छे से सीख सके, समझ सके। लेकिन इसकी कुछ लिमिटेशंस भी है। क्यों, क्या लिमिटेशंस है? This is not fair justice, कि यह न्याय संगत नहीं होते। देखिए हर बच्चा पढ़ने में अच्छा नहीं हो सकता, और ये भी जरूरी नहीं कि आ, हर बच्चा जो है आ, किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट में बहुत अच्छा हो, कोई किस सब्जेक्ट में अच्छा होता है, कोई किस सब्जेक्ट में अच्छा होता है। तो इसलिए हम कहते हैं कि this is not fair justice, कि ये न्याय संगत नहीं होते। और दूसरी चीज़ हम ये भी देखते हैं कि जब रिटन एग्जाम की बात होती है, बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होते हैं जो एक दूसरे का देख के अच्छे नंबर लाते हैं, ठीक है। किसी की राइटिंग स्किल अच्छी होती है, किसी को आता है लेकिन वो पूरा लिख नहीं पाता, और किसी को इतना नहीं आता लेकिन इधर उधर से पूछ पाछ के वो पूरा चीज़ों को लिख लेता है। तो जिसको आता है उसके अच्छे नंबर नहीं आ पाते, जिसको नहीं आता उसको उसकी राइटिंग स्किल अच्छी है तो उसके अच्छे नंबर आ जाते हैं। तो इसलिए हम कहते हैं कि this is not fair justice के न्याय संगत नहीं होते। और इससे देखिए एक बच्चे में बहुत सारे टैलेंट होते हैं, लेकिन इससे सिर्फ पर्टिकुलर सब्जेक्ट में बच्चों की क्या नॉलेज है सिर्फ उसी का पता चलता है, इससे बच्चों की ऑलराउंड परफॉर्मेंस का पता नहीं चलता। और इसलिए हम कहते हैं कि it is not useful in evaluating all areas of the student, की ये बच्चों के सभी जो क्षेत्र होते हैं, ठीक है, बच्चे की अलग अलग प्रतिभाएं होती हैं, लेकिन सभी का नहीं, सिर्फ इस सब्जेक्ट में बच्चों की क्या परफॉर्मेंस है उसको ही मेजर करता है। और इसमें नकल की संभावना होती है, चीटिंग की पूरी संभावना इसमें होती है। तो इसके लिमिटेशंस हो गए। और अगर हम ओरल एग्जाम की बात करें, मौखिक परीक्षाएं की बात करें, तो देखिए आपके आ, कुछ एग्जाम की बात करते हैं तो अक्सर हम देखते हैं कि रिटन एग्जाम भी होता है तो ओरल भी होता है, ठीक है। आपसे आप ओरल मतलब वाइवा आपका होता है। तो मौखिक परीक्षा में परीक्षक मौखिक रूप से आपसे क्वेश्चन पूछते हैं और आपको बोलकर ही आंसर देने होते हैं। जैसे BEd में आप देखते हैं कि सिक्सटी मार्क्स आपके जो थ्योरी हो गए, फोर्टी मार्क्स आपके प्रैक्टिकल हो गए, ठीक है। तो अलग अलग जो सब्जेक्ट है तो उसमें आपके वाइवा भी होते हैं, उस बेस पर भी आपको मार्क्स मिलते हैं। तो इसका अगर हम देखते हैं at the school level attempt are made to correct the basic understanding of the student through oral exam की विद्यालय स्तर पर मौखिक परीक्षाओं द्वारा विद्यार्थियों की बुनियादी समझ को ठीक करने का प्रयास किया जाता है। कैसे? तो अक्सर हम देखते हैं कि जरूरी नहीं कि आपका जैसे रिटर्न की बात करें, आपका वीकली टेस्ट है, मंथली टेस्ट है, अक्सर क्लास में टीचर आपको पढ़ाते पढ़ाते बीच बीच में से आपसे क्वेश्चन पूछ लेते हैं। मान लो कोई सब्जेक्ट आपको पढ़ा नहीं, पढ़ाते पढ़ाते बीच में से क्वेश्चन पूछ लिया, अब आप उसको बताओ, तो इसका फायदा क्या है कि बीच-बीच में जो इस तरह की क्वेश्चनिंग होती है, आपका टेस्ट होता है, तो इससे टीचर जो होता है वो अपडेट रहता है कि उसको पता होता है कि अच्छा जो पढ़ा रहा है आप सीख रहे हो कि नहीं। तो इसके माध्यम से क्या होता है कि बच्चे भी क्लास में एक्टिव होते हैं कि हाँ टीचर पढ़ा रहा है तो बीच-बीच में क्वेश्चन हमसे पूछ सकता है। तो इससे क्या होता है कि बच्चों की जो प्रॉब्लम है उसी टाइम उसको, उसको उसका सॉल्यूशन दे दिया जाता है। मान लो टीचर ने बच्चों से क्वेश्चन पूछा, बच्चा नहीं बता पाया, तो फिर टीचर को पता चल जाता है कि नहीं बता पा रहे, मतलब समझ में नहीं आ रहा, तो फिर टीचर जो भी पढ़ा रहा है उसको फिर से रिपीट करता है ताकि बच्चों को चीज़ें अच्छे से पता चल जाए। तो ये भी हम क्या देखते हैं कि ओरल एग्जाम में बहुत ज़्यादा यूजफुल होते हैं। तो इसके बेनिफिट्स की अगर हम बात करें तो the problem of introversion of student gets solve, कि बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं अंतर्मुखी होते हैं, मतलब क्या होता है कि वो खुद में ही रहते हैं, बहुत शाई होते हैं, बोलते नहीं है, ठीक है, हमेशा चुप चुप रहते हैं। तो ऐसे बच्चों को अगर ओरल एग्जाम से गुजरना पड़े तो उन बच्चों को तो बोलना ही बोलना पड़ेगा। तो इससे बच्चे जो हैं चुपचाप रहते हैं, दबे दबे रहते हैं, वो भी अपनी बातों को बोलेंगे, टीचर उनसे भी क्वेश्चन पूछेगा तो उनको भी बोलना पड़ेगा। तो इस तरह से इंट्रोवर्जन की अगर बात करें, इस तरह के जो बच्चे होते हैं वो और ज़्यादा वोकल हो जाते हैं, उनकी जो शाइनेस है, जो डर है, वो धीरे धीरे खत्म हो जाता है और वो वोकल हो जाते हैं, मुखर हो जाते हैं। If student give inappropriate answer, teacher gave them timely feedback. कि अगर मान लो टीचर बच्चों से क्वेश्चन पूछ रहा है, बच्चा नहीं बता पा रहा, तो टीचर उनको फीडबैक देते हैं, प्रतिक्रिया देती हैं, ताकि जो भी बच्चे की जो डाउट है, प्रॉब्लम है, सॉल्व हो जाए और बच्चों को चीज़ों के बारे में पता चल जाए। Student mistake are corrected immediately, कि बच्चों की जो गलतियां हैं वो तुरंत दूर की जाती है। तो this improve the communication skill of the student, इससे विद्यार्थियों की जो कम्युनिकेशन स्किल है, संचार कौशल है, उसमें सुधार होता है। तो देखिए जब हम ओरल एग्जाम की बात करेंगे तो आपके ओरल एग्जाम जो है वाइवा के फॉर्म में भी होते हैं और क्लास में जो टीचिंग लर्निंग चलती है बीच बीच में भी जो इस तरह के जो क्वेश्चन टीचर के थ्रू पूछे जाते हैं तो उस फॉर्म में भी ये होते हैं। इसके अलावा विषय वस्तु के प्रति जो विद्यार्थियों की समझ का सही प्रकार से पता चलता है, इसमें किसी तरह की चीटिंग का कोई चांस नहीं होता कि बच्चा इधर उधर से पूछे, इधर उधर से देखे और जैसे रिटन एग्जाम में लिख देते थे, यहाँ पे इस तरह का कोई चांस नहीं होता। तो इससे पता चलता है कि विद्यार्थी सीख रहे हैं या नहीं। और इससे जो है क्या होता है कि this keeps their learning fresh, की उनके जो अधिगम है वो अप, अप टू डेट रहता है, ठीक है। अब बच्चे क्लास में एक्टिव रहते हैं बिल्कुल, क्योंकि उनको पता है कि बीच बीच में उनसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो बच्चे क्लास में एक्टिव रहते हैं, उनकी नॉलेज अप टू डेट रहती है और इसमें नकल की किसी तरह की कोई संभावना नहीं होती। लेकिन इसके भी कुछ लिमिटेशंस है, तो क्या है लिमिटेशंस? तो this is not fair justice, ये भी न्याय संगत नहीं होते। क्यों नहीं होते? तो इसका भी आंसर है कि अक्सर हम क्लास में देखते हैं, क्लास में इतने सारे बच्चे होते हैं, टीचर सभी से तो क्वेश्चन पूछ नहीं सकते, किसी से पूछते हैं किसी से नहीं पूछते। कई बार टीचर क्या करते हैं कि सिर्फ उन्हीं बच्चों से पूछते हैं कि जो बता सकते हैं, जो बच्चे नहीं बता सकते उनसे नहीं पूछते। और कई बार ऐसा भी होता है कि टीचर कुछ बच्चों से क्वेश्चन पूछेंगे तो कुछ बच्चों को बोलने का ज़्यादा टाइम देंगे, कुछ बच्चों को ज़्यादा टाइम नहीं देंगे, तो किसी को कम टाइम मिलता है, किसी को ज़्यादा टाइम मिलता है। और कई बार टीचर के मूड पे भी डिपेंड करता है कि किसी बच्चे ने कुछ आंसर दिया तो उसको कह दिया कि हाँ ठीक है, किसी ने दिया तो उसको कह दिया कि नहीं तुम गलत हो। तो इस तरह से हम देखते हैं कि ये जो है इतने फेयर नहीं होते, इतने विश्वसनीय नहीं होते, सभी को समान समय नहीं मिलता, सभी को यहाँ पर इक्वल अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती। तो ये इसके लिमिटेशंस हैं। और अब हम अगर प्रैक्टिकल एग्जाम की बात करें, व्यवहारिक परीक्षाएँ की बात करें, तो अक्सर साइंस में आपका प्रैक्टिकल होता है लैब में, ठीक है। म्यूजिक है आपका, म्यूजिक है, डांस है, तो उसका भी प्रैक्टिकल होता है, आप स्टेज पे जाके आप परफॉर्म करते हैं। अगर आप साइकोलॉजी पढ़ते हैं तो यहाँ पे भी लैब में होता है। कंप्यूटर की बात करें तो वहाँ पे भी लैब में होता है। फिजिकल एजुकेशन है तो वहाँ पे ग्राउंड में आपका जो होता है प्रैक्टिकल एग्जाम होता है। होम साइंस अगर आप पढ़ते हैं तो वो भी आपका प्रैक्टिकल एग्जाम होता है किचन में जो आपके स्कूल कॉलेजेस में होता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि these test are conducted in classroom, lab, field और स्कूल हॉल। तो अलग अलग जगह पे स्कूल में ये जो टेस्ट है ये होते हैं। इसके बेनिफिट क्या है? Teacher assess the actual learning of student की शिक्षक विद्यार्थियों की वास्तविक शिक्षा का आकलन करते हैं। और यहाँ पर क्या होता है कि जो भी स्टूडेंट ने थ्योरेटिकल नॉलेज होती है उसको अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे नॉलेज सिर्फ माइंड तक नहीं होती, उसको अप्लाई किया जाता है, उसको प्रैक्टिकली उसको करके दिखाया जाता है। तो knowledge learn theoretically can be practice के सैद्धांतिक रूप से सीखे गए ज्ञान का अभ्यास किया जाता है। और अक्सर जब हम बात करते हैं इस तरह के प्रैक्टिकल एग्जाम्स होते हैं तो बच्चे ग्रुप में करते हैं, तो यहाँ पर कोऑपरेटिव लर्निंग जो होती है वो भी उसको भी प्रमोट, मतलब उसको भी प्रमोट किया जाता है, उसको भी बढ़ावा मिलता है। और practical test are conducted under actual working condition की एक्चुअल वर्किंग कंडीशन एग्जाम्पल के लिए जैसे आपका BEd की अगर हम बात करें तो BEd में जब आप स्कूल्स में जाते हैं तो जब थर्ड सेमेस्टर में जब आपका इंटर्नशिप होगा तो वहाँ पे आपका प्रैक्टिकल आप जाके दोगे, आप ग्रुप में काम करोगे, स्कूल में पढ़ाओगे। और जब आपका लास्ट में एग्जाम भी होगा तो बाहर से एक्सटर्नल आएँगे देखने के लिए, तो क्लास में जो आप पढ़ाओगे तो वहीं पर देखकर आपका इवेल्युएशन करेंगे। तो यहाँ पर जो वर्किंग कंडीशन होती है एक्चुअल, वहाँ पे इस तरह का एग्जाम होता है, आपको प्रैक्टिकली चीज़ें करके दिखाना होता है। It brings the candidate closer to the real world कि इससे क्या हो रहा है कि परीक्षार्थियों को वास्तविक दुनिया के करीब इस तरह के एग्जाम लाते हैं। आप टीचर हो तो स्कूल में आपका प्रैक्टिकल एग्जाम हो रहा है, तो आपका जो एम है, ड्रीम है, जहाँ जाना है वहाँ पर जाके आप इस तरह के एग्जाम दे रहे हो, तो आपको सोसाइटी के दुनिया के करीब लाते हैं। और student learn to do their work properly from this कि जब बच्चा करके सीख रहा है ना, थ्योरेटिकल नॉलेज को अप्लाई कर रहा है, तो काम को सही तरीके से करके आ, मतलब सीखना उसको इस तरह के चांस मिलता है। और इससे बच्चा ग्रुप में भी काम कर रहा है तो उसको कहीं ना कहीं लीडरशिप जो क्वालिटी है बच्चों में डेवलप होती है।
तो ये तो इसके बेनिफिट हो गया। अगर लिमिटेशंस की बात करें तो इसके लिमिटेशंस क्या हैं, तो देखिए प्रैक्टिकल जो एग्ज़ाम है अक्सर हम देखते हैं लैब्स में होते हैं, ठीक है। तो अलग-अलग जो लैब्स है और उसमें टूल्स चाहिए होते हैं, इक्विपमेंट चाहिए होते हैं, तो काफ़ी इनका जो रख रखाव जो होता है, मेंटेनेंस होता है, वो काफ़ी महँगा होता है। तो इसके लिए टेक्नोलॉजी की भी तकनीकी की सहायता लेनी पड़ती है। तो देखते हैं ये थोड़े ज़्यादा खर्चीले होते हैं, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं डोमेन्स ऑफ learning, अधिगम के क्षेत्र की। तो देखिए बच्चों का चाहे हम रिटन एग्जाम की बात करें, चाहे ओरल की बात करें, चाहे प्रैक्टिकल की बात करें, तो अक्सर जब एग्जाम की हम बात करते हैं तो टेस्ट पेपर तैयार किए जाएँ, क्वेश्चन तैयार किए जाएँ, तो तैयार करते टाइम ये चीज़ हमें ध्यान रखना पड़ता है कि जब बच्चा जो है, जो सीखता है ना बच्चा, दिमाग से भी सीखता है, दिल से भी सीखता है और हाथों से भी सीखता है, मतलब लर्निंग बाय डूइंग, करके सीखना। तो जब एग्जाम तैयार किया जाता है तो इन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए कि क्वेश्चन बच्चों के नॉलेज से रिलेटेड भी हो, दिल की बात करें तो बच्चों के इंटरेस्ट से रिलेटेड भी क्वेश्चन होने चाहिए और इस तरह के भी क्वेश्चन होने चाहिए जहाँ पे बच्चे को करके सीखने को मिले, प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चन भी होने चाहिए। तो इसी को हम कहते हैं डोमेन ऑफ learning, learning के अलग-अलग अधिगम के अलग-अलग क्षेत्र, चाहे दिमाग से संबंधित, चाहे दिल से संबंधित या हैंड एक्टिविटी से रिलेटेड। तो डोमेन की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पे तीन तरह के डोमेन होते हैं। सबसे पहले कॉग्निटिव डोमेन की बात करते हैं। तो देखिए जब हम इन तीन डोमेन की बात करते हैं ना, तो इसको आप सिंपल वर्ड में समझ सकते हैं ट्रिपल एच। ट्रिपल एच मतलब hands, heart and hand, sorry head, heart and hand. कि कॉग्निटिव डोमेन की जब बात करते हैं तो कॉग्निटिव या संज्ञानात्मक क्षेत्र की बात करते हैं तो उसका संबंध होता है बच्चों के हेड से, बच्चों के दिमाग से। और जब हम अफेक्टिव डोमेन की बात करते हैं, भावनात्मक क्षेत्र की बात करते हैं, तो इसका संबंध बच्चों के हार्ट से होता है, दिल से सीखना। दिल से सीखना क्या होता है? दिल से सीखने का मतलब होता है जब मैं आपसे बोलूं कि अच्छा बताओ आपका फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है, तो सब्जेक्ट तो आपके बहुत सारे होंगे, तो आप ये थोड़ा कहोगे सभी के सभी सब्जेक्ट आपके फेवरेट हैं। आप कहोगे मेरा मैथ्स फेवरेट है, आप कहोगे मेरा एसएसटी फेवरेट है, आप कहोगे मेरा साइंस फेवरेट है। क्यों? क्योंकि जो फेवरेट सब्जेक्ट है वो आपको दिल से अच्छा लगा, आप उसको दिल से सीख रहे हो और वो सीखने से आपको चीजें अच्छा लगता है उसको सीख कर, तो इसलिए कहते हो कि मेरा फेवरेट सब्जेक्ट ये है, मुझे इस सब्जेक्ट में ज्यादा इंटरेस्ट है। और साइकोमोटर डोमेन की बात करें तो लर्निंग फ्रॉम हैंड, की हाथ से सीखना, मतलब यहाँ पर है कि यहाँ पे स्किल एजुकेशन की बात की जा रही है, जहाँ पे आप जो थ्योरेटिकल नॉलेज है आप उसको अप्लाई कर रहे हो। यहाँ पे हम लर्निंग बाय डूइंग की बात करते हैं, जहाँ पे हाथ और दिमाग दोनों एक साथ काम करते हैं। तो इसको भी एक एक करके हम देख लेते हैं कि देखिए जब क्वेश्चन पेपर बनाया जाए, जब क्वांटिटेटिव की हम बात करते हैं, जो टूल्स इवैल्यूएशन टूल्स उसको तैयार किए जाए, तो इन तीनों डोमेन को ध्यान में रखकर ही जो क्वेश्चन हैं उसको तैयार किया जाना चाहिए। तो कॉग्निटिव की बात करें तो cognitive domain is also known as the thinking domain और इंटेलेक्चुअल डोमेन, क्योंकि इसका संबंध हमारे किससे है, माइंड से है, मेंटल एक्टिविटीज से है। तो it it includes mental activities like thinking, understanding, problem solving. तो अक्सर जब क्वेश्चन पेपर तैयार किया जाता है तो इन पॉइंट्स को ध्यान में रखा जाता है कि बच्चे की नॉलेज से रिलेटेड हो, बच्चे की अंडरस्टैंडिंग से रिलेटेड हो, कि चलो इसको एक्सप्लेन करो, इसको बताओ, इसमें क्या डिफरेंस है, आप उसको बताओ। तो इस तरह के क्वेश्चन यहाँ पर होते हैं।
फिर जब हम अफेक्टिव डोमेन की बात करते हैं, लर्निंग फ्रॉम हार्ट, तो it is related to heart, that means learning by heart, कि बच्चे दिल से चीज़ों को सीखते हैं। तो it is related to sensitivity, awareness, interest. तो अक्सर कुछ इस तरह के भी क्वेश्चन होते हैं कि अच्छा आप अपने वर्ड्स में आप बताइए, ठीक है। बच्चों को यहाँ पर ऑप्शंस भी दिए जाते हैं, बच्चों को साथ में कहा जाता है कि अच्छा जैसे कई तरह के ऐसे भी आते हैं, तो बच्चे अपने इंटरेस्ट के हिसाब से, रुचि के हिसाब से जब बच्चों से पूछते हैं तो बच्चा अपने हिसाब से उसके बारे में लिखता है। Development of this domain enables the learner to appreciate the learning content की इस क्षेत्र का विकास शिक्षार्थी को अधिगम सामग्री की सराहना जो करने में सक्षम बनाता है। तो इस तरह के क्वेश्चन भी तैयार किए जाए। और साइकोमोटर की बात करेंगे, लर्निंग फ्रॉम हैंड, ठीक है, तो it is related to hand, that is learning by doing skill education यहाँ पे बात की जा रही है। तो the psychomotor domain includes physical skills और स्किल डेवलपमेंट की यहाँ पर जब हम मनोक्रियात्मक की बात करते हैं तो साइको का मतलब माइंड से रिलेटेड और मोटर मतलब आपके हैंड से रिलेटेड, एक्टिविटी से रिलेटेड। तो psychomotor domain includes physical skills और स्किल डेवलपमेंट के शारीरिक कौशल और कौशल विकास से संबंधित है। तो इसमें क्या-क्या चीजें आती हैं, drawing shapes, constructing objects, solving numerical problems, ठीक है। इसके अलावा अगर आप एसएसटी पढ़ते हो तो उसमें अक्सर क्या क्वेश्चन आ जाते हैं, उसमें क्वेश्चन आ जाते हैं कि जैसे मैप जो है आपको फिल करना है, ठीक है, इस तरह के भी क्वेश्चन आ जाते हैं, तो इससे रिलेटेड है। बाकी जब हम देखते हैं जो आपके प्रैक्टिकल एग्जाम्स होते हैं, ठीक है, फील्ड में हो रहे हैं, तो वो सारा क्या है इससे रिलेटेड हो जाता है। तो इस तरह से जब क्वेश्चन पेपर बनाते हैं, जब क्वांटिटेटिव जो इवैल्यूएशन टूल है उसको तैयार करते हैं, तो इन सभी डोमेन्स को ध्यान में रखना पड़ता है। तो इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव, इन सबको हम क्या कहते हैं, instructional objective are developed from the development of each area of learning, की अधिगम के प्रत्येक क्षेत्र के विकास के लिए जो एक निर्देशात्मक उद्देश्य हैं विकसित किए जाते हैं। अलग अलग डोमेन्स जो है, जब आप क्वेश्चन पेपर तैयार करो, टूल को डेवलप करो, तो सभी डोमेन्स को ध्यान में रखकर ही आप जो टेस्ट आइटम है उसको तैयार किया जाना चाहिए, ताकि बच्चों की जो ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है उसका पता लगाया जा सके। तो इस तरह से आज की इस वीडियो में हमने जाना, हमने देखा कि क्वांटिटेटिव इवैल्यूएशन टूल्स क्या होते हैं और हमने जो लर्निंग डोमेन्स है उसकी भी हमने बात की। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Assessment of learning में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्वालिटेटिव टूल्स ऑफ इवैल्यूएशन। इससे पहले की वीडियो में हमने बात की थी क्वांटिटेटिव टूल्स ऑफ इवैल्यूएशन की। इवैल्यूएशन के क्वांटिटेटिव टूल्स कौन-कौन से हैं, जिसमें हमने बात की थी रिटन की, हमने बात की थी ओरल की, हमने बात की थी प्रैक्टिकल की। तो देखिए, जब हम क्वांटिटेटिव टूल्स ऑफ इवैल्यूएशन की बात करते हैं तो क्वांटिटेटिव टूल्स में बच्चों की जो परफॉर्मेंस है, बच्चों की जो डेवलपमेंट है, उसको नंबर्स में मापा जाता है कि बच्चे के अलग-अलग सब्जेक्ट में कितने मार्क्स आ रहे हैं, बच्चों की ओवरऑल परसेंटेज कितनी है, उस बेस पर बच्चों को above average, average, below average अलग-अलग कैटेगरी में बांटा जाता है। उस हिसाब से बच्चों की जो रिमीडियल क्लासेस हैं चलाई जाती हैं, उनको गाइडेंस काउंसलिंग दी जाती है। लेकिन ये ज़रूरी तो नहीं ना कि जिस बच्चे के मार्क्स बहुत अच्छे आ रहे हैं वो बहुत ब्रिलियंट हो और उसकी अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी हो, उसका बिहेवियर बहुत अच्छा हो। और ये भी ज़रूरी नहीं कि जिस बच्चे के मार्क्स कम आ रहे हैं उसका बिहेवियर बहुत ख़राब हो, उसकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी ना हो, वो ब्रिलियंट ना हो। तो फिर बच्चों की जब ओवरऑल जो पर्सनैलिटी है उसको नापने के लिए सिर्फ क्वांटिटेटिव टूल्स ही पूरा नहीं होता, तो इसलिए क्वालिटेटिव टूल्स की भी बात की जाती है, जिसमें बच्चों का बिहेवियर किस तरह का है, उनकी अंडरस्टैंडिंग किस तरह की है, उनकी पर्सनैलिटी किस तरह की है, इन चीज़ों को क्वालिटेटिव टूल्स के अंतर्गत मापा जाता है। तो इस वीडियो में हम क्वालिटेटिव टूल्स की ही बात करेंगे, तो वीडियो को आखिरी तक देखिए और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो वीडियो को हम शुरू करते हैं और हम जानते हैं कि इवैल्यूएशन के क्वालिटेटिव टूल्स या गुणात्मक उपकरण कौन-कौन से होते हैं। तो जब हम क्वालिटेटिव टूल्स की बात करते हैं तो इट इज़ डिस्क्रिप्टिव, ये वर्णनात्मक होता है। वर्णनात्मक क्यों होता है? क्योंकि यहाँ पर नंबर्स की बात नहीं की जाती, यहाँ पर बच्चों की ओवरऑल बिहेवियर की बात की जा रही है, उनकी ओवर पर्सनैलिटी की बात की जा रही है। तो पर्सनैलिटी को, बिहेवियर को, इसको नंबर्स में नहीं मापा जा सकता, तो इसलिए यहाँ पे डिस-, ये डिस्क्रिप्टिव है, यहाँ पर वर्णन करना होता है, तो यहाँ पर इसलिए हम इसको कह रहे हैं डिस्क्रिप्टिव है, ये वर्णनात्मक है। It describes analytical information about student, कि इसमें विद्यार्थियों की शैक्षिक प्रकृति का विश्लेषणात्मक वर्णन किया जाता है कि मान लो किसी बच्चे के नंबर ज़्यादा आ रहे हैं तो क्यों आ रहे हैं, उसके पीछे का रीज़न क्या है, किसी बच्चे के क्यों आ, नंबर कम आ रहे हैं तो नंबर क्यों आ रहे हैं, बच्चे का बिहेवियर किस तरह का है, नंबर अगर कम आ रहे हैं तो उसके पीछे का कारण, अ, क्या है, किसी के ज़्यादा आ रहे हैं तो उसके पीछे का रीज़न क्या है। This analysis is done on the basis of student behaviour, understanding and knowledge. की जब हम एनालिसिस की बात करें तो इस ये एनालिसिस किस चीज़ों पे बेस है, बच्चे के बिहेवियर पे, उनकी अंडरस्टैंडिंग पर, उनकी नॉलेज पर है। तो इसलिए इसको गिना नहीं जा सकता, it can not be measure और काउंटेड, इसे मापा या गिना नहीं जा सकता। It helps us to understand the students behaviour and its reason, कि इससे हमें विद्यार्थियों के जो व्यवहार है और उनके व्यवहार के पीछे का जो कारण है उसको समझने में, उनको जानने में सहायता मिलती है। तो it gives priority to understand the educational experiences of student, की यह विद्यार्थियों के शैक्षिक अनुभवों को समझने में प्राथमिकता देता है कि ओवरऑल बच्चे का एजुकेशनल एक्सपीरियंस क्या है। ठीक है, देखो कई बार ऐसा होता है ना कि कोई बच्चा बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहा है लेकिन उसके मार्क्स अच्छे नहीं आ रहे, और कोई बच्चा उतनी ज़्यादा मेहनत नहीं कर रहा लेकिन उसके मार्क्स अच्छे आ रहे हैं। तो ऐसे में क्या होगा, आप ये कह, ये थोड़ा ना कहेंगे कि जिस बच्चे के मार्क्स अच्छे आ गए वो बहुत ब्रिलियंट स्टूडेंट है, वो बहुत ज़्यादा होशियार स्टूडेंट है, और जिसके मार्क्स अच्छे नहीं आए वो इंटेलिजेंट नहीं है, वो होशियार नहीं है। तो इसलिए इस तरह के क्वालिटेटिव टूल्स होते हैं जिससे हमें बच्चों की ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है, उनका जो एजुकेशनल एक्सपीरियंसेस है उसको जानने में मदद मिलती है। तो आपके सिलेबस में इन फोर टूल्स की बात की गई है, कौन कौन से हैं? Observation, introspection, projection and sociometry. तो इनको एक एक करके हम जानते हैं, हम बात करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं ऑब्जर्वेशन की, अवलोकन की। तो ऑब्जर्वेशन क्या होता है? तो क्लास में पहले दिन से जब आप स्कूल में आते हैं, कॉलेज में आते हैं, तो वहाँ पर ये जरूरी नहीं कि क्लास में आप बहुत अच्छे से सभी क्वेश्चन के आंसर दे रहे हैं तो आपको हर मतलब आप सबकी नज़रों में आप बहुत ज़्यादा ब्रिलियंट हो गए, आप बहुत ज़्यादा अच्छे हो गए, आप बहुत ज़्यादा होशियार हो गए, ऐसा नहीं होता। आपकी ओवरऑल बिहेवियर किस तरह का है, क्वेश्चन आंसर, आप टीचर ने क्वेश्चन पूछा, आपने आंसर दे दिया, ठीक है, एक अलग चीज़ है, लेकिन आपका बाकी बच्चों के साथ किस तरह का रिलेशन है, आपका बिहेवियर किस तरह का है, तो ये कैसे पता चलता है टीचर को? ये पता चलता है ऑब्जर्वेशन से। तो क्लास, स्कूल में क्लास में आप पहले दिन आते हैं तो उस दिन से टीचर का आपके साथ इंटरेक्शन हो रहा है, टीचर आपकी हर एक्टिविटी में नज़र रख रहा है कि क्लास में ओवरऑल आपकी परफॉर्मेंस कैसी है, क्लास में ओवरऑल आपका बिहेवियर किस तरह का है, क्लास में आप डिसिप्लिन है या डिसिप्लिन नहीं है। तो it is concern with keeping an eye on the student and their activities in the school, कि इसका संबंध विद्यालय में विद्यार्थियों और उनकी गतिविधियों पर नजर रखने से है कि आप पढ़ने में कैसे हैं, बाकी जो अदर एक्टिविटीज है उसमें आप कैसे हैं। Some student are active in learning in class and some are not, कि कुछ विद्यार्थी जो हैं हम देखते हैं कि क्लास में पढ़ते टाइम बहुत एक्टिव रहते हैं और कुछ नहीं रहते। Some student are good in sports and some in studies, कि कुछ विद्यार्थी खेल कूद में, म्यूजिक में, डांस में, आर्ट में अच्छे होते हैं, तो कुछ बच्चे स्टडी में अच्छे होते हैं। Sometime the need of observational studies emerges from uh, the uh, scores achieved by student, की कभी-कभी विद्यार्थियों द्वारा प्राप्त अंकों से अवलोकात्मक अध्ययन की आवश्यकता सामने आती है कि मान लो कोई बच्चा है, उसके नंबर्स जो है नंबर बहुत अच्छे आए, परसेंटेज बहुत अच्छी आई, तो टीचर ये देखेगा ना कि अगर इस बच्चे के नंबर अच्छे आ रहे हैं तो क्यों आ रहे हैं, क्लास में उसकी परफॉर्मेंस कैसी है, वो ध्यान दे रहा है कि नहीं, वो पढ़ने में सीरियस है कि नहीं, और किसी बच्चे के नंबर कम आ रहे हैं तो उसके पीछे का क्या कारण है वो भी देख कर ऑब्जर्व करके ही पता चलेगा कि जिस बच्चे के नंबर अच्छे आ रहे हैं कि उसकी ओवरऑल एक्टिविटीज़ किस तरह की है, जिस बच्चे के नंबर नहीं आ रहे उसका किस तरह की एक्टिविटीज़ है। तो ये सारी चीज़ें बच्चे टीचर्स को कैसे पता चलता है बच्चों के बारे में? ऑब्जर्वेशन से। Teacher may be interested to study why some particular student get poor marks in all or some specific subject, कि शिक्षकों को यह अध्ययन करने में रुचि हो सकती है कि कुछ बच्चे जो हैं, ठीक है, कुछ के सभी सब्जेक्ट में कम मार्क्स आ रहे हैं तो कुछ के सभी सब्जेक्ट में अच्छे मार्क्स आ रहे हैं, कुछ के कुछ सब्जेक्ट में अच्छे आ रहे हैं तो कुछ सब्जेक्ट में कम आ रहे हैं, तो क्यों आ रहे हैं, इसके पीछे का रीजन क्या है। तो ये टीचर किस तरह से पता चलता है, अलग अलग तरीके हैं, जिसमें से एक तरीका है ऑब्जर्वेशन। तो ऑब्जर्वेशन से बच्चों का ओवरऑल बिहेवियर किस तरह का है, उनकी ओवरऑल परफॉर्मेंस किस तरह की है, तो ये सारी चीज़ें जो है टीचर क्लास में जो बच्चे की एक्टिविटी है उसको एक्टिविटी से उसको ऑब्जर्व कर रहा है, क्लास की बाहर की एक्टिविटी से उसको ऑब्जर्व कर रहा है, तो इससे काफ़ी कुछ चीज़ें टीचर को बच्चे के बारे में पता चल जाती है।
To study some aspect of the personality of student they have to be observe कि विद्यार्थियों के व्यक्तित्व के कुछ पहलुओं का अध्ययन करने के लिए उनका अवलोकन करना पड़ता है। Similarly, observational study may be required to find out the nature of some student and to measure their well-being. कि इस प्रकार कुछ विद्यार्थियों की प्रकृति का पता लगाने और उनकी बेहतरी के उपायों के लिए अवलोकन संबंधी अध्ययन की आवश्यकता हो सकती है। देखिए, कई बार क्या होता है कि आप क्लास में, जिस क्लास में पढ़ते हैं उस क्लास में आपकी बात सभी बच्चों से नहीं होती, लेकिन आपसे अगर पूछे, कोई पूछता है कि वो बच्चा कैसा है, तो आप उसके बारे में बहुत सारी चीज़ें बता सकते हैं, बता सकते हैं, बता देते हैं। कैसे बताते हैं जब आप उससे बात ही नहीं करते? तो आप उसको ऑब्जर्व करते हैं क्लास में और क्लास के बाहर उसकी एक्टिविटीज़ को आप देखते हैं, तो उससे आपको काफ़ी चीज़ें ऑब्जर्वेशन के थ्रू ही उसके बारे में पता चल जाती हैं। तो इस तरह से टीचर्स को भी बच्चों के बारे में काफ़ी कुछ चीज़ें ऑब्जर्व करने से ही पता चल जाती हैं। तो ऑब्जर्वेशन भी क्या है, एक टूल है, उप-, एक उपकरण है, और कौन सा टूल है, ये क्वालिटेटिव टूल्स है। तो it provides important information about each student's need, interest, ability and learning style, कि इससे प्रत्येक विद्यार्थियों की जो आवश्यकता है, रुचि है, क्षमता है और सीखने की शैलियों के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है। किससे मिलती है? ऑब्जर्वेशन से। This is one of the oldest and best way to know about the nature and personality of student, के विद्यार्थियों के स्वभाव और उनके व्यक्तित्व के बारे में जानने की सबसे पुरानी और सबसे सर्वोत्तम, अ, तक-, तरीकों में से, विधियों में से एक है। तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया ऑब्जर्वेशन मेथड क्या है। अब हम बात करते हैं इंट्रोस्पेक्शन, आत्मनिरीक्षण। तो यहाँ पर हम जानते हैं कि ये इंट्रोस्पेक्शन या आत्मनिरीक्षण क्या है। आत्म, देखिए नाम से पता चला जब आत्मनिरीक्षण, तो यहाँ पर खुद को देखना है, खुद को जानना है कि हम क्या हैं, हमारी क्या स्ट्रेंथ है, हमारी क्या वीकनेस है, हमारी क्या कमियाँ हैं, उन कमियों को हम किस तरह से दूर कर सकते हैं। तो इसके बारे में भी हम बात कर लेते हैं। तो introspection implies to look inward and examine one's thought, feeling and motives की इसका अर्थ क्या है, अपने अंदर झांकना, अपने विचारों को, भावनाओं को और उद्देश्यों की जांच करना। One can use it, uh, it as a powerful method to know oneself, कि कोई भी इसे स्वयं को जानने के लिए एक शक्तिशाली विधि के रूप में उपयोग कर सकता है। It helps in self awareness, यह आत्म जागरूकता में मदद करता है, इससे हमें खुद के बारे में जानने में मदद मिलती है। देखिए मान लो, एग्जाम हुए, हमारे मार्क्स कम आए, ठीक है, तो अब इसमें क्या कर सकते हैं हम, फिर हम टोटल हम अपने बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि हमारे मेहनत में क्या कमी रह गई थी, कहाँ पर गैप रह गया था कि हमने कोशिश की और हमारे मार्क्स कम आए। और कई बार ये भी होता है कि हमारे मार्क्स कम आए तो हमको पता है कि भाई हमने नहीं पढ़ाई की इसलिए हमने मार्क्स, हमारे मार्क्स अच्छे नहीं आए, हमने उतना ध्यान नहीं दिया इसलिए हमारे मार्क्स अच्छे नहीं आए। और अगर आप, आप भी कई बार कुछ से क्वेश्चन करते हैं ना, यार अगर मैं पढ़ लेता तो मेरे मार्क्स अच्छे आ जाते, नहीं पढ़ा इसलिए मार्क्स अच्छे नहीं आए। तो जब इंट्रोस्पेक्शन की बात करते हैं तो यहाँ पर हम खुद के बारे में देखते हैं, खुद को जानने की कोशिश करते हैं। It enables one to learn one's mind introspectively, किया व्यक्ति को आत्मविश्लेषण से अपने मन को जानने में सक्षम बनाता है। तो देखिए, जाहिर सी बात है, दूसरे को आपके बारे में उतना नहीं पता होगा जितना आपको खुद के बारे में पता होगा, ठीक है। तो खुद के बारे में पता करने के लिए क्या करोगे आप? खुद को जानोगे, खुद को खुद से बात करोगे, खुद को समझोगे, खुद की एक्टिविटी को देखोगे कि आप अपना टाइम सही जगह पढ़ाई पे लगा रहे हैं कि आप अपना टाइम कहीं दूसरी एक्टिविटीज़ में लगा रहे हैं। आप जिस आपका जो ड्रीम है, अगर आप उसको हासिल करना चाहते हैं तो क्या आप उसको प्रॉपर टाइम दे रहे हैं कि नहीं दे रहे। तो यहाँ पर आपको खुद देखना है कि आपकी एक्टिविटीज़ क्या है, आप अपने टाइम को यूज़ कर रहे हैं या अपने टाइम को वेस्ट कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें कैसे पता चलेगी? इंट्रोस्पेक्शन से पता चलेगी। तो यह किसी की स्वयं की सचेत विचारों और भावनाओं की परीक्षा है। जब विद्यार्थी स्वयं का अध्ययन करने के लिए इंट्रोस्पेक्शन करता है, आत्मनिरीक्षण करता है, तो इसे एक, एक उपकरण माना जाता है। मान लीजिए एक विद्यार्थी अपने समय की पाबंदी के स्तर का आत्मनिरीक्षण करना चाहता है, ठीक है। Suppose a student wants to introspect his level of punctuality, तो क्या करेगा? आप एक खुद के बारे में जानना चाहते हैं कि आप पंक्चुअल हैं कि नहीं है, तो क्या करोगे? तो आप अपनी जो डेली एक्टिविटीज़ है आप उस पर नज़र रखोगे। मान लीजिए लास्ट वीक जो आपका जो बीता, अगर आप उसके बारे में सोचते हो कि आप पंक्चुअल हो कि नहीं हो। सुबह उठना था, आपने देखा कि यार मैं तो लेट उठता हूँ, कॉलेज भी मैं लेट पहुँचता हूँ और जो भी मुझे काम मिलता है वो काम भी मैं टाइम से नहीं करता, सोता भी लेट हूँ, उठता भी लेट हूँ, तो मेरे तो जब मेरे मैं पंक्चुअलिटी की बात कर रहा हूँ, मैं तो बिल्कुल पंक्चुअल नहीं हूँ। तो ये कैसे पता चलेगा? जब आप अपने बारे में जानोगे, आपकी जो एक्टिविटीज़ है उस पर नज़र रखोगे, उसको एक एक करके आप जब गिनोगे, जानोगे, तो पता चलेगा कि आप पंक्चुअल हो कि नहीं हो। तो when all this was analysed the lack of punctuality was revealed, कि जब इन सब का विश्लेषण किया जाता है तो आपको पता चलता है कि समय की पाबंदी की कमी का पता चलता है। और बार बार फिर जब आपको ये पता चलता है कि मैं बहुत लेजी हूँ, मैं टाइम से अपना काम नहीं करता, तो उससे आपको क्या नुकसान है, क्या फ़ायदे हैं, आप उसकी भी जांच करते हो कि टाइम की परवाह नहीं करने से मुझे क्या नुकसान हो रहा है, ठीक है, और अगर मैं परवाह करूँगा, टाइम के हिसाब से चलूँगा तो मुझे उसके क्या फ़ायदे हो सकते हैं। तो उन्हें निर्णय उन्होंने निर्णय लिया कि भविष्य में अब सभी कार्यों को समय के अनुसार करेंगे। जैसे एक बार आप एग्ज़ाम देते हो ना, तो अगर नम, नंबर कम आते हैं तो आप फिर कहते हो कि नहीं, अब अगली बार मैं पूरी मेहनत से काम करूँगा, मेरी जो भी कमियाँ हैं उसको मैं दूर करूँगा और मैं अब पूरा अपने टाइम टेबल का ध्यान रखूँगा, उसके हिसाब से चलूँगा ताकि मुझे अच्छे नंबर मिल सके। तो इस प्रकार इंट्रोस्पेक्शन हमारे आत्मविकास पर लगातार नज़र रखता है। तो ऑब्जर्वेशन में तो टीचर नज़र रखता है बच्चों पर, लेकिन जब हम इंट्रोस्पेक्शन की बात करते हैं तो आप खुद पर खुद से नज़र रखते हैं।
तो when we introspect we come to know our strength and weakness. जब हम आत्मनिरीक्षण करते हैं तो हमें अपनी ताकत का पता चलता है, अपनी कमजोरियों का पता चलता है और गुणात्मक मूल्यांकन की आत्मनिरीक्षण पद्धति स्वयं द्वारा अपनाई जाती है। इसको कोई दूसरा नहीं अपनाता, इसको आपको खुद ही अपनाना पड़ता है। और इसकी सबसे खास बात क्या है, it is very simple to learn and deploy, कि इसे सीखना और नियोजित करना बहुत आसान है। ये बिल्कुल भी खर्चीली नहीं है। यहाँ से यहाँ पर आपको कोई टूल लेने की जरूरत नहीं है, कोई खर्चा करने की जरूरत नहीं है, किसी लैब की जरूरत नहीं है। यहाँ पर टीचर भी आप ही हो, स्टूडेंट भी आप ही हो, ऑब्जर्वर भी आप ही हो, ठीक है। तो सब कुछ आप पे ही है, आपसे शुरू है, आपसे ही खत्म है। तो ये बहुत ही सिंपल तरीका है। और दिस वर्क इज, ये बहुत सॉरी यहाँ पे this work is less expensive की यह बहुत कम खर्चीली है। It does not require any special evaluation equipment और लैब, कि इसके लिए किसी विशेष मूल्यांकन उपकरण और प्रयोगशाला की आवश्यकता नहीं होती। This method is subjective hence not too reliable, कि यह विधि व्यक्तिपरक है इसलिए इतनी विश्वसनीय नहीं है। तो देखिए इतनी विश्वसनीय क्यों नहीं है, क्योंकि ये सब्जेक्टिव है। सब्जेक्टिव का मतलब है कि आप जो अपना जो ऑब्जर्वेशन है, ठीक है, इंट्रोस्पेक्शन है, आप खुद कर रहे हो। तो यहाँ पे ऑनेस्टी बहुत ज़रूरी है। अगर ऑनेस्ट होगे तभी आप ठीक से करोगे, ऑनेस्ट नहीं होगे तो आप, आप अपनी गलतियाँ जो हैं उसको भी न, न, नज़रअंदाज आप करते रहेंगे। तो इसलिए सब्जेक्टिव है, इसको इतना हम इस पर भरोसा नहीं कर सकते। तो यहाँ पर जो फर्स्ट पॉइंट है ना, दिस वर्क इज एक्सपेंसिव, तो एक्सपेंसिव आप ये लाइन जो है यहाँ पे नोट लिख सकते हो कि this work is not so much expensive, कि ये इतनी खर्चीली नहीं है या बिल्कुल ही खर्चीली नहीं है। फिर हम प्रोजेक्शन की बात करते हैं, प्रक्षेपण की बात करते हैं, तो इसको भी हम जान लेते हैं कि ये क्या है। It is a personality testing technique, ये एक व्यक्ति व्यक्तित्व परीक्षण तकनीक है। तो किस तरह से काम करती है, तो it it is design to gain information about someone's personality, कि इसे किसी के व्यक्तित्व के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए डिजाइन किया गया है। तो अक्सर जो बच्चे साइकोलॉजी ऑनर्स करते हैं ग्रेजुएशन में, तो उनको भी इस तरीके ये तकनीक सिखाई जाती है। किस तरह से सिखाई जाती है, तो देखिए यहाँ पर क्या होता है कि आ, आपके सामने कुछ ऑब्जेक्ट लाया जाता है या कोई किसी सिचुएशन के बारे में आपको बता दिया जाता है। मान लो आपको बताएँ, आपको सामने या आपको एक वर्ड दे दिया जाता है ग्रीन। ग्रीन बोलने पे आपसे पूछा जाता है कि बताओ आपके माइंड में क्या आया, तो आप काफ़ी चीज़ बता सकती हो। कोई कह सकता है कि ग्रीन से हमारे मन में आता है पार्क आता है, किसी को कह, कोई कहता है कि हमारे मन में फॉरेस्ट आता है, कोई कहता है कि ग्रीन को देखकर हमारे मन में वेजिटेबल्स आता है। तो इस तरह से अलग-अलग व्यक्ति हैं, सेम ऑब्जेक्ट को लेकर उनके जो विचार हैं बताते हैं। तो उसी बेस पर बच, जो बच्चे हैं, जो स्टूडेंट हैं, उनकी पर्सनैलिटी को मेजर किया जाता है। तो under this technique some object और situation are presented to the student and after seeing them they are asked to react, कि इस तकनीक के अंतर्गत विद्यार्थियों के सामने कुछ वस्तुएँ वस्तुएँ या स्थितियों को प्रस्तुत किया जाता है और उनको देखने के बाद उनसे कहा जाता है कि आप अपनी प्रतिक्रिया दीजिए कि इनको देखकर आपके मन में क्या विचार आता है। तो the student present his reaction after seeing those object और सिचुएशन के विद्यार्थी उन वस्तुओं या स्थितियों को देखकर अपनी प्रतिक्रिया क्या करता है, प्रस्तुत करता है। तो एग्जाम्पल के लिए हम अगर बात करें कि मान लीजिए एक विद्यार्थी को सड़क पर गुब्बारे बेचते हुए एक लड़के को दिखाया जाता है और पूछा जाता है कि बताइए इसको देखकर आपके मन में क्या विचार आता है। तो ये मान लो बच्चा कहेगा कि इसको, एक बच्चा कहेगा इसको देखकर मेरे मन में विचार आता है कि लगता है कि इसके मदर फादर नहीं है, बहुत गरीब बच्चा है और इसलिए सड़क पे गुब्बारा बेचकर अपने जो रोजी रोटी है, अपना जो पेट है वो भर रहा है। तो दूसरा बच्चा कहेगा कि इस बच्चे को ज़बरदस्ती जो है किसी ने मारपीट के रेड लाइट पे मजबूर करके इसको गुब्बारा बिचवा रहा है। और तीसरा लड़का कहेगा कि मेरा मन करता है कि यार इन बच्चों को भी स्कूल में एडमिशन करा दो तो इनको भी एजुकेशन मिल जाएगी, तो इनकी ये इस तरह की हालत नहीं होगी, बच्चे पढ़ेंगे लिखेंगे आगे बढ़ेंगे। तो इस तरह से आप सब भी जब इस तरह से आप देखते हो कि रेड लाइट पे कोई बच्चा वहाँ पे दूसरों से पैसे मांग रहा है, भीख मांग रहा है और इस तरह की जो गुब्बारे हैं चीज़ों को बेच रहा है, तो आपके मन में भी देखकर काफ़ी सारे ख्याल आते हैं। तो इस तरह से अगर हम इस टेक्निक की बात करें तो यहाँ पर बच्चों के सामने कोई ऑब्जेक्ट रख दिया जाता है, कोई सिचुएशन दी जाती है और उसके बेस पर बच्चों से पूछा जाता है कि अच्छा बताओ उनको देखकर तुम्हारे मन में क्या-क्या भावनाएँ आ रही हैं, क्या विचार आ रहा है। तो उसके बाद then the student present his her thoughts की विद्यार्थी अपने मन के विचार को प्रस्तुत करता है और जो विचार वो प्रस्तुत करता है उसी से आ, मतलब उसके जो थॉट्स हैं नेगेटिव हैं पॉजिटिव हैं, उसी बेस पर उसकी पर्सनैलिटी को आंका जाता है। तो आ, एक और एग्जांपल आप देख सकते हैं कि कुछ बच्चों को पेपर दिया गया और पेपर को देखकर बच्चों से बोला गया कि आपके मन में जो भी आए आप उस पेपर पे ड्रॉ करो। तो कुछ बच्चों ने फ्लावर बनाए, कुछ बच्चों ने आइसक्रीम बनाए और कुछ बच्चों ने कुछ नहीं किया, तो बस उस पर कहते हैं कि लाइन से बिल्कुल घिचर पिचर उस पेज पर कर दिया। और फिर जब उन पेजों को देखा गया तो उससे क्या पता चल रहा है कि बच्चे के मन में जो थॉट्स हैं, ठीक है, उस पेपर पे बच्चों ने उसको बनाया, उसको ड्रॉ किया। तो इस तरह से जो प्रोजेक्शन है यहाँ पर बच्चों के सामने वो ऑब्जेक्ट दिए जाते हैं, कोई सिचुएशन दी जाती है, उस पर बच्चे अपने विचारों को रिएक्ट करते हैं, प्रस्तुत करते हैं, तो उनसे उनकी पर्सनैलिटी का पता चलता है। और अगर हम सोशियोमेट्री की बात करें, समाजमिति की बात करें, तो देखिए यहाँ पे सोशियो समाज, ठीक है, की बात आ रही है। तो एक तरह से बेसिकली हम बात करें तो एक, एक जो एक आप कह सकते हो कि टूल है जिसका यूज ग्रुप में किया जाता है। ग्रुप में जो बच्चों की जो सोशल रिलेशनशिप है, सोशल बिहेवियर्स हैं, उनको जानने की कोशिश की जाती है। किसके थ्रू? सोशियोमेट्री के थ्रू। तो it is the specific measurement of social relationship in group कि यहाँ पर समाजमिति की बात करते हैं तो समूहों में सामाजिक संबंधों का वैज्ञानिक माप है। The first sociometry test was developed by Moreno and his colleagues in 1934 की इसको सबसे पहले 1934 में मोरेनो और उनके जो सहयोगी हैं उनके द्वारा विकसित किया गया। तो it is a technique for determining social interaction within a group with each other, कि एक समूह में एक दूसरे के साथ जो सामाजिक अंतर संबंध है उसको निर्धारित करने की एक तकनीक है कि मान लो क्लास में बच्चे हैं, उनका आपस में किस तरह का रिलेशनशिप है, आपस में एक दूसरे को लेकर उनका क्या व्यवहार है, उनके क्या इंटरेस्ट है, उनकी क्या रुचि है, क्या समान रुचि है, क्या नहीं है। तो ये बेसिकली ग्रुप में जो है बच्चों को मतलब एक ग्रुप में मेजर किया जाता है कि बच्चों का क्या इंटरेस्ट है, क्या नहीं है, आपस में किस तरह का रिलेशनशिप है। तो किसी समूह में किसी विशेष व्यक्ति में कुछ विशेष विशेष विशेषताएं हो सकती हैं जिनके कारण उस समूह के अधिकांश अन्य व्यक्ति उसे पसंद या नापसंद करते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए मान लो एक थर्टी स्टूडेंट की क्लास है, उन क्लास में से बीस बच्चे जो हैं, ठीक है, बीस विद्यार्थी क्रिकेट के खेल में अपने विशेष कौशल के कारण उन बच्चों को क्रिकेट का खेल पसंद होगा, तो इसलिए उनका जो फेवरेट प्लेयर है वो कौन है, कोहली हो सकता है, सचिन तेंदुलकर हो सकते हैं, धोनी हो सकता है। और दस बच्चे ऐसे हैं, ठीक है, जो एक्टिंग में शौक रखते हैं, तो उनका जो फेवरेट एक्टर है अमिताभ बच्चन हो सकते हैं, पर पंकज त्रिपाठी हो सकते हैं, मनोज वाजपेयी हो सकते हैं, शाहरुख खान हो सकते हैं, कोई भी हो सकते हैं। तो इस तरह से जब हम सोशियोमेट्री की बात करें तो एक ग्रुप में बच्चों का आपस में क्या रिलेशनशिप है, उनकी क्या पसंद है, क्या नापसंद है, इन चीज़ों का पता चलता है। कैसे पता चलता है? सोशियोमेट्री के थ्रू। तो does it determine why some people are like और डिसलाइक बाय ग्रुप मेंबर्स की इस प्रकार ये निर्धारित करती है ना कि समूह के सदस्यों द्वारा कुछ लोगों को क्यों पसंद या नापसंद किया जाता है। अगर मान लो एक क्लास में आ, कुछ बच्चे हैं, अगर कोहली को पसंद करते हैं, सचिन को पसंद करते हैं, तो क्यों करते हैं? अगर उनको नहीं पसंद करते तो क्यों नहीं पसंद करते? कुछ बच्चे एक्टर्स को पसंद करते हैं, स्पोर्ट्स पर्सन को नहीं पसंद करते, तो क्यों करते हैं, क्यों नहीं करते? तो यहाँ पर इस टेक्निक के थ्रू ग्रुप में जो लोगों का बिहेवियर जो है, उनका इंटरेस्ट है, उसका पता लगाया जाता है। तो sociometry test is design to collect data from the members of a group to know their preferences regarding the members with whom they want to associate to do some activity. की समाजमिति परीक्षण एक समूह के सदस्यों से डाटा एकत्र करने के लिए डिजाइन किया गया है। जैसे क्लास का एग्जांपल दिया तो चाहे उनके इंटरेस्ट के बारे में कि स्पोर्ट्स में किसी का है तो क्यों है, स्पोर्ट्स पर्सन को पसंद करते हैं करते हैं तो क्यों करते हैं, एक्टर को पसंद करते हैं तो क्यों करते हैं, ताकि वे उन सदस्यों के बारे में उनकी जो प्राथमिकताएं हैं, ठीक है, वो जाना जा सके जिनके साथ वे कुछ गतिविधियों के लिए जुड़ना चाहते हैं। कि कोई एक्टर बनना चाहता है तो क्यों बनना चाहता है, कोई स्पोर्ट्स पर्सन बनना चाहता है तो क्यों बनना चाहता है, किसी की एक्टिंग में रुचि है तो क्यों है, किसी की स्पोर्ट्स में रुचि है तो क्यों है। तो इस तरह से आ, हमने क्वालिटेटिव इवैल्यूएशन टूल्स में हमने जाना अलग-अलग जो इसके टूल्स हैं, चाहे हम ऑब्जर्वेशन की बात करें, चाहे हम इंट्रोस्पेक्शन की बात करें, चाहे हम प्रोजेक्शन की बात करें, चाहे हम सोशियोमेट्री की बात करें। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी और आपको चीज़ें समझ में आ गई होगी। तो अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।
assessment of learning में इससे पहले की वीडियोस में हम बात कर चुके हैं, जान चुके हैं इवैल्यूएशन के बारे में, असेसमेंट के बारे में। हमने ये भी बात की कि इवैल्यूएशन के क्वांटिटेटिव टूल्स कौन-कौन से हैं और क्वालिटेटिव टूल्स कौन-कौन से हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं planning and preparation of test की कोई भी टेस्ट है उसको कैसे प्लान किया जाता है, किस तरह से उसको तैयार किया जाता है। तो इस वीडियो में हम इसी पॉइंट पर बात करने वाले हैं, इसी पॉइंट को जानने वाले हैं। तो वीडियो को आखिरी तक देखिए और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो वीडियो को हम शुरू करते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं planning and preparation of test की परीक्षण की योजना और तैयारी कैसे की जाती है। तो इस वीडियो में हम जिन पॉइंट्स पर बात करेंगे, प्लानिंग ऑफ टेस्ट की परीक्षण की योजना बनाना, फिर हम बात करेंगे preparation of our design for the test की परीक्षण के लिए डिजाइन तैयार करना, प्रिपेयरिंग ब्लूप्रिंट की ब्लूप्रिंट तैयार करना। उसके बाद हम बात करेंगे कि ब्लूप्रिंट तैयार करने के बाद किस तरह से क्वेश्चन पेपर लिखा जाता है। और उसके बाद हम बात करेंगे preparation of the scoring की एंड मार्किंग स्कीम की जब क्वेश्चन पेपर बनाया जाता है तो उसके बाद जो स्कोरिंग की है, मार्किंग स्कीम है बनाई जाती है, उस बेस पर जो पेपर चेक करते हैं वो बच्चों को नंबर देते हैं। और लास्ट में हम इसके एनालिसिस विश्लेषण पर बात करेंगे। तो एक एक करके हम इन सभी पॉइंट्स को जानेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्लानिंग ऑफ टेस्ट की परीक्षण की योजना बनाया बनाना कि किस तरह से जो टेस्ट है उसकी प्लानिंग की जाती है, परीक्षण की योजना बनाई जाती है।
कि मान लो आप सोशल साइंस बच्चों को पढ़ा रहे हो तो आप ये जानना चाहते हैं कि बच्चे ने एक टाइम पीरियड में कितना सीखा है, तो आप क्या करोगे, आप प्लानिंग करोगे टेस्ट की। तो क्या क्या चीजें हैं, सबसे पहले आइडेंटिफाई ऑब्जेक्टिव की उद्देश्यों का निर्धारण करना। उद्देश्यों का निर्धारण करना का मतलब है कि आप जब जो टेस्ट लेने जा रहे हैं तो आपके क्या ऑब्जेक्टिव हैं, ठीक है, आप उस टेस्ट के द्वारा क्या-क्या जानना चाहते हैं कि बच्चे ने हिस्ट्री में कितना सीखा, जियोग्राफी में कितना सीखा, बच्चे ने पॉलिटिकल साइंस में कितना सीखा, इकोनॉमिक्स में कितना सीखा। तो सबसे पहले आपको जो ऑब्जेक्टिव है उसको आइडेंटिफाई करना होगा। इसके अलावा बच्चे ने कितना सीखा, कितना समझा, जो भी सीखा जो भी समझा उसको अपनी लाइफ में किस तरह से उसको अप्लाई किया या करेगा, कौन कौन सी बच्चों में स्किल डेवलप हुई। तो सबसे पहले आपको ऑब्जेक्टिव को आइडेंटिफाई करना है। उसके बाद मेजरिंग द कंटेंट कवरेज. अब जब टेस्ट पेपर बनाओगे तो सब जाहिर सी बात है कि आप जो जो आपने टॉपिक पढ़ाए हैं उसी में से आप टेस्ट लोगे। तो सबसे पहले आपको ये भी आ, मतलब डिसाइड करना है कि आप कौन-कौन से आ, आ, बुक्स लोगे। जैसे सोशल साइंस की बात करें तो ज्योग्राफी है, हिस्ट्री है, इकोनॉमिक्स है, ठीक है, पॉलिटिकल साइंस है। तो अलग-अलग बुक्स है, तो किसमें से आप कितना कंटेंट ले रहे हो, कितना चैप्टर ले रहे हो। लेकिन इस चीज़ का जरूर ध्यान रखें कि आपने जितना पढ़ाया है उसी में से आप ये टेस्ट तैयार करो, ठीक है, जो नहीं पढ़ाया उसको मत लो।
उसके बाद एलोकेशन ऑफ टाइम की समय का निर्धारण। जब भी आप कोई टेस्ट बनाते हो तो आपको ये देखना होता है कि आपका टेस्ट जो है आप वन आवर का ले रहे हो, टू आवर का ले रहे हो, थ्री आवर का ले रहे हो, तो इसको भी निर्धारित करना बहुत जरूरी है। उसके बाद मैक्सिमम मार्क्स की कितने मार्क्स होने हैं, ठीक है, आप थर्टी का रखते हो, ट्वेंटी फाइव का रखते हो, फिफ्टी का रखते हो, सिक्सटी का रखते हो, सेवेंटी फाइव का रखते हो, तो ये चीज भी आपको डिसाइड करनी है पहले ही। उसके बाद focus on each topic and area in the question that belong, कि जब भी आप एक क्वेश्चन पेपर बना रहे हो तो देखिए सोशल साइंस की बात करें तो इसके जो अलग-अलग एरियाज है, जियोग्राफी है, हिस्ट्री है, इकोनॉमिक्स है, पॉलिटिकल साइंस है, आपको सारे एरिया कवर करने हैं। ये नहीं कि आपने क्वेश्चन बनाए तो सारे के सारे जो क्वेश्चन है आपने हिस्ट्री में से उठा के दे दिए, पॉलिटिकल साइंस में से कुछ भी नहीं दिया, इकोनॉमिक्स में से कुछ भी नहीं दिया। तो सभी एरिया को कवरेज करना है, जितना आपने पढ़ाया सिलेबस वो कवर करना है और अलग-अलग जो सब्जेक्ट है सबको ही कवर करना है। ओके, अब हम बात करते हैं preparation of a design for the test की। चलो आपने सोच लिया कि क्या ऑब्जेक्टिव है, कैसे करना है, अब कैसे डिजाइन करना है, तो इसको भी हम देख लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले अगर हम डिजाइन की बात करें, वेटेज टू ऑब्जेक्टिव, उद्देश्यों को महत्व देना। तो उद्देश्यों की जब हम बात करते हैं तो देखिए इसके भी अलग-अलग टाइप्स हैं, knowledge, understanding, application and skill. कि बच्चे को जो भी आपने सब्जेक्ट पढ़ाया तो उस सब्जेक्ट के बारे में बच्चों को कितनी नॉलेज हुई, ठीक है, नॉलेज, फिर बच्चे ने उसको कितना समझा और समझने के बाद एप्लीकेशन किस तरह से अप्लाई किया, और स्किल, बच्चे में कौन सी स्किल डेवलप हुई, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल डेवलप हुई, डिसीजन मेकिंग स्किल जो डेवलप हुई, बच्चा चीजों में अंतर करने लगा। तो ये सारे के सारे ऑब्जेक्टिव आपको करने हैं कि बच्चे को किसी भी सब्जेक्ट में कितना ज्ञान है, ठीक है, उस सब्जेक्ट को कितना समझ रहा है, उस टॉपिक को उसको किस तरह से यूज कर रहा है। जैसे एप्लीकेशन में आमतौर पे क्या होता है, एप्लीकेशन में हम देखते हैं, जैसे सोशल साइंस की बात करें तो यहाँ पे जो मैप्स बच्चों को दे देते हैं, ठीक है, तो इस तरह की चीजें हैं। स्किल में कोई भी आप सिचुएशन दे दो ताकि आपको एक चीजें पता चले कि बच्चा चीजों को कितना जान रहा है, कितना समझ चुका है चीजों को, ठीक है। तो इस तरह से जो ऑब्जेक्टिव है तो ऑब्जेक्टिव को भी अलग-अलग जो ऑब्जेक्टिव है उनको वेटेज देना है। अब जब आप थर्ड सेमेस्टर में जब स्कूल्स में जाएंगे, लेसन प्लान बनाएंगे, तो ये ऑब्जेक्टिव बार-बार आपके सामने आएगा कि नॉलेज, मान लो आप बच्चों को सोशल साइंस पढ़ा रहे हो, ठीक है, सोशल साइंस में आपने बच्चों को इंडस वैली सिविलाइजेशन या हड़प्पा संस्कृति जो है सिंधु घाटी की सभ्यता आपने पढ़ाया। तो देखो नॉलेज की बात करें तो हमें बेसिक नॉलेज है कि सिंधु घाटी जो सभ्यता है, सिविलाइजेशन है, उसका संबंध जो भारत से है, ठीक है, भारत से है, और आ, वहीं से जो हम भारतीय सभ्यता का जन्म हुआ, इतना तो पता है। लेकिन जब हम अंडरस्टैंडिंग की बात करेंगे कि उसके बारे में जानना कि सिंधु घाटी की सभ्यता कहाँ तक फैली थी, भारत में कौन-कौन से स्टेट है जहाँ पे आज भी इसके जो अवशेष हैं पाए जाते हैं, तो इसके लिए तो उसको आपको प-, पढ़ना जरूरी है। तो अंडरस्टैंडिंग।
ठीक है। एप्लीकेशन कि अब चलो जो भी सिंधु घाटी की सभ्यता है, मैप में जो क्वेश्चन आ गए तो मैप में दिखाना है कि भाई कहाँ कहाँ सिंधु घाटी की जो सभ्यता है, कौन कौन से एरियाज हैं, आप मैप में उसको दिखाओ, तो उस चीज को आपने अप्लाई किया, ठीक है। और स्किल की बात करें तो उसके बारे में कि वहाँ पे किस तरह से लोग रहते थे, सारी चीजें उसके बारे में आप पढ़ते पढ़ते बार बार जब हम किसी चीज को अभ्यास करते हैं, कोशिश करते हैं, तो धीरे धीरे जानते हैं, तो जो हमारी जो स्किल है उस चीज में डेवलप होने लगती है, चाहे प्रॉब्लम सॉल्विंग है, चाहे डिसीजन मेकिंग है, चाहे अंतर करना है, बाकी बाकी और जो सभ्यताएं हैं, ठीक है। तो इस तरह से जो ऑब्जेक्टिव है उनको वेटेज देना, ठीक है। और उसके बाद फिर वेटेज टू कंटेंट, कि अगर हम कंटेंट की बात करें तो चैप्टर वाइज कि किस चैप्टर में से, मान लो आपने ज्योग्राफी का एक चैप्टर लिया है, हिस्ट्री का एक चैप्टर लिया है, इकोनॉमिक्स का लिया है, पॉलिटिकल साइंस का लिया है, अलग अलग चैप्टर हैं, तो किस चैप्टर में से कितने मार्क्स करें, तो मतलब सभी चैप्टर जो आपने पढ़ा है सभी को कवर करना है। तो इस चीज को भी ध्यान देना है कि preparation of design for the test की जब करो तो आप सारे अलग अलग जो सोशल साइंस के सब्जेक्ट हैं, जो जो चैप्टर्स आपने पढ़ा है, तो ऐसा नहीं कि सिर्फ एक ही चैप्टर में से दे रहे हो, आप सभी चैप्टर में से कुछ ना कुछ जो है क्वेश्चन बच्चों को बच्चों के लिए बनाओ, ठीक है। उसके बाद weightage to form of question की क्वेश्चन, तो ऐसे टाइप क्वेश्चन जैसे आपने बोर्ड का एग्जाम दिया होगा तो ऐसे टाइप क्वेश्चन है, short short answer types question होते हैं, very short answer types question होते हैं, ऑब्जेक्टिव होते हैं। तो इस तरह के जो क्वेश्चन है, तो जब आप क्वेश्चन पेपर इस तरह का टेस्ट तैयार करो तो उसमें वैरायटी होनी चाहिए। ये नहीं कि सारे आपने ऐसे टाइप क्वेश्चन दे दिए, ये नहीं कि आपने सारे वेरी शॉर्ट आंसर टाइप दे दिए, आप इसमें वैरायटी रखो, ठीक है। उसके बाद वेटेज टू डिफिकल्टी लेवल, याद कीजिए जब आप बोर्ड के एग्जाम दे रहे होंगे तो स्टार्टिंग के जो क्वेश्चन है थोड़े इजी लगते थे, फर्स्ट से लेकर टेंथ क्वेश्चन इजी लगते थे, फिर धीरे धीरे एवरेज और लास्ट तक पहुँचते पहुँचते फिर डिफिकल्टी लेवल स्टार्ट हो जाता था। तो जब भी कोई क्वेश्चन पेपर बनाओ तो इस चीज का ध्यान रखो कि उसमें इजी पोर्शन भी रखो, एवरेज भी रखो और डिफिकल्ट जो लेवल है वो भी होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि पूरा क्वेश्चन ही डिफिकल्ट बना दो, पूरा ही एवरेज बना दो, पूरा ही इजी बना दो। तो इन चीजों को ध्यान में रखना चाहिए डिफिकल्टी लेवल को। कोई कुछ क्वेश्चन इजी भी होने चाहिए कि जो हर बच्चा कर सके, कुछ एवरेज होने चाहिए और कुछ डिफिकल्ट होने चाहिए। तो इससे क्या होगा कि क्लास में जो बच्चे हैं उनके लेवल का भी पता लगाया जा सकता है। फिर हम बात करते हैं प्रिपेयरिंग ब्लूप्रिंट। ब्लूप्रिंट, अब क्वेश्चन आता है कि ब्लूप्रिंट क्या होता है। तो देखिए एक सिंपल सा एग्जांपल को समझ लीजिए कि जब भी आप घर बनाने जाते हैं, मान लो आप अपना कोई घर बना रहे हैं, तो सीधा जाके आप मिस्त्री को नहीं बोलते कि घर बना दो। सबसे पहले आप क्या करते हो, मैप तैयार करते हो।
एक पूरा जितना भी आपका ज़मीन का एरिया है तो उसके हिसाब से आप मैप तैयार करते हो कि आ, कितने आप टू बी एच के बना रहे हो, थ्री बी एच के बना रहे हो, घर का क्या साइज है, किस रूम का क्या साइज है, किचन का क्या साइज है। इस तरह से आप क्या करते हो, पूरा आ, मकान का एक आप पूरा मैप बनाते हो। तो इसी तरह से जब कोई क्वेश्चन पेपर बनाया जाता है तो क्वेश्चन पेपर बनाने से पहले उसका पूरा एक ब्लूप्रिंट तैयार किया जाता है। अब ब्लूप्रिंट, अब देखिए कोई भी क्वेश्चन पेपर है उसको बनाने से पहले पूरा ब्लूप्रिंट, तो इससे देखो क्लियर पता चल रहा है कि सबसे पहले आ, हम बात करें चैप्टर्स, तो अलग-अलग चैप्टर्स हैं कि सोशल साइंस का है तो देखिए फर्स्ट चैप्टर से इस ब्लूप्रिंट से पता चल रहा है ना कि फर्स्ट चैप्टर से कितने क्वेश्चन आए हैं, सेकंड चैप्टर से कितने आए हैं, थर्ड से कितने आए हैं, फोर्थ से कितने आए हैं। ऐसे टाइप ई मतलब ऐसे टाइप, ऐसे मतलब short answer, very short answer, objective, ठीक है। तो ऐसे टाइप के कितने क्वेश्चन है, शॉर्ट आंसर टाइप के कितने हैं, very short answer type, objective type, knowledge objective, इससे कितने क्वेश्चन है, अंडरस्टैंडिंग से कितने, एप्लीकेशन से कितने, स्किल से कितने क्वेश्चन है, ठीक है। तो इससे सारी ये चीजें पता चल रही हैं। तो जिस तरह से घर बनाने से पहले मैप तैयार किया जाता है, उसी तरह से क्वेश्चन पेपर बनाने से पहले उसका पूरा ब्लूप्रिंट तैयार किया जाता है। तो ब्लूप्रिंट से साफ पता चलता है कि जो क्वेश्चन पेपर बना है तो उसमें कितने चैप्टर्स लिए गए हैं, कितने चैप्टर से कितने क्वेश्चन लिए गए हैं, कितने नॉलेज बेस हैं, कितने अंडरस्टैंडिंग बेस है, कितने एप्लीकेशन बेस्ड हैं, कितने स्किल बेस्ड हैं, ठीक है। तो इसलिए ब्लूप्रिंट बनाना बहुत जरूरी होता है ताकि क्वेश्चन पेपर का स्ट्रक्चर पता चल सके। तो इसमें भी आप देखिए कि जो ब्रैकेट के अंदर है वो क्या है, क्वेश्चंस हैं, और जो ब्रैकेट के बाहर है वो क्या है, नंबर है, ठीक है। तो जब आप थर्ड सेमेस्टर में जब ब्लूप्रिंट बनाएंगे तो ये जो फॉर्मेट है आपके काफी काम आएगा। उसके बाद अगर हम बात करें आगे राइटिंग ऑफ क्वेश्चन पेपर, अब आपने ब्लूप्रिंट बना लिया कि इतने इतने चैप्टर्स मुझे लेने हैं, उसमें से इतने क्वेश्चन लेने हैं, तो उसके बाद नेक्स्ट काम क्या हो जाता है, राइटिंग ऑफ क्वेश्चन पेपर। फिर आप क्वेश्चन पेपर लिखना शुरू कर दें। अब क्वेश्चन पेपर बना लिया तो क्वेश्चन पेपर बनाने के बाद उसकी स्कोरिंग की, मार्किंग स्कीम, जैसे बोर्ड के पेपर होते हैं तो बोर्ड के पेपर जब चेक होने के लिए जाते हैं तो ऐसा नहीं होता कि चेक करने वाले अपने हिसाब से नंबर दें, उसकी पूरी स्कोरिंग की होती है, उसका पूरा एक आंसर शीट पहले से बन तैयार होता है। आपने जो आंसर दिए हैं वो आंसर उससे मैच करता है तो आपको पूरे नंबर मिलते हैं कि कितने आ, आपने कितना कंटेंट लिखा है तो उसके लिए कितने मार्क्स देने हैं, ठीक है। तो इसके लिए स्कोरिंग की और मार्किंग स्कीम भी तैयार करना। और फिर क्या है, एनालिसिस करना। तो जो आपने स्कोरिंग की बना ली, मार्किंग स्कीम बना लिया, उसके बाद एग्जाम हो गया बच्चों का, एग्जाम के बाद फिर रिजल्ट आया, तो उस रिजल्ट के बेस पर एनालाइज करना, ठीक है, कि जो क्वेश्चन पेपर है कितना सही था, कितना सही नहीं था, जिस ऑब्जेक्टिव के लिए बनाया गया क्या उस ऑब्जेक्टिव को उसने फुलफिल किया, कहीं डिफिकल्ट तो नहीं था, बच्चों के लेवल के हिसाब से ज्यादा तो नहीं था। तो लास्ट में एक एनालाइज किया जाता है कि जो भी क्वेश्चन पेपर बनाया गया क्या जिस ऑब्जेक्टिव को लेकर बनाया गया तो उसने फुलफिल किया, क्या क्वेश्चन पेपर ठीक था।
तो इसलिए लास्ट में क्या किया जाता है, एनालाइज किया जाता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं टाइप ऑफ टेस्ट आइटम्स की। जब इस तरह के जब हम क्वेश्चन पेपर बनाते हैं तो टेस्ट आइटम्स इसके क्या क्या प्रकार हो सकते हैं। तो देखिए जो भी टेस्ट हम बनाते हैं तो ऐसे क्वेश्चन टेस्ट आइटम जो बात करते हैं तो ऐसे टाइप क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। ऐसे टाइप जैसे आपने सोशल साइंस का देते हो तो लास्ट के जो क्वेश्चन होते हैं फाइव मार्क्स के, सिक्स मार्क्स के, तो इस तरह के ऐसे टाइप क्वेश्चन होते हैं, शॉर्ट आंसर टाइप में होते हैं, वेरी शॉर्ट आंसर टाइप होते हैं। तो वेरी शॉर्ट आंसर टाइप में आपको कौन, कौन से क्वेश्चन मिलते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स मिलते हैं कि रिक्त स्थानों की पूर्ति करो, ट्रू एंड फॉल्स मिलते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपको मैचिंग का भी मिलता है, मिलान करो जिसको हम कहते हैं। तो इस तरह से आपको काफी सारे क्वेश्चन आपको वेरी शॉर्ट आंसर टाइप में भी अलग-अलग आपको वैरायटी मिलती है। और उसके बाद हम देखते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप में। तो इस तरह से टाइप ऑफ टेस्ट आइटम की अलग-अलग तरह के टेस्ट आइटम्स होते हैं।
इस तरह से हमने इस वीडियो में जाना, हमने बात की कि किस तरह से कोई भी टेस्ट है उसको प्लान किया जाता है, उसको तैयार किया जाता है। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। assessment of learning में अभी तक आप सभी को समझ आ चुका होगा कि असेसमेंट या आकलन क्या होता है, लेकिन इस वीडियो में एक नया क्वेश्चन हमारे सामने आ गया, एक नई प्रॉब्लम हमारे सामने आ गई कि अल्टरनेटिव असेसमेंट टेक्निक्स कौन-कौन सी हैं, कि असेसमेंट की जो वैकल्पिक जो विधियां हैं, तरीके हैं, वो कौन-कौन से हैं। तो देखिए एक बहुत कॉमन तरीका क्या है असेसमेंट का, पेन पेपर टेस्ट, जिसमें आप अपनी चाहे हम क्लास टेस्ट की बात करते हैं चाहे एनुअल एग्जाम की बात करते हैं, तो आप कैसे देते हैं, पेन पेपर, क्वेश्चन पेपर सामने आता है, पेन लेके जाते हैं और आंसर शीट पे उसको करना होता है। तो ये बहुत कॉमन एक हम कहते हैं टेक्निक है। लेकिन इसके माध्यम से बच्चे की जो क्षमता है, उनकी जो थिंकिंग है, जो उनकी जो एबिलिटी है, हर चीज़ का पेन पेपर टेस्ट से पता नहीं लगाया जा सकता। तो इसके लिए अगर बच्चे के बारे में अच्छे से जानना है, समझना है, उसके विचारों को जानना है, उसकी जो प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी है उसके बारे में जानना है, उसकी सोच के बारे में जानना है, तो असेसमेंट के कुछ और तरीके भी हैं जिसको हम कहते हैं अल्टरनेटिव असेसमेंट टेक्निक। तो इसमें क्या-क्या चीज़ें आती हैं, इसमें पोर्टफोलियो आता है, रूब्रिक्स आते हैं, फोकस ग्रुप डिस्कशन आता है, पीयर एंड सेल्फ असेसमेंट आता है, जहां पर नंबर्स की बात नहीं की जाती, जहां पर बच्चों की थिंकिंग की बात की जाती है, उनकी एबिलिटीज़ की बात की जाती है, उनके प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल की बात की जाती है। तो इस वीडियो में हम पोर्टफोलियो को जानेंगे, रूब्रिक्स को जानेंगे, फोकस ग्रुप डिस्कशन पे बात करेंगे, पीयर एंड सेल्फ असेसमेंट क्या होता है इस पर हम बात करेंगे। तो वीडियो को आखिरी तक देखिए, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो वीडियो को हम शुरू करते हैं।
और आमतौर पर जैसे मैंने आपको बताया कि हम देखते हैं स्कूल्स में, कॉलेजेस में क्या होता है, पेन पेपर टेस्ट होता है, बच्चों के सामने क्वेश्चन पेपर आता है, बच्चे उसको करते हैं, आंसर सॉल्व करते हैं, पेपर चेक होता है और उसके हिसाब से बच्चों को नंबर दिए जाते हैं। लेकिन इस पेन पेपर टेस्ट से बच्चे की जो उनकी जो नॉलेज है, उनकी जो अंडरस्टैंडिंग है, उसका सही तरीके से पता नहीं लगाया जा सकता। तो एक कागज और पेंसिल परीक्षण है, बच्चों की जो उच्च स्तरीय जो सोच होती है, उनकी जो प्रॉब्लम सॉल्विंग जो स्किल होती है, जो उनकी क्षमताएँ होती हैं, उसको सही तरीके से माप नहीं पाते, क्योंकि अच्छे नंबर तो बच्चों के एक दूसरे को पेपर देखकर ही बच्चे कर लेते हैं, या किसी की राइटिंग स्किल अच्छी है तो उस बेस पर भी बच्चों के अच्छे नंबर आ जाते हैं। तो पेन पेपर टेस्ट से जो बच्चों की सोच समझ उसको सही तरीके से, अच्छे तरीके से उसका आकलन नहीं किया जा सकता। तो ऐसे में ज़रूरत होती है कि जो असेसमेंट के जो अल्टरनेटिव जो मेथड हैं उनकी आवश्यकता होती है। तो ये अल्टरनेटिव मेथड्स कौन-कौन से हैं? Portfolio, rubrics, focus group discussion and peer and self assessment. तो ये, ये फोर जो अलग-अलग टेक्निक्स हैं, एक एक करके हम इनकी बात करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करते हैं पोर्टफोलियो की, कि पोर्टफोलियो क्या होता है, तो इसको भी हम समझ लेते हैं। एक विद्यार्थी कक्षा के अंदर और कक्षा के बाहर हम देखते हैं कि हर दिन कुछ ना कुछ सीखता है, अलग-अलग एक्टिविटीज करता है। तो अक्सर हम देखते हैं कि कुछ बच्चे हैं वो पेंटिंग करते हैं, ड्राइंग करते हैं, कुछ बच्चे कहानियाँ लिखते हैं, कविताएँ लिखते हैं, पोएम लिखते हैं, सुनाते हैं, कुछ बच्चे हैं नाटक जो है, एक्टिंग, इस तरह की एक्टिविटीज़ करते हैं। कुछ बच्चे हम देखते हैं जैसे गांव साइड में, विलेज साइड में अक्सर देखो तो बच्चे अपने खिलौने भी खुद से बना लेते हैं। कुछ बच्चे बुक्स पढ़ने या बुक्स को कलेक्ट करने का शौक होता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि अलग-अलग बच्चे हैं, सबकी अलग-अलग हॉबीज होती है, सबके अलग-अलग इंटरेस्ट होते हैं। तो वे इन गतिविधियों के माध्यम से अपनी क्षमताओं और रुचियों को उजागर करते हैं। तो अक्सर हम देखते हैं क्लास में आप देखेंगे बहुत सारे बच्चे हैं, हर कोई पढ़ने में तो अच्छा हो ही नहीं सकता, लेकिन कुछ बच्चे खेल में अच्छे होते हैं, कुछ बच्चे ड्राइंग में अच्छे होते हैं, कुछ बच्चे सिंगिंग में अच्छे होते हैं। तो कैसे पता चलता है कि कोई ड्राइंग में अच्छा है, कोई सिंगिंग में अच्छा है, कोई डांसिंग में अच्छा है, कोई स्पोर्ट्स में अच्छा है? तो जाहिर सी बात है कुछ एविडेंस होंगे उसके लिए। जैसे अगर मान लो कोई सिंगिंग में अच्छा है तो उसकी ऑडियो क्लिप हो सकती है, उसके सर्टिफिकेट्स हो सकते हैं, सिंगिंग में मेडल्स हो सकते हैं। इसी तरह कोई स्पोर्ट्स में अच्छा है तो उसके भी मेडल हो सकते हैं, सर्टिफिकेट हो सकते हैं उसके पास। और इसके अलावा कोई डांसिंग में अच्छा है तो उसके भी मेडल, सर्टिफिकेट या उसकी जो डांसिंग वीडियो है, सारी चीज़ें हो सकती हैं, सारे एविडेंस हो सकते हैं। और जिसकी ड्राइंग अच्छी है तो उसके पास उसके घर पे बनाई हुई उसकी जो अलग-अलग उसने जो ड्राइंग बनाई होगी तो वो भी एविडेंस होते हैं। तो इसी के आधार पर इसी के आधार पर इन जो ये डॉक्यूमेंट होते हैं इसको कलेक्ट किया जाता है। तो ये जो डॉक्यूमेंट का जो एक कलेक्शन होता है इसे ही हम क्या कहते हैं, पोर्टफोलियो कहते हैं। और इसी के बेस पर हमें बच्चे के पर्टिकुलर फील्ड में जो उनका इंटरेस्ट होता है, जो रुचि होती है, उसके बारे में पता चलता है। तो पोर्टफोलियो क्या है? Portfolio is a systematic collection of these work of student की पोर्टफोलियो विद्यार्थी के इन कार्यों का एक व्यवस्थित संग्रह है। तो आप में से भी काफ़ी सारे बच्चे स्पोर्ट्स में अच्छे होंगे, ड्राइंग में अच्छे होंगे, डांस में अच्छे होंगे। तो अगर किसी को पता लगाना है कि भाई आप ड्राइंग में अच्छे हैं, डांस में अच्छे हैं, तो कैसे पता लगाएगा? आपके पास वो रिकॉर्ड्स होंगे, चाहे ऑडियो फॉर्म में हो, चाहे वीडियो फॉर्म में हो, चाहे डॉक्यूमेंट फॉर्म में हो, फॉर्म वो, वो एविडेंस होंगे, उसी के बेस पर चाहे टीचर को पता चले, चाहे आपकी फ्रेंड है उनको पता चले कि आप इस पर्टिकुलर फील्ड में बहुत अच्छे हैं। तो पोर्टफोलियो यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा कि it is a collection of students best work in a specific subject area की किसी विशिष्ट विषय क्षेत्र में विद्यार्थियों के सर्वोत्तम कार्यों का संग्रह है। इसी बेस पर हमें पता लगा सकते हैं कि जो बच्चा है इस पर्टिकुलर फील्ड में बहुत अच्छा है और इस फील्ड में बच्चों को आगे जाना चाहिए। तो portfolio is given importance as an assessment tool की पोर्टफोलियो को एक आकलन उपकरण के रूप में महत्व दिया जाता है, क्योंकि इससे बच्चे के बारे में सही तरीके से पता चलता है कि उसकी क्या क्षमताएं हैं, उसकी क्या रुचियां हैं। तो this requires collecting evidence of students work कि इसके लिए विद्यार्थियों के जो कार्य हैं, ठीक है, उनसे संबंधित जो साक्ष्य हैं उसको इकट्ठा करने की आवश्यकता होती है। इकट्ठा करने के बाद ही जो एविडेंस है उसी बेस पर तो ये पता चलता है ना कि जो बच्चा है किस पर्टिकुलर फील्ड में अच्छा है, उसकी जो स्ट्रेंथ है किस फील्ड में है। तो इससे शिक्षकों को किसी विशिष्ट विषय क्षेत्र में विद्यार्थियों की प्रतिभा का पता चलता है और उस बेस पर टीचर क्या करता है, बच्चों को गाइड कर सकता है। उस बेस पर ही जो टीचर है बच्चों के पेरेंट्स से बात कर सकता है, ताकि बच्चे की जो इंटरेस्ट है, जो रुचि है, जो एरिया है, उस एरिया में बच्चों को आगे बढ़ाया जा सके। तो only through this teacher can find out the interest and ability of the student कि इसके द्वारा ही शिक्षक विद्यार्थियों की रुचि और उनकी क्षमता का पता लगा सकते हैं और इसी बेस पर जो टीचर हैं बच्चों के माता-पिता के साथ संवाद कर सकते हैं कि आप आगे चलकर बच्चों को इस पर्टिकुलर फील्ड में ही भेजिए ताकि बच्चा और बेहतर तरीके से कर सके। तो through this learners learn to assess their progress कि इसके द्वारा बच्चों को भी अपनी प्रगति का आकलन करना सीखते हैं, बच्चों को भी अपने बारे में पता चलता है कि हाँ, इस फील्ड में हमारी जो क्षमताएं हैं, स्ट्रेंथ है, बहुत अच्छा है और हमें इस फील्ड में जाना चाहिए। तो देखिए कुछ एग्जाम्पल हैं, आ, किसी बच्चे की हैंड राइटिंग बहुत अच्छी है तो कैसे अच्छी है, उसकी जो कॉपी है, नोटबुक्स है, उसे हम पता लगा सकते हैं। इसके अलावा स्टोरी, ऐसे पोएम रिटर्न जो बच्चे लिखते हैं, आर्ट एंड क्राफ्ट, फोटोग्राफी, इससे पता चलता है कि बच्चों की जो फोटोग्राफी है कि हाँ इसकी जो इसका जो इंटरेस्ट है फोटोग्राफी में है, वो कैसे पता चलेगा, उसने जो अलग-अलग फोटोज़ जो होंगी क्लिक की होंगी। इसके अलावा ऑडियो ऑफ सिंगिंग की कोई गाने में अच्छा है तो उसकी जो पास एविडेंस क्या होगा, उसकी सिंगिंग की जो ऑडियो हो या वीडियो है। इस, इसके अलावा videos of dance, drama and acting, sports, तो अलग-अलग इस तरह के एरिया हो सकते हैं।
तो इनसे रिलेटेड जो बच्चों के पास डॉक्यूमेंट है उस बेस पर, उस मतलब उस जो डॉक्यूमेंट है उसके जो कलेक्शन को ही हम क्या कहते हैं, पोर्टफोलियो, जिससे के द्वारा टीचर्स को बच्चे के बारे में पता चलता है सही प्रकार से। तो पोर्टफोलियो आपको समझ में आ गया होगा। अब हम रूब्रिक्स की बात करें कि रूब्रिक्स क्या है, तो देखिए इस इमेज में आपको दिख रहा होगा, दो इमेज हैं जहाँ पे excellent, good, satisfactory, need improvement या एक्सेप्शनल, एवरेज, पुअर। तो एक तरह का क्या है, रूब्रिक रेटिंग स्केल है। तो देखिए जब हम पोर्टफोलियो की बात करते हैं ना, तो पोर्टफोलियो से हमें क्या पता चल रहा है, पोर्टफोलियो से हमें पता चल रहा है कि जो बच्चा है किस पर्टिकुलर फील्ड में जो अच्छा बच्चा है बेहतर है, ठीक है। लेकिन रूब्रिक्स से हम क्या पता लगा सकते हैं कि एक रूब्रिक्स क्या है, एक रेटिंग स्केल है। तो इस रूब्रिक्स से हमें पता चलता है कि अगर बच्चा किसी पर्टिकुलर फील्ड है तो उस पर्टिकुलर फील्ड में बच्चे की स्ट्रेंथ क्या है, बच्चा बहुत अच्छा है, बच्चा एवरेज है या बच्चा बिलो एवरेज है। तो इस रेटिंग स्केल से हमें बच्चे के बारे में पता चलता है कि पर्टिकुलर फील्ड में बच्चे की क्या स्ट्रेंथ है, कितना बच्चा बेहतर तरीके से कर सकता है या कर रहा है। तो और rubric is a rating system की रूब्रिक एक रेटिंग प्रणाली है जो आप वीडियो में, जो आप इमेज में देख चुके हैं। The portfolio is assessed with the help of rubrics की पोर्टफोलियो का आकलन रूब्रिक्स की मदद से किया जाता है। इसके द्वारा शिक्षक ये निर्धारित कर सकते हैं कि कोई विद्यार्थी किसी कार्य को करने में किस स्तर तक दक्षता में सक्षम है। This includes different levels of performance की इससे अलग अलग स्तर के प्रदर्शन शामिल है। जैसा आपने इमेज में देखा कि पहले में क्या है, एक्सीलेंट है, ठीक है, दूसरे में क्या है, गुड है, ठीक है, तीसरे में क्या है, सेटिस्फैक्ट्री है। तो इस तरह से उसमें अलग अलग लेवल है कि पर्टिकुलर फील्ड में बच्चे का लेवल क्या है, बिल्कुल बच्चा एक्सेप्शनल है या बच्चा गुड है, मतलब ठीक है, एक नॉर एवरेज है या बिलो एवरेज है। तो उसमें भी हम रूब्रिक्स में देख रहे हैं कि प्रदर्शन के अलग अलग स्तर वहाँ पर हमें मिलते हैं। तो ये भी क्या है, असेसमेंट की एक अल्टरनेटिव जो टेक्निक्स है जिससे हमें बच्चे के बारे में, उसकी स्ट्रेंथ के बारे में और किस क्षेत्र में उसकी क्या काबिलियत है, क्या क्षमता है, उसके बारे में हमें पता चलता है। तो अब हम बात करते हैं फोकस ग्रुप डिस्कशन। तो देखिए ग्रुप डिस्कशन तो आपने सुना होगा, समूह चर्चा कि किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक पे क्लास में जो बच्चे हैं आपस में एक दूसरे के साथ डिस्कशन करते हैं तो उसको हम ग्रुप डिस्कशन कहते हैं। लेकिन जब हम फोकस ग्रुप डिस्कशन की बात करते हैं ना, तो फोकस ग्रुप डिस्कशन क्या होता है, तो इसको भी हम जान लेते हैं। तो सबसे पहले अगर हम फोकस ग्रुप डिस्कशन की बात करें तो it is a form of qualitative research की गुणात्मक शोध का एक रूप है। तो इसमें पूरी क्लास नहीं होती, ठीक है, इसमें डिस्कशन में क्लास में आ, कुछ बच्चे हो सकते हैं, ठीक है, और उन बच्चों को किस बेस पर उनका चयन किया जा जाता है? तो हो सकता है कि जो बच्चे हैं उनका से किसी टॉपिक पर उनका सेम इंटरेस्ट है, ठीक है। तो इस समूह में रुचि के समान विषय पर चर्चा करने के लिए विद्यार्थी शामिल होते हैं। तो एक पूरा फोकस ग्रुप होता है और उस ग्रुप को अगर हम देखते हैं तो उनका पर्टिकुलर इंटरेस्ट किसी एक टॉपिक पे हो सकता है, तो उस टॉपिक पर इस तरह का ग्रुप डिस्कशन हो सकता है, उन बच्चों का सेम बैकग्राउंड हो सकता है। तो इसलिए तो यहाँ पर एक फोकस ग्रुप होता है, बच्चों का एक ग्रुप होता है, एट ट्वेल्व स्टूडेंट का ग्रुप होता है जिनके सेम इंटरेस्ट हो सकते हैं, ठीक है, होते हैं। और उनके साथ जो टीचर है किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट पर ग्रुप डिस्कशन करते हैं। तो this this is usually group interview की एक तरह का क्या है, एक ग्रुप इंटरव्यू है। तो ग्रुप इंटरव्यू ग्रुप इंटरव्यू का मतलब क्या है कि जहाँ पर ग्रुप में टीचर क्या कर रहा है, बच्चों से कोई क्वेश्चन पूछ रहा है और उस क्वेश्चन पर बच्चे आपस में डिस्कशन कर रहे हैं। तो it is facilitated facilitated by the teacher कि इसके इसे क्या किया जाता है, शिक्षक के द्वारा सुविधा प्रदान की जाती है। मतलब यहाँ पे टीचर है जो इस पूरे ओवरऑल जो इंटरव्यू है उसको देख रहा है, बच्चों से क्वेश्चन पूछ रहा है, बच्चे भी एक दूसरे से क्वेश्चन पूछ रहे हैं और उसी क्वेश्चन पर डिस्कस डिस्कशन हो रहा है। लेकिन यहाँ पर एक कॉमन चीज़ क्या है, देखिए कॉमन चीज़ ये है कि यहाँ पर जैसे हम क्लास में ग्रुप डिस्कशन देखते हैं तो उसमें पूरी क्लास शामिल होती है, लेकिन यहाँ पे पूरी क्लास नहीं है। यहाँ पर आ, कोई भी पर्टिकुलर टॉपिक हो सकता है, ठीक है, उसमें जो सेम इंटरेस्ट वाले बच्चे हैं, ठीक है, वो ही इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। एक एग्जांपल के लिए ले लेते हैं कि मान लो क्लास में आ, या ले लेते हैं कि टेंथ क्लास में आ, की बात करते हैं, उसमें आ, अगर मान लो सोशल साइंस किसी भी एक टॉपिक पर जियोग्राफी का टॉपिक है, उस पर अगर ग्रुप डिस्कशन रखा जाए तो ये जरूरी तो थोड़ा ना है कि क्लास में सभी बच्चों का जो इंटरेस्ट है वो जियोग्राफी में होगा। तो सिर्फ जिन बच्चों का इंटरेस्ट जियोग्राफी में होगा या हिस्ट्री में होगा वही बच्चे इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। तो एक फोकस ग्रुप होता है, ठीक है, कुछ क्वेश्चन होते हैं, टीचर बच्चों से पूछता है, बच्चे आपस में बिल्कुल फ्रीली एक दूसरे जो हैं एक दूसरे से क्वेश्चन करते हैं, बच्चे अपने विचार हैं उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे साझा करते हैं। तो in this question are ask about the student attitude, belief, opinion और आइडियाज की इसमें विद्यार्थियों के जो दृष्टिकोण है, विश्वास है, राय है और विचारों के बारे में प्रश्न पूछे जाते हैं और इन प्रश्नों के माध्यम से ही, एक डिस्कशन के माध्यम से ही टीचर को बच्चों के जो एटीट्यूड है, बिलीफ है, ओपिनियन है और जो आइडियाज है उसके बारे में पता चलता है। तो this group discusses given topic और इशू इन डेप्थ की यह समूह किसी दिए गए विषय पर या मुद्दे पर गहराई से चर्चा करता है। Participant in this discussion are free to talk with other members of the group की इसमें जो भी पार्टिसिपेंट है, जो भी स्टूडेंट है, एक दूसरे से बात करने के लिए बिल्कुल फ्री होते हैं। इस विधि द्वारा विद्यार्थियों के दृष्टिकोण, ज्ञान, समझ और अनुभवों का पता चलता है। तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा कि फोकस ग्रुप डिस्कशन क्या है और जो ग्रुप डिस्कशन क्या है उससे थोड़ा किस तरह से अलग है।
अब हम बात करते हैं पीयर एंड सेल्फ असेसमेंट की बात करते हैं, सहकर्मी और स्व आकलन। तो ये क्या होता है? तो अक्सर हम देखते हैं स्कूल्स में, कॉलेजेस में कि बच्चे ग्रुप में काम करते हैं। अब जब ग्रुप में काम करते हैं तो अक्सर एक दूसरे को अपना फीडबैक भी देते हैं, एक दूसरे को क्रिटिसाइज भी करते हैं, एक दूसरे को अप्रिसिएट भी करते हैं। तो इससे क्या होता है, बच्चे एक दूसरे के लिए क्या करते हैं, अपनी प्रतिक्रिया प्रदान करते हैं। तो इससे बच्चों को क्या पता चलता है कि उनको पता चलता है कि हाँ, कोई भी पर्टिकुलर काम है हम किस तरह से कर रहे हैं, ठीक से कर पा रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, या हमारा जो फ्रेंड है वो काम को ठीक से कर रहा है कि नहीं कर पा रहा। तो अक्सर हम एक दूसरे को इवेल्युएट करते हैं, एक दूसरे को असेस करते हैं, एक दूसरे को फीडबैक देते रहते हैं। तो it also equips them with the skill to self assess and improve their own work, यह उन्हें आत्म आकलन करने और स्वयं के काम में सुधार करने के कौशल से भी लैस करता है। और किस तरह से, क्योंकि हम एक दूसरे को इसमें क्या कर रहे हैं, फीडबैक दे रहे हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, it gives student an opportunity to critically evaluate group members, की यहाँ पर विद्यार्थियों को समूह के सदस्यों का आलोचनात्मक आकलन करने का अवसर देता है। जब हम कहते हैं क्रिटिकली इवैल्यूएट, मतलब इसमें पॉजिटिव नेगेटिव दोनों ही चीज़ें आ जाती हैं। और इसके अलावा यहाँ पर बच्चा खुद को भी असेस करता है कि वो भी किसी काम को ठीक तरीके से कर पा रहा है कि नहीं, अगर नहीं कर पा रहा तो उसको कहाँ सुधार करने की ज़रूरत है। तो इससे क्या फ़ायदा हो रहा है, इट प्रमोट सेल्फ रिफ्लेक्शन, यह आत्मचिंतन को बढ़ावा देता है। बच्चा अपने बारे में भी सोचता है कि वो जो काम कर रहा है किस तरह से कर रहा है, सही कर पा रहा है कि नहीं। इसके अलावा जो उनके पीयर हैं उसको भी देखता है, उसको भी इवेल्युएट करता है, उनको भी फीडबैक देता है। तो इससे क्या होता है, इट प्रमोट सेल्फ रिफ्लेक्शन की आत्मचिंतन को बढ़ावा देता है। तो इस तरह से हमने देखा कि अल्टरनेटिव असेसमेंट जो उसके अलग-अलग जो टेक्निक्स हैं कौन-कौन से हैं। तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद। जब हम मूक्स की बात करते हैं तो आप में से लगभग सभी बच्चे मूक्स के बारे में जानते होंगे, क्योंकि मूक्स आपके बीएड कोर्स का एक हिस्सा है, एक पार्ट है। चाहे हम फर्स्ट सेम की बात करें, सेकंड सेम की बात करें, जैसे आप बाकी सारे कोर्सेज पढ़ रहे हैं, सीख रहे हैं, वैसे मूक्स कोर्सेज में भी आप सभी ने रजिस्ट्रेशन करवा ही लिया होगा। और आप सभी के जो ये मूक्स कोर्स हैं स्टार्ट भी हो गए होंगे। और आप सबको पता है कि इसमें आपको वीकली बेस्ड असाइनमेंट मिलते हैं, क्विजेस मिलते हैं, जिसको आपको कंप्लीट करके आपको ऑनलाइन अपलोड करने होते होंगे। तो आप में से लगभग सभी बच्चे मूक्स के बारे में जानते होंगे। तो मूक्स की फुल फॉर्म क्या है? मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज। तो आज के इस वीडियो में assessment of learning में हम जानने वाले हैं असेसमेंट इन मूक्स की मूक्स में किस तरह से असेसमेंट होता है। तो ये भी आप सभी को पता होगा, चाहे हम क्विजेस की बात करें, चाहे हम असाइन असाइनमेंट की बात करें, और जब आपका एक कोर्स कंप्लीट होता है, चाहे टू मंथ का है चाहे फोर मंथ का है, तो लास्ट में आपके ऑनलाइन एग्जामिनेशन भी होते हैं। तो इसके बारे में आप सबको काफ़ी सारा आइडिया होगा, और जिनको नहीं आइडिया है वो भी इस वीडियो को देखने के बाद इसके बारे में
जान जाएंगे। तो इस वीडियो में हम मूक्स की बात करेंगे और हम जानेंगे कि मूक्स में असेसमेंट किस तरह से होता है। तो वीडियो को आखिरी तक देखिए और वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो वीडियो को हम शुरू करते हैं और देखिए, सबसे पहले जब हम बात करें असेसमेंट इन मूक्स, तो असेसमेंट की भी हम बात कर लेते हैं। इससे पहले की वीडियो में आप सभी असेसमेंट के बारे में तो जान ही चुके होंगे कि असेसमेंट क्या होता है। Assessment is to identify the level of performance of student, की विद्यार्थियों के प्रदर्शन स्तर की पहचान करना ही क्या है, आकलन है। It test how learning is going, की यह जांचता है कि अधिगम कैसे चल रहा है, बच्चे कैसे सीख रहे हैं, उनको कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही सीखने में। It improves learning by identifying the weakness of student, की यह विद्यार्थियों की कमजोरी की पहचान करके अधिगम में सुधार करता है, ताकि आ, किसी तरह का कोई बैरियर ना आए बच्चों के लर्निंग में और बच्चा सही तरीके से सीखे और बच्चों की जो भी प्रॉब्लम है उसको सॉल्व किया जा सके, ताकि बच्चा आ, जो लर्निंग पाथ है उस पर आगे बढ़ सके। तो ये तो हो गया असेसमेंट की बात। अब हम अगर मूक्स की बात करें तो देखिए, जब हम मूक्स की बात करते हैं ना, तो सबसे पहले इसकी फुल फॉर्म भी आपको पता चल गई होगी कि मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज। तो इसका फुल नेम क्या है, M for massive, O for open and second O का मतलब है ऑनलाइन और सी मतलब कोर्सेज। तो मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज। तो यहाँ पर देखिए, जब हम मैसिव की बात करें ना, तो मैसिव का मतलब है ऑन लार्ज स्केल, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसकी पहुंच। ओपन की अगर हम बात करें तो open means open for all, की इसमें ऐसा नहीं है कि इस एज के जो लोग हैं वही इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, वही कोर्स कर सकते हैं, इसमें कोई भी इन कोर्सेज को कर सकता है। तो मैसिव ओपन मतलब बड़ी स्केल पर ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और देखिए, एक कोर्सेज पूरी तरीके से ऑनलाइन मोड चलते हैं, ऑफलाइन नहीं है। तो ये कौन से कोर्स हैं, ऑनलाइन। तो आप इन अगर कोर्सेज के साथ जुड़ना चाहते हैं तो उसके लिए इंटरनेट कनेक्शन आपकी आपके पास इंटरनेट होना चाहिए, मोबाइल में, कंप्यूटर में। तो इंटरनेट के माध्यम से आप इन कोर्सेज के साथ जुड़ सकते हो, आप इन कोर्सेज को कर सकते हो। तो यहाँ पर मूक्स के बारे में तो आपको समझ में आ गया होगा कि मैसिव क्या है, ओपन क्या है और ऑनलाइन कोर्सेज क्या है। मैसिव मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ये सभी लोगों के लिए ओपन है और इन कोर्सेज का जो मोड है ऑनलाइन है, तो इसलिए इसका फुल, फुल नेम क्या हुआ, MOOCs, massive open online courses. This are online courses. तो ये आपको पता चल गया होगा कि ये जो कोर्सेज हैं पूरी तरीके से ऑनलाइन कोर्सेज हैं। आ, आप इन कोर्सेज को करना चाहते हैं तो देखिए, जैसे हम बात करते हैं, भारत में बात करते हैं, आप सभी आ, इन कोर्सेज को कर रहे होंगे तो स्वयं पोर्टल के थ्रू कर रहे होंगे। तो आपने इसमें अपने मोबाइल से रजिस्ट्रेशन करवाया होगा, आपने कंप्यूटर के थ्रू रजिस्ट्रेशन करवाया होगा और आप जो अपने असाइनमेंट देते हैं, आप जो क्विजेस को सॉल्व करते हैं वो भी आप अपने मोबाइल से या कंप्यूटर से करते हैं। तो इसके लिए आपके पास इंटरनेट कनेक्टिविटी होना ज़रूरी है, बिना उसके आप इन कोर्सेज को नहीं कर सकते।
It is design for large scale participation की इसे बड़े पैमाने पर भागीदारी के लिए बनाया गया। तो स्कूल में पढ़ाने वाले टीचर, चाहे बच्चों की बात करें, चाहे प्रोफेशनल की बात करें, कोई भी इन कोर्सेज से जुड़ सकता है, बस उसके पास इंटरनेट कनेक्टिविटी होनी चाहिए। तो these are design for open access via the internet की यह इंटरनेट के माध्यम से खुली पहुँच के लिए डिजाइन किए गए हैं, इसलिए इसको हम कहते हैं MOOCs, massive open online courses. तो a person does this courses through the internet की इन कोर्सेज को कोई भी व्यक्ति, कोई भी बच्चा, कोई भी टीचर इंटरनेट के माध्यम से कर सकता है। It includes video lecture, interactive quizzes and other features to facilitate learning की इसमें हम बात करते हैं कि इसमें वीडियो लेक्चर्स होते हैं। जब आप इन कोर्सेज को आपने रजिस्ट्रेशन किया तो आप, आप इन कोर्सेज को जब एक्सेस करते हैं तो आ, जो भी आप कोर्स कर रहे हैं, ठीक है, जिस सब्जेक्ट से रिलेटेड कर रहे हैं, तो वहाँ पर आपको जो भी कंटेंट होता है सारे वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं और ऑनलाइन कंटेंट भी हो सकते हैं। इसके अलावा इंटरनेट इंटरेक्टिव क्विजेस भी होते हैं जिनको आपको सॉल्व करना होता है। तो इस तरह से काफ़ी सारे फीचर्स होते हैं। तो आपको एक तरह से पूरा कंप्लीट पैकेज मिलता है, आपको क्वेश्चंस मिलते हैं और आप उनके आंसर्स आप वीडियोस को देखकर, जो अगर इसमें आपको पीडीएफ मिलते हैं उन पीडीएफ को पढ़ना होता है और फिर आप उन क्वेश्चन के आंसर आपको करने होते हैं, उन क्विजेस को सॉल्व करने होते हैं, जिसमें आपको या तो डेली बेस पे करना होता है या आपको वीकली बेस पे करना होता है। तो अब क्वेश्चन आता है कि जो कोर्सेज हैं इसको ऑफर कौन करता है? तो अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ हैं, चाहे हम इग्नू की बात करें, चाहे हम जेएनयू की बात करें, तो अलग-अलग जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो इन कोर्सेज को डिज़ाइन करती हैं, एजुकेशनल जो इंस्टीट्यूशंस हैं, ठीक है, और अदर जो ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है वो इन कोर्सेज को डिज़ाइन करते हैं और इन कोर्सेज को चलाते हैं। और इन कोर्सेज को करवाता कौन है? जो अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ के इंस्टीट्यूट के जो टीचर्स होते हैं, जो प्रोफेशनल्स होते हैं, वो इन कोर्सेज को चलाते हैं। उनके ही वीडियो लेक्चर्स होते हैं और आप उन लेक्चर्स को देखते हैं, वो क्विजेस तैयार करते हैं, आपको उन क्विजेस को सॉल्व करना होता है, असाइनमेंट को अपलोड करना होता है, उसी बेस पर लास्ट में आपको मार्क्स या ग्रेड मिलते हैं। तो anyone with an internet connection can access this courses की इंटरनेट कनेक्शन वाला कोई भी व्यक्ति इन कोर्सेज तक पहुँच सकता है, इसलिए तो हम इसको कह रहे हैं ओपन कोर्सेज। अब क्वेश्चन आता है कि असेसमेंट इन मूक्स, कि मूक्स में अब आकलन कैसे होता है? तो देखिए आ, एक चीज़ तो आपको समझ में आ गई होगी कि जो कोर्सेज हैं पूरी तरीके से ऑनलाइन कोर्स हैं, तो आपको ऑनलाइन असाइन असाइनमेंट मिलते हैं, आपको इन असाइनमेंट को करना होता है और आपको इनको अपलोड करना होता है। और इसके अलावा वीकली क्विजेस होते हैं, तो आपको जो वीडियोस मिलती हैं, जो कंटेंट मिलते हैं, आपको उनको देखना होता है, पढ़ना होता है और उसी बेस पर आपको इन क्विजेस को सॉल्व करना होता है। और जब आप इन क्विजेस को सॉल्व करते हैं ना, तो आपको जो इनके आंसर्स हैं वो भी उसी टाइम आपको पता चल जाते हैं। तो यहाँ पर आपको आपका सेल्फ असेसमेंट, स्व आकलन भी हो जाता है कि आपने कितना सीखा है, कितना जाना है। इसके अलावा लास्ट में हम देखते हैं कि ऑनलाइन एग्जामिनेशन, ऑनलाइन परीक्षाएँ होती हैं जिसको आपको कंप्यूटर के माध्यम से इन एग्जाम्स को करना होता है और उसके बाद आपको ग्रेड मिलते हैं, मार्क्स मिलते हैं और लास्ट में आपको पासिंग सर्टिफिकेट भी मिलता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि मूक्स में असेसमेंट होता है और आप सभी ऑनलाइन जो ये मूक्स कोर्सेज आप सभी कर रहे हैं और आप सबको पता है कि धीरे धीरे आपको पता चल जाएगा कि किस तरह से आपका असेसमेंट हो रहा है। आप असाइनमेंट दे रहे हैं, आप क्विजेज दे रहे हैं, आप खुद को सेल्फ असेस कर रहे हो और लास्ट में जब आप एग्जाम दोगे तो इस तरह से आपको इसका पूरा पता चल जाएगा। तो एक ऐसा क्वेश्चन है जिसका आंसर आप अपने एक्सपीरियंस से ही आप दे सकते हैं। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। आप सबकी का बहुत बहुत धन्यवाद।